प्रदेश का एक नरत्य है जिसमें क्या है कि बुद्धुआर बुद्धिस्ट जो है बुरी आत्म उसे बचने के लिए उस डांस का यहां पे आपको नाम बताना है जिस डांस को परफ़ॉम किया जाता है हिमाच bully दब कंद है तो सही आंसर देख लेते हम एक डांस होता है जिसका नाम है च्छम डांस ऑप्शन ए च्छम रित्य जो है बुद्धिस्ट के द्वारा किया जाता है हिमाचल प्रदेश के अंदर की बुरी आत्मा उनका माना है कि इस डांस को परफॉर्म करने के बाद जो बुरी आत्मा है है वह भाग जाएंगी तो सबकी अपने प्रिमानें तामें होती है तो ठीक है इस डांस का नाम है च्छम डांस ठीक है और वहां पे जो बुद्धिस्ट को परफॉर्म करते हैं उनको हिमाचल प्रदेश के अंदर कहा जाता है लामास ठीक है इस डांस को एक नामोर दिया ज सुंद्री नंदा ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही जवाब है यह है पॉंडेचेरी की पहली महिला पुलिश महान निदेशक्त इनको न्यूक्ट किया गया था ठीक है ऑप्शन रा सही जवाब है इस दा फांडर ओफ फेस्बूक फेस्बूक के फांडर का नाम बताना जकरबक के द्वारा की गई थी और यही फेस्बूक के संस्ताप पक है ठीक है फेस्बूक वाद्ट बहुत कंपनी है यह लोकेटेड कहां पर अगर इसकी लॉकेशन पूछी जाए तो यह कैलीफॉर्णिया के थीजित है कहां पर है कैलीफॉर्निया ठीक है इस ग्रूप व वहां पे एक योहार मनाये जाता है सिक्की में जो मांठेन के के कंचन जूगा उसको सममान देने के लिए कि हमारे सिख्की में अदर के वहां के लोग इसको इसे नाम दिया जाता है कि पूरे विश्विकी सबसे पहली महिला प्रद्धान मंतरी का नाम बताना है यह कुशन बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है इवन मैंने भी पढ़ाते बढ़ाते काफी एक्जाम के अंदर इस क्वेशन को देखा है इसका सही जवाब होगा सीरी माव भंधारनाई के उप्षन बी जो है वो हमारा सही जवाब होगा यह श्री लंका कि रहने वाली थी और श्री लंका विश्व की साथ-साथ श्रीलंका की पहली प्रधान-मंत्री और जी पहली उस्पीर कर्दान dope शी मेरी मिनिस्टर कह सकते आप शार्क का हेड़्कॉर्टर आपसे पूछा जाता है इसका हेड़्कॉर्टर है काफ माणनू के अंदर काफ मांदू में इसका है इसकी फिर्ष फीमियर्ट्री जन्रल का आपको नाम बता जय इसका सही जवाब क्या होगा क्या सही जवाब को option B फती मात धियाना सहीद जो है वो पहली सेक्रेटरी जनरल थी शार के और शार का है एड़कॉर्टर कहां पर है काट मांडू के अंदर ठीक है की शेक्रेटरी जनरल टीब इषार करेव्याना फत्रेटरी जनरल क documentary यहिंति ईशेक्रेटरी जनरल कौन है एंटियो गुटयरत और फ्रचू सेक्रेटरी जनरल कान थी पाठीमा धिहाना सईध और ट्रैंट म्यूजिकल इंस्रूमेंट ओंप दा लिम्बू कमोनिटी ओप सिक्किम सिक्किम की जो लिम्बू समुदाय है उसका पारंपरिक संगीज यंत्र क्या है या आप से पूछा गया है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए चयाप बुरुंग यह जो है इनका एक ट्रेडिशनल म्यूजिक इंस्ट्रिमेंट है कि इसका सिक्किम की एक जो जाती है समुदाय है लिम्बू उसका दॉप्शन ए जो है वो हमारा सही जवाब होगा अगला देखते हैं नेम दी फॉर्स्ट इंडियन करियर टू जॉइन दा इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसियेशन भारत की पहले वाहक का नाम बताई सही जवाब क्या होगा ऑप्शन बी स्पाइज जेट फ्लाइट जो आपको पता है स्पाइज जेट की फ्लाइट चोतियों काफी सस्ती रेट से मिलती है काफी फेमस ये एयर लाइन है और इसी के साथ जो यह सबसे पहली भारत की ऐसी वाहक है जिनको आई एटी के अंदर शामिल हो गई है ठीक ऑप्शन भी सही जवाब है विच आफ फॉलइंग इस वर्किंग प्रोटोटाइप ऑफ इंटरनेट निमन लिखित में से कौन इंटरनेट का पहला कारेशिल प्रोटोटाइप है यह आप से पुछा गया है ठीक है कारेशिल प्रोटोटाइप जो है यह 1960 रिसरच प्रोजेक्ट एजनसी नेटवर्क यह इसकी फुलफर्म है एड्वास्ट रिसरच प्रोजेक्ट एजनसी नेटवर्क और इसकी स्टैबलिश्मेंट हुई थी 1960s के अर्यूंट के इसकी स्टापना की गई थी यह चीज आपको याद लखने है ठीक है और दूस किया गया है और इसकी स्थापना कि गए थी सत्वाना डाइन से बशागा संबंद किसे हैं तो बुद्धिस्म से या बोध में से प्रोग्राम रखा गया है जिसमें कि फ्री में खाना दिया जाता है बच्चों को तो मिडेमिल स्कीम के बारे में आप सभी बच्छे से पता होगा इसकी शुरुआत जिन्हों नहीं की थी इसकी शुरुआत की गई थी हमारे HRD मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी ठीक है इन विच यह वाज़ी टर्म ग्रोस हैपिनेस इंडेक्स कोई बाइदा फोर्थ किंग ऑफ भूटान जिगमे सिंगे वांचुक बूटान की जो चोथे राजा थे जिनका नाम है जिंगमे सिंगे व जो है मेरे काल में कितनी खुश है या उनकी प्रगति कितनी हो रही है तो उनकी हैपिनेस को मेज़र करने के लिए उन्होंने इस इंडेक्स की शुरुआत की थी और यह इंडेक्स शुरू किया गया था 1972 के अंदर ठीक है नेम दी इस रोचेर्मेन और पदम भूशन समानी किया गया जिसने मंगलगी परिकर्मा को एक शर்ण बनाया कैसे बनाया कि पहले भारती अंतरिक्षियान मंगल ग्रह की कख्षा में प्रवेश करने और मार्स के बारे में हमें पता लगाए उसकी वहां पर खोज की जाएगी चीक है तो यह भारत का सबसे पहला इंटर-प्लैनेटरी मिशन था मतलब किसी दूसरे प्लैनिट पर ग्रह पे जाने वाले भारत का यह पहला मिशन था पहली बात दूसरी बात ही कहां से लॉंच किय जा गया था दो तिन वात इसके बारे में यार दखना और इसका सही आंसर होगा के रादा कृष्णन जो है उस समय के चेर्में थे ऑप्शन भी जाराइट अंसर कलर फुल आर्ट नेम नंदन ब्लॉक प्रिंट एक रंगीन कला है जो कपड़ों पर रुका रुपांकनों की स आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है नीमच नीमच डिस्टिक्ट है उसके अंदर एक गाम है यह तो पूर्गाम और अंसर होगा हमारा मध्ये परदेश ठीक है और कौन सी जाती के लोगों के द्वारा की जाती है भील त्राइब। भील जाती के जो लोग है उनके द्वारा इस आर्ट का प्रयोग किया जाता है लो इसका मैं कया है यह le Cat कपड़ों को पहन सकते हैं ऑप्शन भी इस दाराइट आंसर विच इंडियन रिसीव दा नोबल पीस प्राइज आफ आफ्टर मदर टैरेसा मदर टैरेसा के बाद आप से पूछा है कि नोबल पीस प्राइज जो है किसे दिया गया जल्द से जवाब दीजिए सबसे पहले इंदर काम च्रक क्या है यह चाइल्ट एक्टिविस्ट है ठीक है है घर उन्होंत्र प्रोटेक्शन के अंदर Games के विया इन्होंने काम किया है यह इसके साथ सब्वोनेश के मैम्म सि Gaming armour बी थे यह और उना का गोल सा कि education for all सभी बच्चों के लिए इशिक्षा होनी चाहिए उनको बराबर अधिकार मिलने चाहिए तो यह समाथ सेवी है और मदर टेरसा के बाद जिनको प्रिनोबल पीस प्राइस दिया गया है वह हैं कैलाश सत्यार थी ठीक है सबसे पहले जवाब देने वाले हैं नीता नीता निटा सही जवाब दे डी जराइटा अंसर लगतो वेज़त और शाज है कोन है इसका का आंसर है हमारा वह एक कश्मीरी ऑऊथर है मतलब कश्मीर के लेखर राजठ रंगिनी इसका मतलब क्या है कि कश्मीर का इतिहास लिखा है उन्होंने history of feelings अगर आपको पढ़ना हो तो आपल और सकते हो अक पर सके ओसर कौन है कलहन कलह था की ऑफ क्या राइट और सिक किसके ऊपर है एक बुक जो है काफी फेमस है तो एक्जाम में दो तीन टाइब से क्वेश्चन आते हैं किसके द्वारा लिखी गई है और इस बुक में क्या है तो आपको बताना है कि कश्मीर इस बुक में दिया गया है और इसके लेकर करहन ठीक अप्शन भी इस दाराइट ऐप्शनज्ग लेते हैं अग्फाफ बान भठ की दो बहुती फेमस बुक से जो एक्जाम में पुछी जाती है एक तो है हरीश चरित्र टीक है और एक दूसरी है इनकी फेमस कादंबरी इन दोनों के बारे में एक्जाम में क्वेश्चन आता है ठीक है और काली दास तो क्वेशन यह आता है कि इनकी लेंग्विज क्या तो संस्क्रिट के अंदर इन्होंने एबुक लिखी ठीक है अगर भारत की पहली मुस्लिम महिला की बात करें जिनने की जुडिशियरी के अंदर हाइस्ट पद दिया गये तो उनका नाम होगा फातिमा भीबी ठीक है और ये दूसरी बात आप कर सकते हैं कि पहली महिला भारत की जिन्होंगे सुप्रीम कोड की जज़ बनी तो उनका नाम प्रदेश में इसे में कहते हैं मतलब पहाड़ों के मवेशी के लोग मांटेन भी से कहा जाता है मिथुन जिसका आंसर क्या होगा अनाचल प्रदेश वीर कुवर सिंग जैनती सेलेबरेटिड इन वीर कुवर सिंग जैनती जिनका 1857 की क्रांथी में बहुत बड़ा योगदान रहा है उनकी जैनती भारत यकौन से राज्जे में मनाई जाती है आपसे पूछा गया है ने में जाती है और एक को से निकाला जाता तो ये तो हार मनायا जाता है जिसमें कि पुतले जलाए जाते है जुलूस निकाला टीक हैं वुरियों का सामना आपस्ट यह इसका मोटीव वहता है मार्वस और बढ़ ग्यास ये दोनों टर्म्स आपको याद दखनी है इसका सही जवाब होगा नागपूर काल भवन founded in 1919 is a noted institution of education and research in visual art is located in काल भवन के बारे में बहुत बाद question आता है ये एक institute है किसके लिए famous है द्रश्य कला के लिए ठीक है में शिक्षा रानुसंधान के लिए प्रशित संसान है कहां पर सीथ है यह सीथ है वैस्ट वैंगोल के अंदर option अप्शन सी जो वैस्ट वैंगोल के अंदर ये located है पोश्मेला डिस्प्लेइग लोकल आर्टीस अडिस्प्लेंग फोग डांस कुछ पूजिक पूज़ औन कल्चर पोश्मेला कहां पे कौन से राज़े के अंदर देखने को मिलता है आपको बस्ट बंगाल में एक सिटी है तैट इस नोन एक शांती निकेतन ठीक है शांती निकेतन के में आप अभी जाएंगे तो आपको मेला वहाँ पे को मिलेगा ठीक है इन हिमाचल प्रदेश तूरिस्ट अट्रेक्शन हिमाचल प्रदेश में प्रसित पर्यटक आकर्शन आपको बताना है हिमाचल प्रदेश के अंदर एक दर्रम मुझूद है जिसे कहा जाता है रोतांग पास और यह इसकी जो सीनिक ब्यूटी है उसके लिए से यह एक्जाम में पूछा जाता है लाहौल और स्पीती से कनेक्ट करता है रोतांग पास रोतांग दर्रा जो कहां पर मौजूद है हिमाचल प्रदेश में क्रेटिड हिस्ट्री इन इट्स सेकिंड टीट्वेंटी इंटरनेशनल अगेंस्ट आयरलेंड बाय अचीविंग वह किसके दुरा किया गया है सही जवाब होगा इयरलेंड को हराके जिन्होंने लक्षे हासिल किया रितिहास रच दिया है इसका सही जवाब होगा अफगानिस्तान औप्षन राइट आइमसेटैंग के सिंगासिंपर बैठने वाली पहली और एक मात्र मुस्लिम महिला यह बहुत बार क्वेश्च आता है तो आप सभी को अधिंक पता भी होगा रजिय सुल्तान इस यह राइटब है इनका संबंद को न्श से साव वंश के बारे में पूछ जाता है संबंद था मामलूग दानस्टी और इनको सिंघासन डे बठाए कि तो तमीशन अपने मौथ के ब दाढर श्रतफटल मंत्रि tem योगी मांधन योजना उर्य मिनिस्ट और डेहवल प्राइम विनिस्ट नरेंद्र मोजी के द्वारा्व खुनिती कहां के शुरू कियी कि गई ठी बुज्राद से इस यह क्या है कैसे एक पैंशन किया गया था तो यह स्कीम काफी इंपोर्टेंट है गुजराट से शुरू की गई थी नरेंद्र मोदी जी के दुवारा और एक पैंशन स्कीम है अन और्गनाइज़ सेक्टर के लिए ठीक है यह तर्म याद को अन और्गनाइज़ सेक्टर यह चीज़ काफी इंपोर्टेंट है अगला देखते हैं विच आफ दी फॉल्वाइंग इस नॉट आफ वोकल फॉर्म ऑफ हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक निमन लिखित में से कौन हिंदुस्तानी शास्त्रे संगीत का मुखर रूप न आप देखिए आपको उसके मुखर रूप बताना कि वोकल इंस्टुमेंट नहीं है ठीक है इसका सही जवाब देख लेते हम इसका सही जवाब होगा पकावच देखिए दुरुपद तराना धमर यह सारे हमारे इंस्टुमेंट है ठीक है और तमर्द एक खयाल भी आता है यह सारे क्या हैं हमारे मुखर रूप हैं ठीक है किसके हिंदुस्तानी शास्त्रे संगीत के इन चारों के नाम आपको याद दखना है ठीक है ऑप्शन ए हमारा गलत हो जाएगा लीडिंग लाइट ओफ राम कल्ट वाज़ सेंट पोएट हूज रोट पोएम राम चरित्रमा बहुत फेमस कवीता यह रही है और एक इसके द्वारा लिखी आप सभी को पता है तुलसी दास के द्वारा इसको लिखा गया है तो ऑप्शन सी जो हमारा सही जवाब है मार्च 23 को आपको बताना है कि कौन सा दिवस मनाय जाता है शुदांजली दी जाती है भगत सिंग सु देव राजगुरु को फासिद दी गई थी इसलिए दिन जो है शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है तो उसके अंदर भारत की तरफ से तीन कास्य पदक जीते गए तीन ब्रॉंच मेडल जीते हैं भारत में किन किन के द्वारा जीते गए हैं उनके नाम आपको मैं बता दू तो आप इसका आंसर निकाल लेंगे नवीन कुमार सुमित सांगवान सचिन सिवाच इन तिनों के द्वारा जो है इस टूर्णमेंट क कि हमारा गलत हो जाएगा एक इंपोर्टन कि इस टूर्णमेंट में भारत की दरब से गोल्ड किसने जीता है तो जिन्होंने गोल्ड जीता है उनका नाम है एक मात्र भारती है कविंदर सिंग विस्ट ये नाम आप यार्द कि कविंदर सिंग 20 ने पहला गोल्ड मैडल जीत ट्वेंटिएवन फाइटर आको नाम यहां पर बताना है जो भारतिय वायुसेना की फ्लाइंग ऑफिसर है और उन्हें ने मिग ट्वेंटिएवन फाइटर को पहली अकेली उडान एकल उडान उन्हें भरने वाली भारतिय महिला बनकर इतिहास रच दिया गया है तो इसका सह सब्सक्राइब के द्वारा कौन सा फाइटर प्लेन उडाये गया तो मिग ट्वेंटिवन आप क्या दखना इस क्वेशन को दोनों तरीके से आपको याद दखना चाहिए एशन गेम जिसे एशार्ट भी कहा जाता है इसम मल्टी स्पोर्ट इवेंट हैं कितने सालों में एक चार्ट भी कहा जाता है कितने सालों में एक बार होता है चार सालों में एक बार यह होते हैं ठीक है दो हजारा प्रांथ है होंग जाउ हम जाहू वहां पर यह ओर्गनाइज होंगे ठीक है यह करेंट अफेर्स के बात कर लिए हमने आगे बढ़ते हैं अगला कुशन क्या है हमारा निमी ने सबसे पहले सही जवाब दिया है फोर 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 वैरी गुडिमी ठीट डाइनोसोर्स वर ड्राइवन टू एक्स्टिंक्ट वाइदा आफ्टर मैथ ओपलाज एस्टीरियोड इंपक्ट ऑन एर्थ वस गिवन वाए कि प्रिथ्वी पर एक बड़े शुद्र ग्रह के प्रभाव से डाइनासोर्ड जो जो था उ कि द्वारा दे गई थी यह कतन किसके द्वारा कहा गया था आपको यह बताना है इसका सही जवाब होगा हमारा ओप्षन भी लूइज आलवारेश के द्वारा यह कहा गया था कि डाइनासोर्स जुरासिक पीरड में सबसे ज्यादा थे ठीक है आर्थ के ऊपर तो वह इनिशेटिव कौन से ग्रुप का यह एक आप से पूछा गया है बिजनस समीट जो हुआ है तो कौन से समू की प्रमुख पहल है तो यह जिस समू की प्रमुख पहल है उसका नाम है टाइम गूप ऑप्षन सीज गाराइट आंसर पेशल ओलंपिक्स आपको बताना है पेशल प्रवा किये बिना स्विकाल किया जाता हुरी उनका स्वागत किया जाता है तो आपको बताना है कि कब होते हैं तो हर साल में इस पहले विशेश ओलंपिक है बात समझ में आई 36 के लिए सभी जवाब क्या होगा ठीक है अप देखते हैं कि यह क्या होते हैं अलटर्णेटिव होते हैं मतलब एक बाहसे दो साल बात एक पार मिंटर में होंगे फिर समर में होगी त्रीक से alternatively organize होते हैं कृक्रमाइज आप्री मैट्रीक्स विच इस नोट सुपर स्टार इस शुपर स्टेट उप्लेटफोर्म तो अनलाइज दा गेम अप्रिकेट को एनलाइज करने के लिए एक इती मद्रास इक बहुत इंपोर्टेट आ इम अनलाइज ओर एक इस पर्ट चैनल देखा होगा इस क्रिक इन्फो इन दोनों ने एक को लैब करके एक मतलब एक नया प्लेटफों बना है जिसका नाम है सूपर स्टैट्स ठीक है इससे क्या होगा क्रिकेट मैच का एनलाइज करेंगे ट्रेंड पता लगाएंगे कि अंदर ट्रेंड क्या चल रहा है पर्फॉरमेंस क्या है प्ले आइट आँसर विच्वन आप फोल्वाइंग वी हूँ वास फास इंडियन ओरीजन रैसिपेंट ओफ प्रेस्टीजियस पुलिट्जर अवर्ड पुलिजर अवर्ड जो है वह भारत के पूछा गया है कि प्रतिस्टिक पुलिजर का पहला भारती मुल्क प्राप्त करता ठीक है अभी हाल ही में दो हजार उन्नीस में सॉरी वह अगले कुछिन है कि वियाहूला गिद्धा किस भारतिय राज्ये के विवा के दोरान किया जाने वाला लोग प्रिये लोग नृत्य है आपको यह बताना है इसका सही जवाब क्या होगा गिद्धा शब सुनते ही आप विंबल्डन टैनिस चैंपियोंशिप में सवतंत्र भारत का प्रति निद्धित्व करने वाले पहले भारती खिलाडी कौन बने हैं उनका नाम आपको यहां पर बताना है इसका सही जवाब जल्दी से बताइए क्या होगा इसका सही जवाब है रामानाथन कृष्ण ने उस तक लिखी गई है पैसे स्टू इंग्लेंड इसका सही जवाब क्या होगा जिन्होंने इस बुक को लिखा है उसका नाम है नीरत सी चौधरी ऑप्शन एइस गाराइट अंसर हूँ और सेंचुरी इस नौट इनफ किसने लिखी है तो सेंचुरी इस नौट इनफ क्या है एक ओटो बायोग्राफी है ठीक है ओटो बायोग्राफी है जो कि 2018 में लिखी गई थी किसके द्वारा सोर ऑफ गांगुली की आत्मे कथा है उन्होंने इसको लिखा है तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही जवाब होगा इन वीचियर इंडेपेंडेंट इंडिया विन इट्स फर्स ओलम्पिक गॉल्ड इन गेम फोकी के अंदर भारत ने अपना पहला पदक कप जीता सब्तंत्र भारत की यहां पर बात कर रहें हम तो इसका सही जवाब क्या होगा सब्सक्राइब के लिए हमारा आंसर होगा 1948 के अंदर उन्होंने यह पदक जीता चीक है आगला कुशन देखिए 2014 में इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन द्वारा विश्व रैंकिंग में नंबर वन पर पहुचने वाली भारत की पहली महिला निशाने बाज का नाम बताईए जबर इसे जवाब देख क्या सही जवाब होगा हीना सिद्दू इस राइट आंसर हीना सिद्दू इस राइट आंसर जांको कि जो एक अनूठा सांस्क्रिटिक रिवाज है जिसका मतलब क्या है कि जीवन के उत्सा की रूप में उसे मनाया जाता है इस सेलेब्रेशन ओफ कौन से राज्य का या कौन से देश का जो है यह कल्चिरल कस्टम है वह आपको बताना है तो इसका सही जवाब क्या होगा होगा हमारा अंसर होगा नेपाल में क्या होता है कि जवाप एक पर्टिकुलर एज में पहुंच जाते हैं आपका बर्थडे जिस दिन सेलेब्रेट ह आपके होता है लोग सेलेब्रेट करते हैं और इसको कहा जाता है जांको क्या है एक सेलेब्रेशन ओफ लाइफ मतलब जीवन के उत्सा की रूप में इसे मनाया जाता है पुरसकार प्राप्ट करने वाले प्रथम भारतिये कौन थे आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा इसका सही जवाब होगा अचारिय विनोबा भावे के जी कोई आवोड दिया गया था अगर स्टेट्मेंट सेम हो और यहां पर कम्यूनिटी लीडर्शिप की जगह आपको यहां पर दे दिया जाए जर्नलिजम पत्रकारिता तो आपका जवाब क्या होगा अमिताब चोदरी अभी हाल ही में जो मैं आपको पिसली कोईशन में बता रही थी मैंने सोचा कि अगले कोईशन में बताऊंगी 2019 में अभी हाल ही में किसको रैमेन मैक्सेस से अवोड दिया गया है वह एंडी टीवी चैनल के एक बहुती फेमस पत्रकार है जिनका नाम है रवीश कुमार उनक जाता है इसका सही जवाब क्या होगा प्रित्वी नारायन शो को माना जाता है कि उन्होंने नेपाल राज्जे किस थापना कि थी ऑप्शन सी इस दानाइट आइट आंसर ताम पुट इस यूजड इन दा स्पोर्ट पुट शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है इ पाकिस्तान में कौन सी जन जाती वजीरी नृत्य नामक पारम्तिक नृत्य करती है कौन सी जाती है इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी पश्टून जो जन जाती है उसके द्वारा वजीरी नृत्य को परफॉर्म किया जाता है ठीक है समझ में आया बात अगला क्वेशन द नहीं को बताना है एक स्कूल बच्चोra को इंस्टूमेंट के अंदर जानकारि दी जाती्थ है यह आपकों आइडिया को डेफलन सकते हैं चेक नोजवान ऊंदर को चीज या ने स्टैम्स कि UP मतलब साइन्स टेखनोलोजी और इंग्लिश मैट्स ठीक है यह आप मतलब स्टैंप से याद रख सकते हैं तो आप देखिए यहां पर कि अटल टिंकरिंग लैप्स जो एक इनिशेटीव है वो स्टार्ट किसके दुवारा किया गया है हमारे नीति आयोग के दौरा उप्शन डी जो है वो हमारा सही जवाब है नीथि आयोग एड कौन होते हैं आप सभी को पता होना चाहिए इस क्वेशन चलो मैं बता देती हूं नीथि आयोग के गाने परिम इंप मैं लड़ी लिख चुकी हूं हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है नरेंद्र मोदी ओनरेबल प्राइम इस्टर वो निति आयों के हैड होते हैं जल्दी से जवाब दीजी क्या सही जवाब होने वाला है मारफाति के गाने कहां कि यह आपको बताना है इसका सही जवाब होगा हमारा बांगलादेश बांगलादेश के पारमपरिक है तो आप्शन वी जो है वह हमारा इस व्हुत पक्षी का नाम बताई यह बुटान के राष्टे पक्षी का नाम है रेविन option D जो होगा वो हमारा सही जवाब होगा रेविन क्या है बुटान के राष्टे पक्षी का नाम है तो option D is the right answer अगला देखते हैं अगला question क्या है हमारा the term cherry picking is used in which spot cherry picking शब्द किस खेल में प्रयोग किया जाता है कौन से खेल में प्रयोग किया जाता है cherry picking का जल्दी से जवाब दीजिए cherry picking शब्द का प्रयोग किया जाता है basketball के अंदर किसके अंदर basketball तो option C देखिए basketball जो हो वह हमारा इस question का सही जवाब हो जाएगा जल्दी से जवाब देती जाहिए साथ आपका रिवीजन होता जाएगा और आपको अपना स्कोर भी पता लगेगा कि मेरे कितने क्वेश्टन सहीं है आपको अपना स्कोर पता लगा सकते आप इस टेस्ट के अंदर देखें इन इंडिया 24 जैन कि भारत में 24 जैन्वरी को किस दिन के रूप में मनाया जाता है यह आपको बताना है जल्दी से जवाब दीजिए 24 जैन्वरी इस ऑब्ज़र्वड एस वन ओफ दी फॉल्लेंग डेस क्या जवाब होगा इस क्वेश्टन का हमारा फॉर्थ के लिए हमारा राइट आंसर होगा गर्ड चाइड बाराश्टे बाली करते मनाया जाता है 24 जनवरी को ठीक है ओपशन को देख लेते हैं सब्रस दे मनाया जाता है 3 ढिसंवर को ठीक है यह डेट्स भी आप याद अग्वार्वेस के काफी सिमिलर वर्ट्स एं फार्मां और अग्रिकालच्छर पूछे जाते ह है काफी ज़्यादा confusion देखने को मिलता है इसमें ठीक है अगले question में करते हैं अगला देखिए which of the following is the smallest bird in new world निमल निखित में से कौन दुनिया का सबसे चोटा पक्षी है smallest bird आप से पुछा गया है largest सभी को पता होगा आप सभी को कि largest bird कौन सा है ostrich है यह बात सभी को पता है smallest के बारे में बताइए किस-किस को पता है smallest bird कौन सा है पूरे विश्व के अंदर इसका सही जवाब क्या होगा इसका answer हम लेंगे option c b human bird मधू मखी hummingbird जो है वो पूरे विश्व के अंदर वर्ड के अंदर सबसे smallest bird सबसे छोड़ा पक्षी माना जाता है तो option c is the right answer प्रशांत मौर्य ने बिल्कु सही जवाब दिया है सोनम निमी बिल्कु सही जवाब आ रहा है आप सभी का option c हमारा सही जवाब है who among the following was named as chief executive officer of ICC in jan 2019 जन्मरी 2019 में ICC के मुख्य कारेकार या दिकारी के रूप में नामित जिनको किया है उनका नाम है मनु सहान में मनु सहानी option c जो है वो हमारा सही जवाब होगा किनको किया गया है मनु सहानी को और यह फिफ चीफ एग्जेक्यूटीव officer है किसके ICC के पांचे नंबर के ठीक है अगले कुशन देखते हैं हमारा who was the Indian Army chief as at the time of liberation बांगलादेश लिबरेशन वाल जब बांगलादेश मुक्ति युद्ध चल रहा था तो उस समय भारत से ना के प्रमुक कौन थे उनका नाम आपको यहां पर बताना है इसका सही जवाब क्या होगा ऑप्शन दी देखिए सैम मैनक्षो उस समय भारत के चीफ आर्मी ऑफिसर थे ठीक है और इनको किस नाम से सैम भादू के नाम से भी इनको जाना जाता है तो हमारा सही जवाब क्य इस बुक को जिसके द्वारा लिखा गया है उनका नाम बताइए जल्दी से जवाब दीजी मुझे अगर आप जानते इस क्वेशन को इस बुक का नाम जिनों ने लिखा है वो भारत के काफी फेमस ओथर हैं इस नेम इस खुश्वन सिंग ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही जवाब है चिक है विजय हजारे वाज़ा पेमस इंगेन प्लेयर एस्सोशन इन्यों मुझे हजारे का नाम आप जरूर के आप से पुछा गया कि उनका नाम कौन से से संबंदी था है कि हॉँन का नाम संबंदी थे क्रिकेट से तो और ऑप्शन वी जो हमारा सही जवाब हो विदेशी की पहचान आपको करनी है जिसे 2019 में ऐसा धारन और विशिस्ट सेवा के लिए भारत का दूसरा सर्वोचनागरिक पुरसकार जो है 2019 में परदम विभूशन से समानित किया गया है इसका सही जवाब क्या होगा देखे यमन के सौरी इसका सही जवाब होगा जीबूत जो रास्ट्रपती है उनके रास्ट्रपती है 1999 से अभी तक उनका कार्यकाल चल रहा है और जीबूती के जो प्रेजिडेंट है जिनका नाम है इसमाईल उमर गुले उन्होंने क्या किया था यमन में जब अटेक हो रहे थे उस समय भारतियों को सुरक्षित वहां से निकाला इसमाईल उमर गुले और यह कौन है कहां के रास्ट्रपती है जीबूती जीबूती के रास्ट्रपती है ठीक है यह आपको याद रखना है विच वालाइंग इस इंडिया थर्ड हाइस वाटरफॉल भारत का तीसरा सबसे उचा जल प्रपात कहां पे है तो देखिए भारत जल प्रपात ऑप्शन डी देखिए थलियार जल प्रपात जो है वह हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन डी इस दा राइट आंसर चीक है इन जैन 2019 वाज नेम्ड वर्ड नमबर वन बॉक्सर बाइंटरनेशन बॉक्सिंग एसोसियेशन जनवरी 2019 में अंतरदास्ट्रे मुक् श्रेणि में और आइस इनकी बॉक्सर बन गई है जिन्हों 6 world championship जीते हैं सिक्स वल्ड चैंपियोंट्वी इसलिए इनकी रंकिंग जोब नमबर वन रंकिंग रखव चीं गई है इसके Δ्लच पर बढ़ते हैं काजीण और रस्ट्राब के रास्टिर नज्रूल इसलाम क्यों से बांगलादेश के तो option A जो है हमारा सही जवाब है जानते है कितने बच्चों ने सही जवाब दिया इस question के लिए जल्दी से जवाब दीजे बांगलादेश जो है उसके काफी famous कवी है रास्ट कवी है नकाजी नजरूल इसलाम चीक है विश्यकप की महिला रिकर सपर्धा में स्वान पदक जीता है उनका नाम आप से पुछा गया है उनका नाम है दिपिका कुमारी दिपिका कुमारी ने अतानुदास के साथ मिलकर है अवोड जीता है ठीक है और यह इवेंट कहां हुआ था यह तर्की के अंदर यह इवेंट इंडिया ऑफ माय ड्रीम्स पुस्तक जो है वो किसके भाषन और टिपनियों का संग्रया है किसके द्वारा लिखी गई है इंडिया ऑफ माय ड्रीम्स बहुत फेमस बुक है मैंने काफी सार एकदाम में इस क्वेशन को रिपीट होते देखा है यह बुक लिखी गई है महात सही जवाब होगा हुँ अमंग दी फॉल्वाइंग वहुथ लॉंगे सर्विंग प्राइम निस्ट्र वांगलादेश बांगलादेश की सबसे लंबी प्राइमिनिस्ट्र के पद पर रहने वाली प्रधान मंत्री है ठीक है अगला कुश्ण देखते हैं 2009 से कारियर है जिए लास्टिक है 2008 सिर्द के उपर कारियर है नेम्दी विमें ओफ इंडियन ओर ज़न हो व्लड़ज अपॉΐंटेड एस चीफ एग्जेक्यूटिव ओफिसर ओफ पैप्सी को फैप्सी और पैप्सी को चीफ एग्जेक्यूटिव ऑफिसर पिसको बनाए गया इस कंपनी की ची पहले राष्ट्रपती का नाम आप बताना है प्रेज़न नहीं पूछा आप से पहले राष्ट्रपती का नाम पूछा गया है इसका सही जवाब है option a Yoan Schickalge जो है किए पहले राष्ट्रपती थे रिपब्लिक ओफ चाईना के चीन गणराज्या के को चांडियान रित्य का सामान रित्य तो कौन से देश का सामान रित्य है यहां आप से पूछा गया है इसका सही जवाब क्या होगा 19 के लिए हमारा राइट आंसर होगा श्री लंका श्री लंका का यह है एक कॉमन डांसर ठीका ओप्शन सी हमारा सही जवाब होगा identify the unit of measuring the intensity of sound धमनी की त्रिवता को मापने वाली इकाई की पहचान करें साथ मेरे साथ क्या सही जवाव किया होगा वर इसका सही जवाब और मेरे पास याज्कों सही जवाब देयरे हे सब्सक्राइब का यहीं के अंदर हम साउंड कि द्रिवता को मापते हैं और हमारे सुनने की शक्ति कितनी होती है 20 हर्ट से लेके 20 किलो हर्ट तक जितने भी फ्रिक्वेंसी होती है उसको हम एक नॉर्मल विमन बिंग सुन सकता है इस फ्रिक्वेंसी को याद दखना ये भी एक्जाम में आती है इंडियन बैडमिंटन प्लेयर हूँ वान दी कैनेडियन ओपन विमन्स डबल टाइटल इन 2015 अलॉंग विद अश्वनी पॉनप्पा वास आपको यहां पे उन्हें एक बैडमिंटन प्लेयर का नाम बताना है किराडी का नाम बताना है जिन्हों ये अश्वनी पॉनप्पा के साथ मिलके 2015 में कनाडियाई हमारा सही जवाब है अश्वनी पॉनप्पा के साथ मिलके इन्होंने ये खिताब जीता था 2015 के अंदर दरिंग बाडी हिल स्टेशन जो है भारत की कौन से राज्य में स्थित है आप से पूछा गया है यह जो इन स्टेशन है इसको औरिशा का कश्मीर भी कहा जाता है क्यों आप विजिट करना चाहें तो जरूर कीजिएगा दरिंग वाडी जो है वह भारत के कौन से राज्य में स्थिते हिल स्टेशन है जो कि उडिशा के अंदर स्थ है इसे उडिशा का कस्मीर भी कहा जाता है यह चीज़ आप इसके बारे में याद दख सकते हैं नेक्स किसके द्वारा किया गया है असम सरकार के द्वारा और असम के चीफ मिनिस्टर का नाम पूछा जाए तो क्या नाम है चीफ मिनिस्टर का सरबंदा सोनोवाल सरबंदा सोनोवाल के द्वारा इस कमिशन की शुरुवात की गई है किसके लिए कि जो पेरेंट्स की प्रति रिस सब्सक्राइब लिए इसके फुल फॉर्म है इस कमिशन की फुल फॉर्म भी आप यार दख लिजेगा और असम सरकार के द्वारा इसको शुरू किया गया था आगे देखिए विच इंडियन ऑथर रोट इबुक दा इंग्लिश टीचर दा इंग्लिश टीचर पुस्तक किस भ वर्ट लार्जेस्ट वाटरफॉल क्लस्टर चीन के किस प्रांत में हुआं गुशु राष्ट्र उधान स्थित है जिसमें दुनिया का सबसे बड़ा जल प्रपात समूँ है जल से जवाब देते जाईए कैसे जवाब होने वाला है हमारा कौन से प्रांत के अंदर स्थित ह है आगे देखते हैं वर्ड वाटर डेजिस एन्वली सेलेब्रेटीड ओन आप से पूछा है कि विश्व जल दिवस हर साल कौन से तिति को मनाया जाता है इसका सही जवाब क्या होगा हमारा हर साल कब बनाया जाता है 22 मार्च को मनाया जाता है अभी 22 मार्च 2019 का इसका थीम क लिविंग नोवन नोवन बिहाइंड यह थीम था अपकी बार वर्ड वाटर टेका ठीक है अगला देखिए इन 2019 हर्षवर्दन दी यूइन मिनिस्टर ओफ इन्वार्मेंट फोरेस्ट और प्लाइमेट चेंज लॉंच्ट दी इंडिया कूलिंग एक्शन प्लैन और विच आप से पूछा गया है कि 2019 में जो हमारे मिनिस्टर है जल्वा प्रिवर्टन मंत्री हर्षवर्दन के दुआरा आई सी पी जारी किया गया है तो कौन से पिथी को जारी किया गया डेट आप से पूछी गई है इसका सही जवाब क्या हो 27 के लिए देखिए हमारी मिनिस्टर 16 सेप्टेंबर को क्या होता है वर्ल्ड ओजोन डेवी मिनिस्टर को इस बताय गया था कि पूरे विश्वी का पहला ऐसा देश देश बन गया है इस एक तरह का डॉकमेंट जारी किया गया है यह कब जारी हुआ को औप्शन de measuring the she varma arch को इसे को 9 प्रेंट तो यह किसका पावी त्रगन यहूदियों का सही जवाब है जो है हमारा सही जवाब के कि मौर्स साक्सेसफ़ूल डबलस प्लार इन REYस्ट्री ऑफ डेविज कप as on 2018 2018 के अनुसार डैविस कप के इतिहास में सरवाधिक सफल यूगल खिलाडी बन गए हैं कौन बन गए हैं या आपको उनका नाम यहां पर बताना है सही जवाब क्या होगा option A Leander Pace चू है He became the most successful double player in the history of Davis Cup as on 2019 29th के लिए सही जवाब क्या होगा हमारा option A Leander Pace which of the following Indian author is one of the four screenplay writers of the movie काई पोचे काई पोचे मुवी आपने जरूर देखी होगी एक Bollywood मुवी है तो कौन से भार्तिय लेखक की फिल्म काई पोचे के चार में से एक पढ़ कथा लेखक रहे हैं पर ये बताना है देखें चेतन भगत के नवल है ट्री मिस्टेक्स ओफ लाइफ सिग्ए है इनकी काफी अच्छे और नोवल से जिनके बारे में पूछा जाता है फिलाल मुझे एक नाम यादार एक हाफ गल्फ्रेंड नोवल है जो भी इनके द्वारा लिखी गई है ठीक है उसके अभी मुवी भी बनी थी तो इसलिए मुझे थोड़ा सा कि पाकिस्तान का समीधान कबसे प्रभाव में आया था यह पूछा है इवनिक शिफ्ट के अंदर तो क्या सही जवाब होगा कौन से इयर के अंदर आया इसका सही जवाब होगा 1973 ऑप्शन एजो है वो हमारा सही जवाब है ठीक है अगला देखिए विच वन आप ती पाकिस्तान की सर्वादिक उचाई पे जो जी लोकेटीड है इसका आंसर दिया था परिस्तान लेक ठीक है तो सीजियल के आप जाएंगे तो आंसर भी हमारा सही जवाब होगा लेकिन अगर वास्तुरिक में आप इसको ढूंडेंगे सर्च करेंगे तो आपको जवाब मिले है का रश लेक ठीक है तो ऑप्शन भी जो है वह हमारा इसके लिए सही जवाब है आगे देखिए वो अमंगी फोलेंगे इस ऑनली इंडियन हो वांडी एमेचर वर्ड टाइटल इन बोथ सुकर एंड बिलियर्ड निमन लिखित में से कोन एक मात्र भारती है जिन्होंने विश्व खिताब जीता है तो एक मात्र खिलाडी है पंकज आडवानी पंकज आडवानी बहुत ही एक फेमस प्लेयर है बिलियर्ड के खेलते हैं तो ऑप्शन डी जो है वह हमारा इसक्वेशन के लिए सही जवाब है ठीक है फ्रेंड्शिप हाइवे जोडता है चीन को ने इसका सही जवाब क्या होगा इस बुक को लिखने वाले हैं इसका सही जवाब होगा हमारे एक बहुत फेमेस पॉलेटिशन है उनकी वोटर के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं उनकी इंग्लिश और उनकी वकाबलेरी के उलिए ऑपनते नाम है शशी थरूर्ट पुछ ट्विट्सों इनके समझ में भी नहीं आते हैं तो ऑप्शन भी जो है शशी थरूर के द्वारा इसके बुक को लिखा गया है इंडिया शास्त्र रिफ्लेक्शन ओने नेशन इन आर टाइम के लेखक है शशी थरूर ठीक है इस वेल नौन पॉदी गॉल्डन ब्यूटिफिकेशन ओफ धी हर मंदीर साहिव गुरुद्वारा इन अम्रिच सर्थ के मसले नौन एज गॉल्डन टेंपल अम्रिच सर्में हर्मिंदर साहिव गुरुद्वारे के सुनहेरे संदरी करन के लिए कौन प्रशीद है उनका नाम इसको बताना है सही जवाब क्या होगा जवाब देते चाहिए मेरे साथ साथ बहुत सारे बच्चों के आंसर और सी नहीं होगा वी इल्कुल जी आपने सही जवाब दिया है भी रंजीस सिंग को जाना जाता है संदर एकरन के लिए ठीक हरमिंदर साहिव गुरुद्वारे क की गई थी उन्होंने एक आर्किटेक्ट थे साही मियमीद जो कि उन्होंने लाहूर से बुलवाया था स्पेशली उनको उनकी मदद के साथ उन्होंने गॉल्डन टैंबल का निर्मान करवाया था ठीक है अर्जन देव जी के एक्जाम में आया हुआ तो मुझे याद आया तो पंद्रा दिन लंबा एक त्योहार है इसको विजय दश्मी के नाम से भी जाना जाता हो नेपाल का बहुत ही एक फेमस त्योहार है विच इंडियन बैडमिंटन प्लेयर वॉज रनर आप एड़ टुथावजन नाइटे स्विस ओपन टूर्णामेंट कौन सा भारतिया हमारे स्कूशन के लिए इसका सही जवाब होगा साही प्रनीत ओप्शन सी इस ता राइट आंसर विच फॉल्वाइंग इंडियन फिल्मेकर वॉस गिवन टाइटल ऑफ अंबैसेडर ऑफ इंटर लेक्यन 2011 एड स्विजर लेंड निमनली की में से किस भारते फिल्म निर्मा जवाब होगा थोड़ा से रिलेट आप कर पाएं बढ़ आपका थोड़ा सांसर गलत है सही जवाब क्या होगा 39 के लिए इसका सही जवाब होगा यस चोपड़ा ऑप्शन डी इस ता राइट आंसर यस चोपड़ा इस कुश्शन का सही जवाब है ना टाम डॉल्फिन किक इस एस ऐसी ह nuclear with a lot आप से पूछा गया है की डाफिन किक कौन से खैल से संबंदित है ं कौसे खैल में डॉल्फिन के शब्द का य Golden किया जाता है सही जवाब कौन से खेल के अंदर इसको विमिंग की सब्सक्राइब जवाब दे रहें बच्चे जवाब आने लगे मेरे पास ऑप्शन सी जो होगा स्विमिंग शब्द इनियन स्टेट ड़स ट्राइब नीशी बिलॉंग नीशी जनजाती का संबंध भारत के कौन से राजय से जल्दी से जवाब दीजिए कौन से भारत के राजय से नीशी प्रदेश ऑप्शन सी हमारा सही जवाब होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं एस बीन स्टाबलिश्ट एज एज एन्वल इंटरनाशनल डे ओफ हैपिनेस कौन से दिन को वार्शिक अंतरनास्टे प्रशंता दिवस के रूप में स्थापित किया गया है क्या सही जवाब सब्सक्राइब है मुझे मुझे वर्ट वाज इंडिया रैंक आमंग 156 कंट्रीज इन ग्लोबल हैपिनेस इंडेक्स 2019 वैस्वीक प्रसंता सूचकांग की बात करें तो 2019 में भारत के रैंक क्या रही हो आपसे पूछा गया है टोटल कंट्रीज थी 156 ठीक है और 156 में से भा कौन से देश के अंदर ज्यादा है तो आंसर क्या होगा फिनलेंड फिनलेंड जो है वो हमारा सही जवाब होगा ठीक है अगला कुशन देखते हैं अगले क्या है हमारा की इन वीच ओफ फॉल्लाइंग लोकेशन वोज दी ग्लोबल वैंचर कैपिटल समीट 2018 है दो अधार ग्लोबल वैंचर समीट कहां पर हुआ था भारत के कौन से राजे के अंदर हुआ था यह हुआ था गोवा के अंदर तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही जवाब है ठीक है प्रेम सिंह तमांग भारत के कौन से राजे के चीफ मिनिस्टर है उन्हें मई 2019 ने शपतली है तो क नाजी सब्सक्राइब लगा हुआ ने दया अन्हें है प्रदेश के हैं पेमा खंडू कहां皆 के सीएम है अंदर आघ्टे कि आप सभी को पता है नवीन पतनायक जो है वह और इसा के CM है ठीक है यह सारे मैंने आपको एक बार रिवाइस करवा दिये है CM तो लोक एक्जामी कुशन आता है इन में से कौन से राज्य के CM कौन है तो यह थोड़ा सा रिविजन होगे हमारा AIX किस कंपनी का ओपरेटिंग सिस्टम है AIX जिस कंपनी का ओपरेटिंग सिस्टम है उस कंपनी का नाम है International Business Machine that is IBM IBM हमारा सही जवाब है ठीक है which state has proposed to set up the first blockchain district in India किस राज्य ने भारत में पहला blockchain जिरा बनाने का प्रस्ताव दिया गया है प्रस्ताव दिया गया है कौन से राज्य को बनाने का सही जवाब क्या होगा हमारा तेलांग गना को बनाने का प्रस्ताव दिया गया है यह जिस बाडर पे लोडर वो किस का बॉडर है इंड़ो नेपाल ठीक है भार्ण पर पे लोडर है नेपाल हमारा सही जवाब हो और आठेली क्रूट् DAVID लेख Woah लेख 1987 करते हैं मुश्किल 25 मिदिंट के एक वीडियो होती है आप आराम से देख सकते हैं थोड़ा सा टाइम निकाल के तो आपके 50 दिन के आपके सौल हो जाते हैं ऐसा ही अगर आप तीन महीने तक मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो आप सोचे डेली के 50 को आप 30 मिनिट के अंदर सौल कर लेते हैं तो कितने कुश्चन को आप सौल कर कि अम्रुत सांस्कृति धरवरों की सूची में है इसका सही जवाब क्या होगा वट विल्वी राइट आंसर युनेस्को की लिस्ट में किसको शामिल किया गया है के रहें एक संस्कृत थेटर है जिसका नाम है कुटी अटम तो ऑप्शन वी जो है वहमारा सही जवाब है कहां से संबाद है के रहें तर उसको युनेस्गों की लिस्ट में शामिल किया गया है जो सिर्फ प्रेटान तो क्या होता है सब्सक्राइब करन 1-2 देखते हैं वेटरन जणररलिस्ट एंड टीवी आंकर करन थापर is the author of which of the following books कि वरिष्ट पत्रकार और टीवी प्रस्तोता करन्थापर इन में से किस पुस्तक के लेखक है आपको इस पुस्तक का नाम बताना है ठीक है इसका सही जवाब क्या होगा what will be the right answer करन्थापर जो है वो एक टीवी एंकर है जर्नलिस्ट है तिरंगा टीवी के साथ वो सही जवाब होगा ठीक है अगला देखिए इन में 2019 सुरेश कुमार वाज एपॉंटेड एज चीफ टेकनोलोजी ऑफिसर ओफ मई 2019 के अंदर सुरेश कुमार को कौन सी कंपनी का मुख्य तक्नीकी अधिकारी नियुक्त किया गया है सही जवाब क्या होगा इसका इसके लिए हमारा सही जवाब होगा मुख्य सुरेश कुमार को नियुक्त किया गया है वाल्मॉर्ट कंपनी के एज़ चीफ टेकनोलोजी ऑफिसर के रूप में ठीक है तो ऑप्शन भी हमारा सही जवाब होगा एमेजोन के CEO की बात कर लेते हैं तो जैफ पैजोस जो है वो एमेजोन के CEO है जैफ बैजोस ठीक है और गूगल का आप से भी को पता है सुन्दर पीचे जो है गूगल के CEO है उनका नाम तो आई थिंग बताने की विज़ाट नहीं है एपल के CEO है टीम कुक ठीक है इन CEO के ना संबंधिमन में लिखित में से कौन से खेल से आप उसको खेल का नाम बताना है ठीक है करन चंडों का संबंध है क्या सही जवाब होगा करन चंडों है चेंड नहीं किया और यह संबंध रखते हैं कार रेसिंग से ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही जवाब होगा अगले पर बढ़ते हैं अगले कुशन है कि ओटु थुलूल इस ट्रेडिशनल डान्स फॉर्म देट इस पॉपलर इंद स्टेट ओप यह डान्स फॉर्म आपको दी गई है और आपसे पुछा गया है कि कौन से राज्य की य जो है वह एक ट्रेडिशनल डान्स फॉर्म है क्या नाम इसका ओर टु थुलल तो ऑप्शन सी जो है वह हमारा सही आंसर है सीजर कप का संबन कौन से खेल से है जल्दी से जवाब दें कउपने लाम सुना होगा का संबन है फुटवाल से option D जो है वह वह सही आंसर होगा फुटब्र की एक दू कप और ना आपको बता जाएटीओ एक संतोज्ट ट्रोफी दी है और एक नाम को याद दखना को कलिंगा कब इन दोनों के बारे में याद दखना क्योंकि क्वें पूछे गए मैं देखिए इसन पोस्त्रौफिय कलिंगा कप के उपर और सीजर कभी जो है फुटवाल के लिए दिया जाता है ठीक है अगले पर बढ़ते है what is the height of statue of unity that is located in Gujarat Gujarat में statue of universe unity की उचाई कितनी है उचाई के बारे में आपको पता होना चाहिए ठीक है यह तो स्टेच्व है वह किसका स्टेच्व सरदार वल्लब भाई पतेल को डेडिकेटिड है इस टैच्व की हाइट कितनी है 182 मीटर कितनी हाइट है 182 मीटर ठीक है कहां पेस्टी ते गुजरात के अंदर स्टीते नदी के बारे में पूछा जाए कौन सी नदी पेस्टीत तो नर्मदा नदी की ऊपर स्टीते ठीक है नदी का भी नाम याद रखना इसकी हाइट 182 मीटर क्यों रखी गई है कुछ लोगों का मानना है कि गुजरात की विधा सभा के अंदर 182 इसलिए इसकी हाइट को जो 182 मीटर रखा गया है यह हलांकि मानना है बाकि इसकी और इसकी हाइट कितनी रखी गई है इसकी हाँ तो क्या है यह अगे बढ़ते हैं कि इंडिया भारत का सबसे ठंडा स्थान है आपको कौन सा है भारत के अधर अ द्राज़ और करें ने द्राजल करिंदा स्थान है और इसे किया कहा जाता जाता है ऑर इसके अंदर थापन कितना पहुंच जाता है् –- डिग्री सेल्सियस मतलब इतना अधिक तापमान इसका होता है माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस ठीक है अगला देखिए वोज अपॉंटिड एज ट्वेंटी फॉर्ट चीफ उप नेवल स्टाफ इन में टॉजन नाइंटी दो हजार उन्मीस के अंदर चोबिस नो सेना किसे नियुक्त किया रचिक है थे 23 टुट इन्टी थार्ड चीफ जो में नेवल स्टाफ के तॉप्शन डी हमारा सही जवाब पहले कोन थे संईल लम उनकी जगह पर Someti गया अब इसको बनाएंगे और है ठीक है अगला कुश्यन देखिये who was the father of first search engine called Rky Rky जो पहला search engine है उसके संस्थापक का नाम बताना है कि उसके संस्थापक कौन थे पॉरह कि सही जवाब क्या होगा इसके लिए чем 1910 के अंदर एक search engine जिसे कह सकते है पहला search इंजन जो है खोजा गया था किसके द्वारा एलन एम टाइगों के द्वारा तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही जवाब होगा एलन इंडिया और पाकिस्तान उनी सोई के अंगर भारत और पाकिस्तान में जब व्यूद हुआ था उस समय बता रहा है कि भारत के डिपेंस मिनिस्टर थे जग जीवन राम तो ऑप्शन डी जो है हमारा सही जवाब है ठीक है उस समय भारत की प्रधान मंत्री कौन थी इंद्रा ग क्यार में चीट नाम आपको यह लिखना है से म मानक शाह स्था पर हारं में चीट से क्राइम इंद्रांधी और जग जीवन राम जो थे वह देफेंस मिनिस्टर practically region exam में बहुत बाराता है और को सैम बहादूर के नाम से भी जाना जाता है ठीक है अगली बात यह की पहला मैच कप खेला गया तो 30 मई को पहला मैच खेला गया 30 मई को शुरू हुए थे तो थर्टी मई 2019 जो है वह हम सही आंसर यहां पर लेंगे वह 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 थे इंडोनेशा की राजधानी जकारता में कहां पर हुए थे जकारता के अंदर उसमें यह पूछा गया कि कबड़ी टीम जो एशिया एक खेलों में रज़त पदक जीतने वाली भारत की महिला कबड़ी टीम की कप्तान आप से पूछी गई ठीक है उसकी कप्तान क हमारा सही जवाब है यह कहां पर ऑर्गेनाइज हुए थे इंडोनेशा की राजधानी है जकारता जकारता के अंदर 2018 में एशन गेंश ऑर्गेनाइज हुए थे वीच फॉलिंग स्टेट शेयर्ट लोंगेस पांडरी वीच चाइना चाइना की साथ भारत का कौन से नाचल प्रदेश बनाता है विच फॉलिंग पॉलिटिकल पार्टी इस वास्मोट अलाए ओफ दी बीजेपी लेड एंडिए इंडिए इंडू 2019 लोग सभा अभी 17 लोग सभा इलेक्शन खतम हुए आप सभी को पता है ठीक है नई सरकार बनी है इसमें से यह पूछा गा है इन में से कौन सा एक दल है एक पार्टी है जो कि क्या है बीजेपी की सहीोगी दल नहीं थी यह आप से पूछा है इसका सही जवाब होगा डीम के डीम के पार्टी जो है इसका पूरा राम है द्रविड मुनेतरू कजगम ठीक है यह पार्टी कहां पे है तमिल लाडू और पुर्दुचेरी के अंदर है थीक है यह की पार्टी जो है भीसेपी कि सहयक दल नहीं थी असंग 마 during एadm के यह तीनों जो इसाहेपी के बीजेपी की रहे हैं यह पंजाब में है ठीक है पंजाब की पार्टी है और एडम के यह भी तमिलनादू पुदुचेरी के अंदर ही पार्टी है ठीक है तीनों सहायक दल थी लेकिन ऑप्शन डी डीम के वह बीजेपी की एक सहायक नहीं है नहीं थी हूं अमंग दी फॉल्वाइंग इसार 2019 विनर ओ ठीक है नाइन डोट्स प्राइज आपसे पुछा गया है दो हजार उन्नीस का नाइन डोट्स प्राइज किसे दिया गया है इसका सही जवाब हम लेंगे एने जैदी को दिया गया है यह भारतिय मूल की महिल समबंद रखती है उनको यह वोड से समानित किया गया है उनके ऐसे हैं ब्रैंट सीमेंट कैक्ट है नि जेदी जो हमारा सही आंसर है इन जून 2019 पैपसी को इंडिया प्रपोस्ट टू इन्वेस्ट डॉलर सेवन्टी मिलियन टू बिल्ड आप फूड मैनुफेक्ट्रिंग प्लांट इन पैपसी को इंडिया कंपनी की चीफ मैनेजिंग डिरेक्टर कौन है पैपसी को की इंड्रा नूई है यह बात एक तो आजी के अंदर कवह निवेश करना चाहते हैं इसका सही आंसर होगा हमारा यूपी के अंदर वह निवेश करना चाहते हैं तो ऑप्शन सी जो है हमारा सही जवाब है वहां पे गुड सवारी सपर्धा के अंदर इन में से किसे रजत पदक जीता है रजत पतक विजेता का नाम आपके बताना है जल्डी सा आंसर दे रहें बच्चें सी आंसर नहीं होगा का आंसर होगा हमारा भी फवाद मिर्जाने रजत पदक जीता है गुड सवारी के अंदर ठीक है तो ऑप्शन भी हमारा राइट आंसर है अब यह को प्राइम निस्टर की ओपर यह मूवी है पीम नरेंद्र मोदी और इसको जिसने डायक्ट किया है डिरेक्टर है इस मूवी के ओमांग कुमार ठीक है तो अप्शन भी हमारा सही आंसर है अगला कुशन देखते हैं ऑन दी ओकेजन ओफ वर्ल्ड नो टोबैको डे 31st May with state banned e-cigarette ठीक है नो टोबैको डे कब आता है कब मनाए जाता है 31 मई को मनाए जाता है एक तो यह डेट याद रखनी है और कौन से राज्ये ने e-cigarettes को बैन कर दिया गए यह आप से पुछा है e-cigarettes को बैन करने वाले राज्ये है इसका सही आंसर क्या रहेंगे हम इसका तबहको डे कमनाए जाता है 31 मii को मनाए जाता है इस बार इसका phiर किया था को अ कि तो बैको आंड टो बैको एंड लंग है तो बैको एंड लं से येल्थ जो है अपकी बार का थींची इंब काफी आकले कुछे जाते हैं अगले कुशन पे लिगन इन्दी नियू यूनियन कैबिनेट ओफ तुथावजे नैंटीन दपोर्टफोलियो ओफ MSME वाज एलोकेटी तू दो हजार उन्नीस में जो नई सरकार बनी है उस सरकार के अंधर MSME मिनिस्टर किसको बनाये गया यह मंत्राले जो है किसको ऐलोकेट किया गया उनका नाम आपक मेंट ठीक है क्या याद दखेंगे एग्री कल्चर एंड फार्मर मिनिस्ट्री और प्लस में रूरल डवलेप्मेंट ठीक है यह दोनों डिपार्टमेंट दिये गए हैं नरेंद्र सिंग तॉमर को आगे बढ़ते हैं अगले कुशन देखते हैं रानी की वाव विचिज गुजरात के अंदर सिर्थ है तो option B जो है हमारा इस question के सही जवाब है अगला देखते हैं What is the full form of GST I in relation to GST? ठीक है GST Goods and Service Tax के अंदर यह आपको एक term दिखाई देती है इसके अंदर IN की full form क्या है वो आपसे पुछी गई है ठीक है B answers आरे मेरे पास बिल्कुल सही जवाब सभी वच्चे दे रहे हैं B is the right answer IN की full form होती है in identification number क्या होता है identification number यह 15 digit का एक number होता है ठीक है उसमें क्या होता है कि जितनी भी business companies होती है वो अपने आपको रेजिस्टर करती है तो रेजिस्टर जब करती है GST के लिए उनको एक identification number दिया जाता है ठीक है और 15 digit का यह number होता है और GST IN की full form में I IN क्या है identification number है ठीक है पान-singh Tomer उस्ट साथ बार नेशनल चंपिंट रहे हैं वह कोन से खिल से संबन रखते थे इसका सही जवाब ओगा लंबी बाधादोर तो option D जो हमारा सही जवाब होगा लंबी बाधादोर से संबन रखते थे पान सिंग तो मत option D is the right answer in which year was Google incorporated as a private company Google company के CEO कौन है अभी बताया सुंदर पीज़े है तो नीजी company के रूप में गूगल को कब incorporated किया गया या आप से पूछा गया कौन से साल के अंदर किया गया 1998 के अंदर गूगल को एक private company के रूप में निगामित किया गया ठीक हमारा सही जवाब है इन में 2019 हमारी government जो है इंडिया government ने एक नई योजना को मंजूरी दी है जो नई योजना में क्या है कि सभी दुकान दारों खुद्रा वीविक्रेता और सब रोजगारों में जितने भी व्यक्ति हैं जिनकी उमर साथ वर्ष के उमर के बाद उनको नियुनतव pension मिलेगी pension scheme शूरू कि है हमारी government ने आपको राशी बताने है कि साठव के बाद उनको कितनी राशी मिलेगी pension की यापको बताना है इस game के अंदर 3000 रुपए आपको मिलेंगे ठीके कब मिलेंगे जिब 26 साथ साल के उमर पार कर लेंगे जितने भी दुकानदार है खुद्रा विक्रेता हैं है सब रोजगार ठीक है इन सब व्यक्तियों को क्या मिलेगा साथ वर्ष पार करने के बाद साथ वर्ष पार करने के बाद तीन हजार रुपया उनको पैंशन दी जाएगी ठीक है आगे बढ़ते हैं इसका अगले कुशन देखते हैं क्या है और रीजन ओफ कंप्यूटर मेमोरी का वह भाग बताना है जहां बार बार इस्तमाल किये जाने वाले डाटा को संग्रहीत किय लिए और या है जाता है और फों में कभी देखा और के थोड़ा सा अगर मैम्म्री फुल हो जाती है यह तरिक या उपर अक्षर movement ऑक्छ़का की mतिर करह बदे कि लूप में कवीता है जिसके लेख़ का आप से पूछा गया है कौन है किसकी यह हमारा सही जवाब क्या होगा हमारा ये है महांतम सहीत्ति क्रतियों में से एक माल जाता है ठीक द Lori भी हमारा सही जवाब है विचोंगी फॉलेंग सिटीज हाउसी साहेड़कॉर्टर ओप यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का हैड़कॉर्टर कहां पर है भारत के कौन से शहर के अंदर इसका हैड़कॉर्टर लोकेटिट है भारत के बैंक के हैड़कॉर्टर बता है मुंबई के अंदर ही लोकेटिट है तो इसका यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का हैं पर है मुंबई के अंदर स्थित है तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है इसके आगर आप से CEO पूछे जाएंगी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एंडि कौन है CEO कौन है तो इसका जवाब क्या होगा राज कीरन राए राज कीरन राए ठीक है अगला कुशन देखते हैं बांगलादेश डिफिटेड इन डियर वैरी फॉस्ट मैच ऑफ 2019 वर्ल्ड कप आप से पूछा गया है कि बांगलादेश ने इंग्लैंड में जो अफ्रीका को तो ऑप्शन सी हमारा सही जवाब है हूँ वाज दी ओफ दी फॉलेंग वाज इलेक्टेश दा लीडर ओफ कॉंग्डेश पार्लियमेंटरी पार्टी आफ्टर दार 2019 लोग सबाद चुनाओं के बाद निम्न में से कॉंग्रेस के संसद्य दलकान ने तक किसे राहुल गंदी ने लिया है उन्होंने अपने पत से इस्तिफाद या सोठी जवानी को ट Luckily जो है हमारा सही जवाब होगा गंडी सबसे सबसे पहले नबर की बड़ी नदी है गंगा के बाद आते हैं गोडावरी ठीक है गुदावरी का उद्गम सल कहां से है महारास्ट्र से निकलती है महारास्ट्र से इसका उद्गम सल है ठीक है और दूसरी बाती कौन-कौन से राज्जों से होके गुजरती है महारास्ट्र तेलांगना आंधरप्रदेश छतिसगर और उडिशा इनी राज्जों से होके यह गुजरती है ठीक है और दक्षिन गंगा कहा जाता है गोदावरी को बहुत सारे बच्चों ने गदावरी आंसर दिया है बिल्कु सही बात है बिल्कु सही जवाब आप दे रहे हैं वेरी गुट अगले कुशन देखते हैं हमारा समाज पार्टी आपको पता है यूपी के अंदर है और इसके प्रेजिडेंट है अखिलेश यादव रिपब्लिकन पार्टी ओप इंडिया के अगर आप से पूछा जाए प्रेजिडेंट तो राम राम दास अथा दल यह कौन है यह प्रेजिडेंट है रिपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया के चीक है आगे बढ़ते हैं फेमस राइटर एंड कॉंग्रेस लीडर शशी थरूर बॉन दी 2019 लोग सभा एलेक्शन फॉम विच ओफ दी फॉलिंग कॉंस्टिटिवेंस इस ऑफ के रला शशी थरूर की कॉंसिट्वेंसी बतानी है जहां से उन्होंने चुनाव जीता है 2011 के अंदर शशी थरूर अपनी वोकेब के लिए काफी फेमस रहते हैं क्योंकि उनकी इंग्लिश जो है सबसे अच्छी माने जाती है बहुत हाई लेवल की इंग्लिश उनकी माने जाती है नए ने वर्ट्स वो यूज करते हैं आपने क्विट्स के तो उनकी वोकेब जो काफी स्ट्रॉंग है तो उनकी कॉंसिट्वेंसी बताने थे पार्ट फॉंद इस उनकी कॉंसिट्वेंसी है तिरू वनंद पूरम ऑप्शन भी हमारा सही जवाब है विच ओफ फॉलइंग बैंक आर ऊथराइज तो इस्चु इलेक्टोरल बॉंड इलेक्टोरल बॉंड चुनावी बॉंड आपको पता है पॉलिटिकल पार्टी को फंड करने के लिए पैसा देने के लिए क्या है गवर्मेंट ते एक स्कीम चलाई थी ताकि करप्शन ना हो पैसे का हिसाब रखा जा सके इलेक्टोरल बॉंड की शुरुवात की गई थी कि लेक्टोरल बॉंड लोग खरी देंगे और जितना भी डोनेशन देना चाहते है पार्टी को दे सकते हैं तो आप से पूछा गया कि कौन से बैंक को चुनावी बॉंड जारी करने का अधिका दिया गया है तो अप्शन है हमारा सही जवाब है ग्रेटा थानवर्ग ठीक है और टीने सेंसेशन एंड ग्लोबल क्लाइमेट चेंज क्रिसेडर इस प्रम विच ओव दी फॉलेंग एरोपियन कंट्री ग्रेटा थनवर्ग कौन है 16 साल की एक लड़की है ठीक है और यह कहा कि है इनका कंट्री आप से पूछी गई है ठीक है इसका सही जवाब होगा स्वीडन सही संबंद रखती है 16 साल के लड़की है जो की उनाइटीड नेशन की मैंबर है और क्लाइमेट एक सोशल एक्टिविस्ट है एक्चल में समाथ से वी का है जो क्लाइमेट चेंज और इन कैंट्वेगा क्ष्यन मैं 120 मट संदर लगया एक इसफिल्म फैस्टिवन कहां पर आयोजित किया गये है का सफीब फेस्टिवल कहां प्यायोजित किये गए तो एक मिकिर आय उल्ट यह-एक एक्षोटीम सिलेका 25 मई के बीच में यह आईउजित किये गाहैं कॉन से देश के के अंदर फ्रांस के अंदर ठीक हमारा सही जवाब है विच उप्टी फॉलेंग गैस हैं और डैट इस सिमिलर तो ऑड़र ऑफ रोटन एक्स बहुत बार मैंने स्कूल में भी एवन हमसे वाइवा में क्वेशन पूछा जाता था काफी फेमस क्वेशन है केमेस्टी का कौन से कि जो गंद है वह सड़े हुए अंडे की गंद के समान होती है इसका सही आंसर होगा हाइड्रोजन सिल्फाइड हाइड्रोजन सिल्फाइड आंसर लेंगे हम इसके लिए नैशनल पेमेंट कॉपरेशन ऑफ बैंक डैट इस NPCI डवलप्ड मोबाइल पेमेंट एप नेम्ड को यूज करते हैं भीम की फुल फॉर्म बता दीजिए क्या है मैं बता देती हूं आपको भारत भारत इंट्रफेस फोर मनी यह फुल फॉर्म है भीम एप की और यह क्या करता है कि मोबाइल पेमेंट एप है जो डारेक्ट बैंक में पैसे भीजने की काम आता है ठीक है अग क्यों यह बताना आप को सही जवाब क्या होगा इसका सही आंसर होगा मैं इसका सही आंसर अथा रोहित शर्मा जो है वह वाइस कैप्टन थे इंगेंटीम के और यह सही जवाब टिक है अग्ला देखिए क्या है हमारा क्वेश्चन फेमस द्वार्काधिश टैंपल ऑफ कुज्रात इस लोकेटिड ओन दे बैंक और विच फोलेंग वीवर गुज्रात का प्रस्तिध द्वार्काधिश मंदिर निम्न में से किस नदी के तट पर स्थित आप से पूछा गया है ठीक यह सब्सक्राइन ऑन और फिल्फों मोथ चूया और एक आप देखते हैं रंडों के फुल– गाला हमी खेल एक एक 10 था हुआ रेड रेड ऑनली मेमोरी डोनों की फुल और आप याद रखे इन किह एयूर्ड एमस वर्ली वर्ण वट्य発 कर दिखेंगा इसको समर्ण किससे है यह जो है इक टाइप का ऑ Specializing अप्सिछ全्व di kata направ इंप दो जो सक आफ दो deny isla on- 않을ुट吧 नीटीज्ण दॉस्ट में आप धे झालिक हो एक टाइप का ओप्रेटिटिंग सिस्टमason इसको यूज करते हैं आफ्टर दस्वेरिंग इन न्यू यूनियन गौवर्मेंट इन में 2019 विच फ़ॉलोइंग वाज एलोकेटिट दा पॉर्ट्पोलियो उफ यूथ अफेर्स एंद स्पोर्ट अभी जो सरकार बनी है उस सरकार के अंदर खेल मंत्राले किसको दिया गया है स्मृत्य रानी के बारे में नहीं सरकार में किरन रिजुजु को अप्शन डी हमारा सही जवाब होगा ठीक है और दूसरी किमारे वो देगे मिनिस्ट्रीय को कि इनको दी गई है स्पोस के सारीराया बिडाइट गॉल्देन गॉस्टर इस वउन उन्हें मौहिने नोकट्म को पता है केक्रल के बょक्arah स्थ स्वीधें सब्सक्राइब किस रंग की साड़ी पहनी जाती है इसका सही जवाब होगा वाइट ऑफ कलर की सफेद या धूमिल सफेद रंग की साड़ी पहनी जाती है अगला कुशन हमारा है फॉर्मर फ्लिपकार्ट एक्जेक्टिव संधीप पाटिल को मई 2019 किस कंपनी का भारतिय प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है कौन सी कंपनी के लिए इनको मैंग डायक्त किया गया है इसका सही जवाब होगा है ट्रू कॉलर कमपनी के इनका एंडी इनको नियुक्त किया गया है ठीक जो है जिसके मोबाइल को आप सर्थ नंबर को सर्च कर सकते हैं उनकी आइडेंटिफिकेशन के बारे में जानते हैं तो उन कंपनी का चूलर कंपनी का मैंग डायक्टर इनक को नियुक्त किया गया है विच स्टेट गवर्मेंट इंक्रीज दा फाइनेंशल एड गिवन तो गर्ल्स अंडर आपकी बेटी स्कीम ठीक आप से पूछा गया है कि मैं 2019 में आपकी बेटी योजना के तहतलड क्यों को दी जाने वाली वित्य सहायता को कौन से राज्य के द आप से पूछा है कि 2019 में महिलाओ के 25 मीटर इवेंट में किनों ने गोल मैडल जीता है स्वन पदक जीतने वाली महिला का नाम आपको बताना है इसका अली आंसर हम लेंगे राही सरनोबत ने ठीक है हमारा सही जवाब है आप से पूछा गया है कि कौन से केंदर शाषित प्रदेश को अंशत है राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है इसका सही जवाब लेंगे हम चार आप्शन में से पॉंडे चेरी को यह दर्जा दिया गया है तो आप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा हर्ट किसको मापने की इकाई है हर्ट के अंदर हम मापते हैं फ्रेक्वेंसी को ठीक है और एक मनुष्य की NORMAL सुनने की फ्रेक्वेंसी कितनी होती है 20 हर्ट से लेके 20 किलो हर्ट्स तक एक NORMAL human being की सुनने की capacity होती है ठीक है force के ऐसा unit क्या होगी Newton force के ऐसा unit होती है Newton pressure के ऐसा unit होती है Pascal ठीक है energy के ऐसा unit होती है Joule तो इन सब की ऐसा unit भी आप याद रखिए इन लोग सबा 2019 election Congress won how many seats out of 13 लोग सबाइस पंजाब पंजाब के अंदर 13 सीट में से कितनी सीट हासिल की है अब ही हाल ही में लोग सबाइस चुनाओं में याप से पूछा गया है में 17 सतरवी लोग सबाइस चुनाओं में देखिए अभी उसके अंदर Congress ने पंजाब में आठ सीटे हासिल की है कितने सीटे हासिल की है आठ सीटे हासिल की कितने में से 13 में से उन्होंने आट ओफ 13,8 सीट कंग्रेस ने हासिल की है Financial Literacy Week 2019 is an initiative by which bank to promote awareness on key topics every year through a focused campaign आपसे इस कुछा गया है कि वित्यी साक्षरता सप्ता 2019 हर वर्ष महत्रकुन विश्व पर केंदित अभ्यान के मात्याम से जागरुपता को बढ़ावा देने की एक पहला है यह तेल किसके द्वारा शुरू की गई है यह जो वीक किसके द्वारा स्टार्ट किया गए आपसे इन चीजों के बारे बहुत सारे बैंक अकाउंट जो है वो एक्सेस कर पाएंगे तो इसलिए इस वेक को स्टार्ट किया गया ठीक है जून 3rd से जून 7 की बीच में सेलिबेट किया जाता है इन मि headed is murder power plant located.. बुंदा उर्जा साय एक किस राज्यक्त है यह आप से पूछा रहे है ठीक है मुंद्रा उर्जा सायग्त्रे कौन से राज्यक्त है यह連 गच सवरी गुज़ात यह अंदर से तो option a हमारा सही जवाब हो और यह कोल बिशपाव प्लांट है कोल बेस प्लांट है और कच डिस्टिक्ट है गुजरात में वहां पर यह लोकेटिड है तो अप्शिन आपका गुजरात विल बी ता राइट आंसर यह आप देख सकते हैं इसके पिक्चर इस्टो के चैर्मन के दूआरा एक प्रोग्राम स्टाइट किया गया है जिसका नाम है यह फ्लके मा मारेट च्रस si clickran lander की वज़े से israo के चेयर्मैन के नाम भी पुछी जाने की ककी समभावना है क्योंकि अवी करेंट के बना था 13 मय को 13 मय सेवी कारेकर्म कर दान तो किझा गया था israo कि वह भारत में अपने स्मार्ट फोन्स की बिक्री बंद कर देगी काफी इंटरस्टिंग क्वेशन है जल्दी सच आंसर कीजिए कौन से कंपनी के द्वारा यह गोशना की गई है और दीया आंसर आरहे मेरे पास नई वनपलस के तो काफी अच्छे सेल फोन्स आते हैं इसका सही आंसर होगा हमारा सोनी सोनी कंपनी ने जो गोशना की है कि मई के अंदर कि हम जो स्मार्ट फोन्स को इंडिया में सेल करना बंद कर देंगे क्योंकि इनके फोन्स में वैसे फुटबॉल टूर्णामेंट इन 2019 मिमिन में सिख की देश ने 2019 में एशिया कब फुटबॉल प्रतियोगिता की मेज़बानी की थी कौन से देश के दुवारा की गई थी कतर के दुवारा ऑप्शन में नहीं है इसका आंसर होगा कतर की राज़ानी क्या है दुवा कतर की कैपिटल भी पूछ ली जाए तो दुवा या तक ही बागी कतर जो है हमारे इस क्वेशन का सही आंसर होगा अगला देखिए इसका सही आंसर होगा बैंगलूर को यह मंजूरी दी गई है इसका सही आंसर होगा अगली कोशन में आते हैं नेशनल इंस्टिटूट ऑफ नूट्रिशन राश्ट्री पोर्शन संसाथ दूकि नूट्रिशन के लिए कारी करता है तो है कहा पेस्थी थे जो है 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 वह हमाना सही जवाब वोगा है नेशनल इंस्टिटूट ऑफ नूट्रिशन चीक है अगला question देखिए In the field of information and communication technology What is the full form of EEPROM EEPROM की full form पुछी गई है कि EEPROM की full form क्या होती है इसकी full form होती है Electrically Erasable Programmable Read Only Memory Option A जो है वो हमारा सही जवाब होगा यह full form होती है EEPROM की Pivot table is the feature of which of the following software आप से पुछा गई है कि Pivot table ठीक है इन मेंसे कौन से software की एक विशेष्टा है इसका सही आंसर क्या होगा Pivot table देखी क्या होती है जब आप Microsoft Excel में काम कर रहे हैं कोई sheet बना रहे हो होते हैं तो आप यह करते हैं कि मालेजी A के marks हैं यहाँ पर B के marks हैं आप जब calculation करते हैं आपने देखा होगा यहाँ पर इसका सही जवाब होगा एक बहुत ही famous poet है जिनका नाम है Amrita Pritam Option A जो है हमारा सही आंसर होगा 11 के लिए हमारा आंसर है Amrita Pritam अगले question में बढ़ते हैं Winner of 2019 ICC Men's World Cup will earn a cash reward of which is the highest prize money on offer in the history of tournament 2019 में ICC Men's World Cup जो हुए कहां पे हुए England और Wales के अंदर तो उसके अंदर जो जीतने वाली country देश होगा उसको इनामी राशी कितनी दी जाएगी यह आपसे पूछा रहा है और वो इनामी राशी अब तक की World Cup में सबसे जादा highest इनामी राशी है कितनी राशी मिली है यह आपसे पूछा रहा है इसका सही आंसर होगा फोर मिलियन डॉलर ऑप्शन भी विजेता टीम को फोर मिलियन डॉलर विजेता राशी मिली है और यह कहां पर हुए गेम्स भी आप दखिए इंग्लैंड और वेल्स के अंदर हुए है अगले दिखते हैं वर्ल्ड ब्लड डॉनर डे वा सेलिबेटेड अराउंड दा वर्ल्ड और आपको डेट बतानी है कि वर्ल्ड ब्लड डॉनर विश्व रक्त दाता दिवस दुनिया भर में कब मनाया जाता थी थी आपको यह हम बतानी है बी आंसर सारा मेरे पास बी इसका सही जवाब ने होगा सी इसका सही जवाब है 14th जून को मनाया जाता है वर्ल्ड ब्लड डॉनर डे और इसका थीन भी याद दखना बहुत जरूरी है या 2019 का थीन के है Safe Blood for All तो आपको डेट भी याद दखनी है यहां पर 14 जून और साथ में आपको इसका थीन भी यादक नहीं है सेफ ब्लड फॉर और दोनों ही चीसे आपको यादक नहीं है सूर्या फैस्टिवल इस एस्सोसेटिड विड़ विच ओफॉलाइंग सिटी सूर्य महथष इसर और सूर्या महथष फेस्टिवल का लेहता । काफ़ात पुर्द दिस के बालड ड्याम लिए उसे करता है और यह कहां पे मनाये जाता है तीरु वनन्द पुरम में के एंदर? कहां पे मनाये जाता है के एंदर के एंदर टीक है? काफी इंपोर्टन फेस्टिवल है वहां का सूरय फेस्टिवल option A यज़ के रल भी आंसर होता तो हमारा सही जवाब है विच पॉपुलर इंडियन बैंड ओफ नाइंटीज रिलीज देर फर्स एल्बम बूंदे विद मोहित चुहान एज लीड 19 के दर्शक में लोग पिर ये बैंड था जाओ जिसमें मोहित चुहान को मुख्य भूमी काम में लेकर अपना पहला एल्बम बूंदे रिलीज किया तो काफी डीप वेशन पूछा गया है ये इंटेन्मेंट से तो चलिए थोड़ा डिफिकल्ट है कोई बात नी इसका सही जवाब होगा सिल्क रूट सिल्क रूट बैंड नामक बैंड ने अपनी फर्स एल्बम रिलीज की थी बूंदे और जिसमें किसको लीड रोल दिया था मोहित चुहान जो कि ये काफी अच्छे सिंगर है तो option C हम सही आंसर लेंगे मैंने आपको अपनी पिछली क्लासेज में समझाया है कि स्मृति रानी का मंत्राले बहुत बार एक्जाम में देखा गया है पूछा गया question इनका मंत्राले आप अच्छे से याद कर लीजी तो अभी आपको पता है 17th लोकसभा की election हुए है नई सरकार बनी है नई सरकार के अ साथ में इनको ministry of textiles भी इन ही को दिया गया है तो दोनों मंत्राले आप यार दखिए इनसे related क्योंकि एक्जाम में कुछ भी पूछ सकते हैं आप से ठीक है HRD minister को है हमारे नाम देख लेते हैं हमारे HRD minister का रमेश पोख्रियाल हमारे HRD minister है ministry of human resource and development कौन है रमेश पोख्रियाल इनका नाम यार दखिए आप ठीक है ministry of external affairs के हमारे कौन है सुब्रे मन्यम सुब्रे मन्यम आप नाम यार दखिए यहाँ पर ठीक है आप से पुछा गया है कि इंगियन क्रिकेट टीम ने दूसरी बार पुरूष एक दिवस्व कप की विजयता कप बनी थी आप से पुछा गया है तो कब जीता था 2011 के अंदर दूसरी बार 2011 के अंदर जीता था पहली बार कप जीता था 1983 के अंदर 25 June 83 को जीता था अपना पहला मैंस वर्ड कप जीता था 1983 के अंदर ठीक है यह चीज आप को यादक निए है और किसके अगेंस्ट हुआ था तब जीता था हमने West Indies के अगेंस्ट भारत ने लड़ा था गेम और भारत इसमें विजेता हुआ था 1983 के अंदर पहली बार जीता था दूसरी बार कब हुआ है 2011 के अंदर ठीक है अगले क्यूशन में बढ़ते हैं correct is in the context of cloud computing वड़ीज और फुल फौइन ऐसा आप कुछा गया है cloud computing के अंदर cloud computing होता क्या है देखिए अप अपने computer में हम जाइचे दस लोग यहां पर हारें अगर दस के दस अपने ओंने ड़़कर में कोई चीज इस फोन और हमंहें चीज ची зайves करतें एं समिंख ऐसे दंगा लरई किया 10 या за सो लोग कोई सकते हैं वो 10-15 यह कोई उसको ने उसको कहा जाता है क्लाउड स्टोरेंग इसलाउड का मतलब क्लाउड का मतलब सारे लोगों का डाठा आपका फोन लाप्टोप, कम्पूटर, कहीं भी कोई भी ढाटा स्टोर करते हैं, वह जागे एक जगह पर वह स्टोर होता है ,वह क्लाउड कम्पूटियंग कहलाती है। इसके अंदर पास की फुल फुल फॉर्म क्या होती है ? प्लेटफर्म एज़ सर्विस जैसे कि आपको एक प्लेटफर्म मिल रहा है इसके उपर आप अपना सारे डाटा स्टोर कर सकते हैं वह कहलाता है प्लेटफर्म एज़ सर्विस पी एएस की फुल फोर्म है विजबती फॉलएंग बैंक वईंड़ीड बाइ मुतिया चितंब्रम चेटियार इन चेड़ नाइटीय सेवनुटियार क्या है उजोगपती ठीग है और एक साथ की साथ एक बैंकर भी थे इन्होंने क्या हुआ पर ऑदिके साहतिस नहीं की शुरुआत की जिस बैंक का नाम ह में कहीं परिए कि सबसे बड़ी टाजा पानी की जील सबसे बड़ी ताजा पानी सस्थाम नाम का मंदिर हुआ करता था उसी मंदिर के ऊपर जो ये लेक है जहील है इसका नाम परा सस्थाम कोटा जहील इसका इसी के नाम पर पड़ा एक टेमपल था सस्थाम नाम से कहां पर है कैरल के अंदर है ठीक कि यह आप देख सकते हैं आपि सुन्दर लेक है United Nation General Assembly declared 3rd June as 3 June को किस दिवस के रूप में घोशित किया है United Nation United Nation का Headquarter कहां पे है New York के अंदर Headquarter है ठीक है एक बात यह आदकते है 3 June को किस दे के रूप में रूप में वो किया है Declare किया ही यह आपको बताना है 3 June को मनाया जाएगा World Bicycle Day World Bicycle Day विश्व साइकिल दिवस ठीक है World Automobile Day देखते हैं कब आता है 29 June को मनाया जाता है ठीक है और Motorcycle Day मनाया जाता है 23 June को 23 June को और यह मना जाता है 29 January को ठीक है और United Nation के Secretary General कोन है इस वर्त अगर आप से पूछा जाए कि United Nation के Secretary General Anteo Guterres Anteo Guterres जो है अभी current Secretary General United Nation के United Nation का Headquarter कहां पर एक्जाम में बहुत बार आता है New York के अंदर है एक और important चीज उनाइटिद नेशन डेकब मनाया जाता है 24th October को यह सारी चीजें बहुत महत्तोबून बाते मैंने बताई हैं एक्जाम में पूछी जाने की काफी संभावना होती है 24th October को मनाया जाता है United Nation दिवस In which year Central Board of Revenue Act in India promulgated भारत में केंद्री राजस बोर्ड अधिनियम किस वर्ष परवर्थित हुआ है कौन से वर्ष में इसकी स्थापना की गए है Central Board of Revenue Act की आंसर क्या होगा इसके लिए हमारा 1963 Option B जो है वो हमारा सही जवाब हो जाएगा Indra Sagar Dam Which is a concrete gravity dam एक गुर्टवाकर्शन बांध है निम्न में से किस राज्य में स्थीत है भारत की कौन से राज्य के अंदर स्थीत है यह स्थीत है खंडवा जिले में कहां पे स्थीत है एक खंडवा डिस्ट्रीक्ट है वहां पर यह स्थी था और यह डिस्ट्रिक कहां पर है मध्धा प्रदेश के अंदर ठीक है और कौन सी नदी के ऊपर है यह नर्मदा नदी के ऊपर यह बाद है नर्मदा रिवर के ऊपर ठीक है जे पूरा अधिकार गवर्मेंट का होता है आपकाई से नर्मदा और छेटर के बैंक को मेफसे वे कर्ज पर विस्टत रिपोर्ट सो अपने खिरी किस समीथी का गथण किया गया है ता कि बैंकों को परजए से बाहर निकाला जा सके उनका दुबारा से उनको पुने सापन किया जा सके चीक है बात यहां पर हो गई मालेगाम कमीटी किससे related हो माइक्रो फाइनस से या आप फाइनस या दल्याद दते कि फाइनस के संबंद में है अधार प्रोटेक्शन अधार प्रोटेक्शन हो सकता है यह एक देटा प्रोटेक्शन भी आपको दे सकते हैं data protection कि अधार का इश्यू था कि बैंक अकांस से लिंक है ना जब अगर फोन इन पर आप अधार को लिंक करो इन चीजों के ऊपर जो committee बनाएंगी थी वो थी श्रीकृष्णा मंडल कमिटी इसे मंडल क्मिटी यह इसलिए इस ए मंडल समीटी विच पैनल वो सेट टप भाय आर्वी आर्विया टो सज़स्ट मेंजर्टो स्ट्रेंजन दर सेव्ट्डे। डिजिटल पेमेंट एको सिस्टम इंडिया जन्वरी 2019 के अंदर आर्बियाई ने क्या किया है भारत में डिजिटल भुगतान एको सिस्टम पी सुरक्षा को मजबूत करने के लिए जो हम ए-ट्रांसेक्शन करते हैं ऑनलाइन पेमेंट जिसको बोलते हैं उसको इसुरक्षा क के लिए आर्बियाई ने कौन से पैनल को का गठन किया है अपसे पुछा गया है अर्बियाई नेल केनी पैनल का गठन किया गया और नंदर के लेकर बी डुए के डुआरा न किया है कि आज आज पर możemy दो परेमेंट्स हम लोग भूते हैं सारे प्रांसेक्शन ओनलाइन पे के थो थे हैं तो ताकि उसमें हमारी सेंटी हो सके हमारे काउन फ्रोड नहों सके इस के लिए इस कमिटी का निर्म Anker निर्मान किया है नंग। निलकनी पैनल ठीक है फोलेंग एंग इंडिक्स ऑफिसर ओई इंडिन क्रिकेट बर्ट इन मार्श 2019 मार्श 2019 में भारते क्रिकेट बोर्ड का अचार अधिकार किसे न्यूप्ट हिया गया है एथिक्स पुछा है एथिक्स ओफिसर एथिक्स ओफिसर न्यूप्ट हिया गया है क्या सही आंसर होगा डी के जैन को option D will be the right answer in which year state financial cooperation act passed the act provides for the establishment of state financial corporations किस वर्श पारित किया गया है यह अधिनियम राज्य वित्य निगम की साप्रा की व्यवस्ता करता है तो basically पुछा गया है state financial cooperation act कौन से year के अंदर पास किया गया है कौन से यह आनसर होगा 1951 के अंदर पास किया गया था option C हमारा सही जवाब है Who is the Asian Cricketer named as the first non-British president of prestigious Mary Le Bon Cricket Club आपसे ही पुछा रहा है उस Asian Cricketer का नाम बताना है जिसे प्रतिष्टित Mary Le Bon Cricket Club का पहला गयर British अध्यक नियुक तिया गया है world body governing of which sport has introduced a new game format called triples किस खेल को नियंत्रित करने वाले विश्व निकायने triples नामक एक नए खेल प्रारूप को पेश किया गया है देखे दो नए प्रारूप शामीन हुए है एक है air एक है triples ठीक है एक है air badminton तो badminton खेल जो है उसके अंदर क्या किया गया है दो नए प्रारूप शुरू किया है एक तो triples और एक air badminton triples का मतलब होता है कि तीन खेलाडी खेलेंगे एक साथ समझ में आ गया पहले singles भी है उसमें badminton में doubles भी लेकिन आप triples को भी शुरू किया है तीन खेलाडी भी वहां खेलेंगे air badminton का मतलब क्या होता है अभी तक badminton जो है वह एक courtroom में या अंदर organized होता था लेकिन आप से क्या होगा badminton बहार खेला जाएगा तो air badminton और triples किस से related है badminton से which of the following is not one of the tools of robotics process automation निमन में से कौन robotics process automation का एक उपकरण नहीं है robotics process automation क्या होता आप सभी को बता है अजकल robots के जमाना है artificial intelligence का जमाना है machine learning का जमाना है तो क्या होगा कि जो काम मनुश्य करते थे machines के थ्रू, computers के थ्रू आप वो काम कौन करेंगे AI का नाम आपने सुना होगा artificial intelligence से वो सारे काम करेंगे यह कहलाता है robotics process automation इसके अंदर blue prism एक term यूज होती है ui path एक term यूज होती है automation anywhere यूज होती है power center एक term नहीं है जो इसमें use नहीं होती है यह तीनों terms जो आपको याद करनी पड़ेंगी power center यूज हो एक term नहीं होती है पंडित शिवकुमार शर्मा who is a recipient of पदम विभूशन is associated with which of the following instrument पंडित शिवकुमार शर्मा ठीक है जो पदम विभूशन से संबादनी थे उनका संबंध निम्न में से किस संगीत वार्दे अंतर से यह आपको बताना है इनका संबंध है Santur से option A हमारा सही आंसर होगा पंडित शिवकुमार शर्मा का संबंध किस से है Santur से यह आप देख सकते हैं अगले कुशन का आते है Reliance Infrastructure has backed Rs. 648 करोर contract from the Airport Authority of India to build a new airport Reliance Infrastructure उसने गुजरात में कौन से स्थान पनाया हवाई अजड़ा बनाने के लिए 648 करोर रुपे का अनुबंध किया है किससे AI Reliance ने एक agreement कि हम नया airport बनाएंग गुजरात के अंदर हिराशर में कहां पे गुजरात के अंदर हिराशर इक जगाए है हिराशर आपको यादत नहीं है Gahir Martha Sanctuary is only century of in Odischa Odischa के अंदर एक बहुती famous century है Gahir Martha Sanctuary इसके अंदर क्या देखा गया एक particular season के अंदर एक समुंद्र के गिनारे बहुत सारे टर्टल्स कच्छुए जो है वह इखटे हो जाते हैं उनका नेस्टिंग पीरेड होता है यह जीज वहां पर अब्ज़र की गई तो सबसे ज्यादा आपसे पुछा गाए कि एक मात्र अभ्यारने किसके लिए है टर्टल्स के लिए अब में यह पुछा जाता है कि कौन से टर्टल्स के लिए फेमस है टर्टल्स का नाम आपको याद अखना है ओलीव ओलीव रिडले टर्टल्स यह टर्टल्स के एक स्पिश्यूस होती है यह इसका पूरा नाम है पूरा नाम आपको याद दखना है बिल्कुल जरूरी है टर्ट परियोजना भारत की कौन से राजे के अंदर स्थित है या आपसे पुछा गया है। चमेरा नाम से ही जगया है चम्बा district और चम्बा district के बारे में शायद आप सभी को पता होगा यह डलहोजी के पास में है डलहोजी कहाँ पर हमाचल प्रदेश में इस district के अनदर इस प्रोजेक्ट को लगाया गया है विजूत Пर्योजना को फ्रस्ते umचे है क्या था कॉंसे राज़े में सतीते है हिमाचल प्रदेश के अंदर से खीग sibling के ऊपर लावी नदी encouragement क्यूब यसी कपिंगे है यहाँ देखसक्ते है जी कर विश्व रूप महा विश्णु प्रतिमा कौन से शहर में कौन से राज्जी के अंदर यह प्रस्तावीत है यह आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा यह प्रस्तावीत की गई है बैंगलूरू के अंदर ऑप्शन ए देखिए बैंगलूरा सही आंसर लेंगे हम इसके लिए अगले क्वेशन देखते है प्रोजेक्ट मौसम विच वोस लॉंच्ट इन जून 2019 इस अनिशेटिवों प्रोजेक्ट मौसम क्या है कि हमारे जो एचारडी मिनिस्टर है सव्कृतिक मंत्रा ले उसके द्वारा एक इनिशेटिव शुरू किया गया है इसके अंदर क्या है इनिशेटिव के अंदर कि भारत के जो भी कुल्चरल प्रोजेक्ट थे उनको रिस्टोर करना जो एंशें टाइम के थे जो एपिहासिक या पुराने समय में जो भी पुरानी चीजे थी जो सांस्क्रितिक चीजे थी उनको दुबारा से शुरू किया जाए तो इसके लिए प्रोजेक्ट शुरू किया गया है प्रोजेक्ट मौसम किसके दौरा मिनिस्ट्री ऑफ कुल्चर के दौरा ठीक है आपसे पुछा गया है क्रिकेट मैच के अंदर विकेट कीपर का हेलमेट मैदान में रखा हुआ हो बल्ले बाजी दौरा मारी गई गेंद हेलमेट से टक्रा जाती है इस घटना के बल्ले बाजी टीम को कितनी पैनल्टी रन दिये जाते हैं क्रिकेट लवर्स को इस क्रिशन का बिल्कु सही जवाब पता होगा बहुत सारे बच्चे देने वाले हैं इसका सही आंसर क्या आंसर होगा जल्दी से जवाब दीजी कितने पैनल्टी रन दिये जाते हैं दी आंसर आरे मेरे पास दी आंसर बिल्को सही जवाब है आंसर दी पार्च रन दिये जाते हैं Option D is the right answer अगला देखते हैं Which of following companies The description of rogue successions and their interpretation in term of gender time scale is called देखो क्या पूछा है कि वह पैगानिक विश्य क्या कहलाता है समणनेकालकरम के संधर में चाटान अनुकरमन के वर्नन ठता उसकी व्याखाऊ से है चलिया answer देखते है समझते हैं भी इसको सत्रविज्यान कहा जाता यह स्टर्यटि ग्याफी कहा जाता है इसको कैसे study करेंगे ऐसा एक अध्यन जिसके अंदर पत्थर की लेयर्स होती है उनको study की जाती है समझ में आगया पत्थर की लेयर्स को study करना क्या कहलाता है static f यह स्तर विज्ञान समझनाई बग भी हमारा सही आंसर होगा पैलेंटोलोजी क्या होता है fossil fuels या जिवाश्म की study आप जब करते हैं जिस विज्ञान में वो कहलाता है पैलेंटोलोजी मिनरल्स का आप बिलकुल आसानी से समझ सकते खनीज विज्ञान कहलाता है मिनरलोजी ठीक है आगे बढ़ते है भूग अनित होता है जियोडेसी ठीक है के गोविंद राज हैस बिन अनिमस्ली एलेक्टिट एस प्रेजिडेंट ऑफ विच फोलेंग और्गेनाईजेशन गोविंद राज को सर्व समयत्ती से पुल्य एक बार कौन से संगठन का अध्यक्ष चुना गया अगले कुशन है वैमेनार्ड लेक जो भारत की सबसे बड़ी जील है किस राजिया में स्थित है वैमेनार्ड लेक स्थित है केरल के अंदर आंसर क्या होगा 41 के लिए केरल का और यह है भारत की सबसे लोंगेस्ट लेक है सबसे लंबी आगर आप कह सकते है जील है भारत के जो कहां पर सीता है केरल के अंदर सीता है ठीक है ऑप्शन सी सही आंसर होगा डाटाबेस यूजड बाय माइक्रोसोफ विंडोस पो स्टोरिंग कॉंफिग्रेटिंग इंफोर्मेशन इस नोन एस कॉंफिग्रेशन सुचना को संग्रहित करने के लिए माइक्रोसोफ विंडोस द्वारा इस्तमाल किया जाने वाला डेटाबेस क्या कहलाता है क्या होता है लुकर्ड कैहलाता है क्याल कैसि कॉश्यक कल हमने किया थैदी कैस की क्या होता है कि आप की दितनी इंच मेमरी ककल कotes करो अब जो भिछ सच करते ओं क्यं avoir лиग ऑज इंच 돌아ो जाती थे जब माहता ही डिश्चम में का मेमरी कर के स्टोर होती डिस्टर आप समझ सकते हैं कि पंजी कारेला पंजी कारेला से केसे आप इससे रिलेट कर लीजिए तो अप्शें हमारा सही जवाब होगा रेजिस्टर इन वीच यह कंवेंचिन ओव बडा गाउन टेक प्लेस वडागाउं के संदी किस वर्ष में हुई थी आप स उसलिक पुछा रहा है सही आंसर क्या होगा वडा गाउं में कौन से संदी हुई थी एक कौन से वर्ष में वडा गाउं के संदी हुई थी आपको बताना है यह संदी हुए थी 1779 के अंडर चिके मलाथा बिटिश के बीचिए नंग्रेजों और मराथा के बीच में युद अंग्रेजियों को हरा दिया था और तब वहां पे संदी होती है कन्वेंशन उफ वड़ा गाव वड़ा गाव कहां पे पुना के पास में है पुना से 30 किलोमेटर के दूरी पे है वड़ा गाव तो option A हमारा सही आंसर इस question का In 2019, introduce a clause as per which if one is applying for a visa to that country One needs to furnish a social media track record of past 5 years काफी interesting question है कौन सा देश नहीं है शर्त रखी है उसके अनुसादि यादी कोई वैक्ति उस देश का visa चाहता है तो उस वैक्ति को पिसले 5 साल पे social media का track record प्रस्तूत करना होगा तिक है यह काफी अच्छी एक interesting शर्त रखी condition रखी गई है यह रखी गई है अमेरिका के द्वारा option भी हमारा सही जवाब होगा USA will be the right answer In May 2019, who was appointed as the Deputy Executive Director of United Nations Entity for Gender Equality and Empowerment for Women for Resource Management, Sustainability and Partnership मैं 2019 के अंदर किसको संसादन पबंधन सत्ता और साजेदारी के लिए link समानता वा महलाश शक्ति करन के लिए काम करने वाली स्रियुक्त रास्तर के संसा का उप कारे कारी निदेशक मियुक्त हिया गया है किसको निदेशक किया रहे है यह आपको बताना है इसका सही आंसर होगा अनिता भातिया को निदेशक किया गया है United Nation का Headquarter अभी मैं बता चुकी है New York के अंदर है Secretary General की बात करे तो Secretary General है Antenio Guterres Antenio Guterres दोनों ही चीज़े इसके बारे में याद अख लीचे आप In the context of IT services, what is the full form of BCP? BCP की full form पुछी है कि अगर हम IT service के IT सेवाओ के संदर में देखें तो BCP क्या होता है? BCP होता है Business Continuity Plan मानने जिए आपके business में कोई emergency आ गए ठीक है? आपका बहुत जादा loss हो रहा है business में या emergency की situation हो गई है उसके वक्त एक plan निकाला जाता है company के लिए ताकि company को जो loss से घाटे से निकाला जा सके और company को बचाया जा सके emergency से वो plan कहलाता है business continuity plan ताकि business को अच्छे सुचारू डंग से चलाया जा सके ठीक है, तो option A हमारा सही answer है Who is the managing director and editor in chief of Republic TV? Republic TV के प्रबंध निजेशगोर प्रधान सरा संपातर का नाम आप से पुछा गया है 2017 के अंदर इन्होंने टीवी स्टार्ट किया था, Republic TV और जिनके द्वारा स्टार्ट किया गया है उनका नाम है अधनब गोस्वामी Option D जो है, वो हमारा सही जवाब है Which of the following sports is played in a velodrome? निम्मन लिखित में से कौन सा खेल एक velodrome में खेला जाता है वेलodrome होता है, आपने देखा होगा, पहले आंसर देख लेते हैं इसका cycling जो है हमारा सही आंसर है cycling track आपने कभी देखा होगा, इस तरी की से cycling track होता है तो ये पूरा जो track होता है, ये पूरा structure जो होता है, इसे कहा जाता है velodrome सैगलिंग ट्रैक जो होता है वो पूरा स्ट्रक्चर कहलाता है वैलो ड्रम Option A जो है वो हमारा सही जवाब है Who is the author of the book Cricket World Cup the Indian Challenge पुस्तक Cricket World Cup the Indian Challenge के लेखक कौन है लेखक का नाम आपसे पुछा गया है इस पुस्तक के लेखक कौन है आशी श्राय Option C हमारा सही जवाब है यह क्या है कि history of tournament पर related है क्रिकेट World Cup कैसे शुरू हुआ और पूरी इतिहास क्या रहा है क्रिकेट World Cup का उसके उपर यह बुक है और किसके द्वारा लिखी गई है आशी श्रे के द्वारा यह बुक लिखी गई है अगला क्यूशन है पेरालंबिक में रजत पदक विजेता गिरिश गोडा को दूसरी बार किस राज्य का लोग सबाव चुनाव दूथ इस लोग सबाव election ambassador चुना गया है उनको second time second time कों से राज्य का चुना गया है करनाटका का Option C हम इस question के लिए हमारा सही जवाब लेंगे ठीक है ओमन ऑथर जोका अलहरती बॉन दे 2019 मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज पोर वीच ओफ दी फॉलिंग नोवल्स आपसे क्या पुछा गया है कि अभी हाल ही में मैं बुकर इंटरनेशनल प्राइज दिया गया है ओमन की एक ओथर है जिनका नाम है जोका अलहरती उनकी कौन से नोवल के लिए उनको ये प्राइस दिया गए उस नोवल का नाम आपसे पूछा गया है ठीक है ओमन की रहने वाली है और इनका नाम है जोका अलहरती और इन्हों में जो नोवल लिखी है उसका नाम है सेलेस्टियल बोडी तो ओप्शन एजो है हमारा सही जवाब है मैं वुकर इंटरनेशनल प्राइज अबोड क्या होता है कि लिटररी अवोड होता है काइंड ओफ और यह क्या होता है कि फुल लेंध नोवल जो की इंग्लिश में लिखी गई है सिफ इंग्लिश लैंगविज से पूछा गया है इंडेक्स रिलीज किया जाता है UNDP के द्वारा युनाइटिट नेशन डेवलप्मेंट प्रोग्राम यूएंडीप एक संस्ता है उसके द्वारा इसको निकाला जाता है इसके अंदर भारत की रैंग रही है क्या सही आंसर होगा 130 कितनी कंट्रीज में से निकाली है 189 और 189 में से भारत के रैंकिंग क्या रही है 130 तो ऑप्शन भी हमारा सही आंसर है और निमनमें से किस ने कंप्यूटर भाषा कोबोल का अविशकार किया है आपसे पूछा गया है यह तरीके की प्रोग्रामींग लैंग्वेज को यूज के अजाता है इस language को किसके द्वारा अविशकार किया गया था उनका नाम आपसे पूछा है इसका सही आंसर होगा ग्रेस मूरे होपर ऑप्शन एक ग्रेस मूरे होपर के द्वारा को बॉल जो लैंग्रेज है इसका अविश्कार किया गया तो यह क्या है इक प्रोग्रामिंग लैंग्रेज है कंप्यूटर के आगे देखिए एकॉडिंग तो सैंसस 2011 विच स्टेट हैस्ट दैंसिटी ऑफ पॉपुलेशन दोहजार ग्यारा का जोग जन गर्ना हुई थी उसके अनुसार बताना है भारत के कौन से राज्य में संख्या घंट्वे सरवादिक है एक चीज यहां पर इध्यान दो कि यहां पर यह नहीं पू होगा सबसे जञदा डैंसिटी दीघी रही है और बिहार के बाद जो राज्या है वहां वेस्ट वैंगोल बेक 무द के बाद आता है के रह ठीक है अगर आप तीनों भीआदरraft ना पर यह जैंड़ को सकते हैं बिषयक को सही जवाब है बोल के बाद आता है केरल ठीक है अगर आपको तीनों भी अगरा प्यादना रख पा रहे हैं तो आप भीहार इसके लिए यार रख सकते हैं विहार इसका सही जवाब है यह तो थी हाइस देंसिटी ठीक है और सबसे लोवेस्ट पूछी जाए तो सबसे कम डेंसिटी है अदना ठीक है यह सिर्फ पूपुलेशन है और यह हम से पूचा है पॉपुलेशन ऍसिटी तो दोनों ही चीसों में कंफ्यूज ना होके अच्छेजे इसको याद करके जाएंगे तो कभी कंप्यूज mor नहीं होगा ठीक है और हाइस देंसिटी की बिहार की कितनी है? 10106 स्क्वायर पर स्क्वायर किलोमीटर मतलब आप हरे किलोमीटर पर वहां पर कितनी जनसंख्या देखेंगे 1106 लोग वहां पर स्क्वेर किलोमीटर ठीक है यह चीज़ आपको याद दखनी है इसको कब शुरू किया उनी सो पचास के अंदर इसको शुरू किया गया थिक है पहले भारतिय का नाम पूछे जिनको परमवीर चक्र मिला उनका नाम आपको याद दखना है उनका नाम है मेजर सोमनाथ शर्मा मेजर सोमनाथ शर्मा यह चीज़ इंपोर्टेंट है इसको आपको याद दखना है आगे देखिए इंडिया लिफ्टिट साउथ एशियन फुटबोल फेडरेशन विमन्स चैंपियन्स्टिप फोर हाव मेरे टाइम्स इन रो इन मार्च टुथाउजन नाइंटीन मार्च 2019 में लगातार कौन से बार दक्षिन एशियाई फुटबोल महासंग महिला प्रतियोगीता का विजय बना आपसे यह पुछा गया है इसका सही आंसर होगा पांच बार विजयता बना है तो ऑप्शन वी पांच बार आपको याद दखना है विजयता बना है ऑप्शन कोशने जो आपको लड़की। ले लेतें वेशबूशा पहन लेतें लड़कियों कोफेर दाफ़ूर्म करतें ठीक है यह ऑपशन वी जो है वो हमारा सही जवाब इसके दौरब की जाती है बॉइस की द्वारा परफूर्म की जातें लड़कियों के नौके कप्ड़े पहन क आगे देखिए कोलेरू लेक विचिज वन ओप दी लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक इन इंडिया इस लोकेटिड इन विच स्टेट कोलेरू जील जो भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी जीलों में से एक है वह भारत के कोंसे राज्य में स्थित है यह आपको बताना है क लेक कहां पर इस्थित है इसका सही आंसर क्या होगा कि मीठे पानी की विए बड़ी जील है भारत की और यह स्थित है आंद्रप्रदेश के अंडर ऑप्शन भी हमारा सही जवाब होगा आंद्रप्रदेश के अंदर लोकेटिड है देखिए जम्मू कश्मीर के जील देख एक्वाब जाती हैं डल जील आप सबीको पता होगा डल लेक और वूलर लेक यह जम्मू कश्मीर की जील है इनके बारे में था आप नाम याद करेंगे लेकिन एक फेमस लेक है जिसके बारे में अग्जाम में आता है वह साम्मर लेक जो है वह कहां की कहां के लिए राजस् पूमडीज के लिए कोईशन एक्जाम में आया हुआ है तो इनको उप्शन्स को भी आप याद रखेंगे सेकिंड जनरेशन कंप्यूटर कैन बी करेक्टराइजड लार्जली बाइदेर यूज ओप दूजरी पीडी के कंप्यूटर का वर्नन काफी हतका क्या जा सकता है तो कि आपको पता है जब इसकोवर किया गया था ठीक है उसके बाद वश्लीरेशन 533 4 तरीकिसे जनरेशन आई थी हर एक जनरेशन में जैसे कंप्यूटर का उस टाइम पर इंवेंशन हो रहा था तो साइंटिस्ट क्या कर रहे थे कि हम पहले वैक्यूम टूब्स लगा के देखते हैं ट्रांसिस्टर लगा के देखते कि कंप्यूटर कैसे काम करेगा ठीक है यह जो आप चार ओप्शन देख जाएं कंप्यूटर के पार्ट है नहीं से टीमों चल रहा थे उसके आप यह चीजह आपशन लेशन को हटा कि वहां पर three favorite transistor यह हमारा ओप्षिंड सभी हमारा सभी जवाब है एक्जामपल अगर पूछा जाए कि इक्जामपल क्या दोगे सकीड जरी जराइसिन के कॉम्प्यूटर्स के IBM दोगी और Honeywell यह को इसको क्वेशन के जैसे को पानी में तेयरने के लिए कौन सा बल सहायता करता है जब यह पर देने में आगे की तरफ बढ़ेगा तो पानी की उपर एक फोर्स लगेगा ना तो वह जो पानी उसने डिस्प्लेस किया है और जो फोर्स लगाई है तेराक ने वह दोनों एक दुसरे के इक्वल होती है तभी तो आगे की तरफ मुव करेगा और वह पॉर्स कहलाती है वह एंट फॉर्स कहां का राजकिया पक्षी का की है ग्रेड हॉन बिल कहां कया दखेंगे और फिसकित UK आप से पुछा गया है है और नामरीख की उपर किया घैड कोजेक्ट कि अंसर डेंगे हम गुदावरी नदी की ऊपर इसका निर्मान किया गया है तो ऑप्शन ही हमारा सही आंसर है और कौन से 2004 के अंदर इसको शुरू किया गया था आंधर प्रदेश के अंदर ये परियोजना मतलब चल रही है ठीक है तो ऑप्शन सी हमारा सही जवाब होगा अगर यह कुशन आप से इस तरीके से पूछा जाता कि पोला वर्म होकी कब डिया जाता है कि में जो होती है थे के दिया जाता है डोचे Summa में और मालेशिया के अंदर यह सब्सक्राइब पर देब एगर तो लड़ा गया हो व किसके बीच में था इंडिया भारत जो है इसमें हाड गया था रहा तो और विजेता कौन रहा था साउथ कोरिया तो ओप्शन यह हमारा सही आंसर है और यह इवेंट हुआ कहां पे था अगर इवेंट पूछ लिया जाए तो मलेशया के अंदर यह इवेंट हुआ था थर्ड सायाजी रतन अवोर्ड इन नवंबर 2018 विच हैस बिन इस्टैबलिश्ट इन मैमरी ओप अस्ट वाइल बरोदा रूलर सायाजी राव गायकवर्ड थ्री नवंबर दो हजार अठारा में निम्ली में से किसे सयाजी रतन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है जिसकी स्थ अपना भूत पूर्व शाषक सयाजी राव गायकवर्ड थ्री की स्मृति में की गई थी तो इस पुरस्कार से अवा नवाजा गया है अमिताब बच्चन को ठीक है तो ऑप्शन सी यादक ना अमिताब बच्चन से नवाजा गया है सयाजी रतन अवोर्ड दिया गया है उन अशिकरिए चिकन की कड़ाई आप में सुना होगा कहा कि फेमस Peng जगैंल लगम की बहुत सेम से चिकन करई कड़ाई अन्सटार होगा हमारा अगर यूंप फेमसे और च़िकन कॉर्शन में होता तो यूपी हमारा सही जवाब नवाजव ऑप्शन में है तो लगनव इस्ट right answer अगला देखिए as of May 2019 which player has scored the most international runs in the world in all three formats that is test match ODI and T20 of cricket combined माई 2019 के अनुसार किस खिलाडे ने सभी क्रिकेट के तीनों प्रारूप के तीनों प्रारूप दिये गए है सभी ज्यूंक तर रूप से सबसे ज्यादा अंतरास्त्रे रन बनाएं गए हैं यह क्वेश्चन स्पेशली क्रिकेट लवर्स के लिए आई तिंग इसको इसको जवाब पता होगा और बिल्कुछ सही जवाब पता होगा आंसर क्या होगा इसके लिए हमारा सही जवाब सी आंस के दूसरी कारेकाल के लिए रास्टरपती किसे चुना गया है यह बहुत ही फेमस परस्नालेटी है काफी न्यूज में रहते हैं इनका नाम है जोको विडोडो दूसरी बार उन्हें प्रेजिडेंट के लिए चुना गया है इंडोनेशा की राजधानी क्या है जकारता क्रीज अंडरस्टेंडिंग एंड अवेरनेस ऑफ बायो डाइवरसिटी इश्यूस वाइदा युनाइटिड नेशन किस दिन को सियुक्तर रास्ट्रे द्वारा जय विविद्वता के मुद्व पर समझ जो जागुता में प्रधि करने के लिए अंदर रास्ट्रे जय रास्ट्रे प्रशित क्या गया है व्याहिद नेशन के द्वारा युनाइटिड नेशन का हेड़कॉर्टर कहां पर है नियू-ई-उ-उ-York के अंदर है और जन्नल सेक्रेटरी कोन है जन्रसेकरेटरी की बात करें तो उन्हाइटिड नेशन की कोन है एंटेयों गुतेरिस यह चीज़ आपको यादक नहीं है 22 मई को क्या होगा इंटरनेशनल डे फोर बायलोजिकल डाइवर्सिटी ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला क्रेशन देखते हैं सबसे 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 साउट में है यह नाम आपको यहां पर यार दखना ही पड़ेगा ठीक है टीक है प्ड़ेर जोह है वो सबसे बड़ी नदी है लोंगे सीनय है केडि की ठीक है और यह कहां-कहां से प्लो करती है केरल से भी फ्लो करती है और यह सब कर्लारे है और इसके उपर नाम है इद्दू कीडीकल इद्दू की डैम ये भी काफी करंट अफेर्स में रहता है निउस में रहता है तो ये भी एक्जाम में आने के समभावना काफी रहती है इंकी अगला देखी फर्स्ट हेल्थ मिनिस्टर ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया सवतंत्र भारत की पहली हेल्थ मिनिस्टर पूछी स्वास्ते मंत्री कौन थे कौन थी इसका सही आंसर क्या होगा पहले तूम जहीं बता दो कि अभी हमारे जो 17th लोग सब्वाद नई सरकार बनी है उसके अंदर हेल्थ मिनिस्टर पॉन है इतने इसकोशन का आंसर जल्दे से कमेंट कर दीजिए इसका सही आंसर है राज गु आपका है according to Indian Bureau of Mines which of the following state has the largest reserve of silver in India in 2018 भारत के अनुसार भारत में निम्नमेशिक किस राज्य में 2018 में चांदी का सबसे बड़ा बंधार है 2018 के according गुजरात के अंदर चांदी का सबसे बड़ा बंधार है तो option C हमारा सही जवाब होगा इस question हमारा सही जवाब होगा राजस्तान में सबसे बड़ा सबसे ज्यादा सिल्वर माइन्स देखी गई है 2018 के नुसार और सबसे बड़ा भंडार मिलना है राजस्तान में तो option B हमारा सही जवाब होगा अगला देखिए इंडिया सोरव कोठारी इन फाइनल टो विंदा 2019 पैसिफिक इंटरनेशनल बिलियर्ट चैंप्योंशिप इसमें पूछा यह आप से गया है कि फाइनल में भारत के सोरव कोठारी को पराजित करके कौन विजेता बने है किसके अंदर पैसिफिक पैसिफिक इंटरनेशनल बिलियर्ट चैंप्योंशिप के अंदर तो इसका सही आंसर क्या होगा हमारा किसको पराजित करके विजेता बने हैं वो है पीटर गिल्क्रिस्ट पीटर गिल्क्रिस्ट ने हराया है सोरव कोठारी को भारत से संबंद रखते हैं और वो विजेता पैसिफिक इंटरनेशनल बिलियर्ट चैंप्योंशिप के तो ऑप्षिन भी हमारा सही जवाब है यहां पर 15th Finance Commission 15th Finance Commission के चेर्मैन आपसे पुछे गए है चेर्मैन कौन है Finance Commission का गठन हुआ था 1901 के अंदर ठीक है 192 में Finance Commission का गठन हुआ और अभी इसके 15th चेस्टार्मैन की अगर हम बात करें तो वह नंत के शौर सिंग यह आप निक्नेम ले सकते हैं नंक ने सिंग तो ऑप्शन सी हमारा सही जवाब होगा 23 के लिए क्या आंसर होगा 22 नमबंबर 1951 को स्थापना हुई थी 15 फाइनेंस कमिशन के डेट इतनी इंपोर्टेंट नहीं है आपको यार दखना है शक्तिकान दास हमारे अर्वियाई के अभी सर्विंग गवर्नर कोन है हमारे शक्तिकान दास ठीक है अगला देखिए विचोप्ती फॉलएंग बुक्स वॉस नॉर्ट इंडिन पोएट एंड ड्रामाटिस्ट महा कवी कालेदास निम्न मेंसे कौन सी पुस्तक महान भारतिय महा कवी कालेदास के द्वारा नहीं लिखी गई है कालेदास ने वैसे बहुत सारी पुस्तके लिखी गई है शकुंद्रा लिखी है रित्तु सहार लिखी है मालवी का अगनी मित्र लिखी है लेकिन मालती माधव जो है वो उनके द्वारा नहीं लिखी गई है उनके द्वा कभी कालिदास के द्वारा लिखी रही है हूं अमंग दी फोलेइंग वाज दी फॉर्स इंडियन क्रिकेटर तो हीटर सैंचुरी इन वैरी फॉर्स सेशन ओफा टेस्ट मैच किसी टेस्ट मैच के पहले ही सत्र में शतक लगाने वाले भारत का पहला क्रिकेटर निम्न में से क्या होगा शिखर धवन ऑप्शन एजो है वह सक्षिन का हमारा सही जवाब होगा शिखर धवन पहले सत्र में शतक लगाने वाले पहले क्रिकेटर बने हैं तो ऑप्शन एजो हैं हमारा स्कूशन का सही आंसर होगा अगला देखते हैं इन में 2019 वीच ओप दी फॉलोइंग वर बैंड वाइद गर्वर्मेंट ऑफ इंडिया भारत की सरकार ने चार उप्शन में साथ को और्गिनाइजेशन दिया है एक चूज करना है जिसको सरकार ने रोक लगा दिया गया है इसका आंसर है जमात उल्मुजाहिदीन बंग्रादेश यह एक और्गिनाइजेशन है इसको सरकार ने बंद कर दिया गया है ठीक है तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा हूँ अमंग दी पॉलिंग पायोनियर बाइनरी लॉजिक एंड अरित्मेटिक इन कंप्यूटर्स प्रोग्रामिंग कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में बाइनरी तर्क और अंक गनीत के अगर्डूर्स कौन थे हैं आपसे बॉछ गया है बाइनरी लेंग्विंज आपने देखा होगा इनको कहा जाता है binary language by का मतलब होता है two zero one binary language ठीक आपसे पुछा गया है कि अग्रेदूत कौन थे अग्रेदूत का नाम आपसे पूछा है तो इसका सही जवाब क्या होगा 27 के लिए हमारा एक नाम आपको यादक नहीं हमें लैसली लैंपोर्ट लैसली लैंपोर्ट कहा जाता है binary logic and arithmetic का अग्रेदूत तो option भी हमारा सही आंसर होगा अगला देखिए इन में 2019 who among the following became the only mountaineer in the world to hold the record for most summits on Mount Everest निम्न में से किसने Mount Everest के शिखर पर सरवाधिक बार चड़ाई की है यह आप से पूछा गया और एक record उन्होंने बना दिया है उनका नाम क्या है उनका नाम है कामी रीटा शेर्पा option D जो है वो हमारा सही आंसर होगा कामी रीटा अर्गनाइजेशन मास मीडिया फॉर्म हेल्ड 23 से लेकर 26 में 2019 दूसरे संगाई सहीोग संगचन मास मीडिया मंच का आयोजन कहां किया गया है यह आप से पुछा गया है यहां किया गया किर्गिस्तान में किर्गिस्तान के बारे में इक इंपोर्टेंट चीज या रखनी है इसके कैपिटल है अस्ताना अस्ताना को नाम बदल के इन्होंने कर दिया है नूर सुल्तान बहुत बार एक्जाम में मैंने देखा अभी रिसेंटली जो एक्जाम सुने उसके अंदर आया हुआ है अस्ताना उसकी राज़ानी है अस्ताना का नाम बदल के कर दिया है नूर स आपसे पुछा गया है यह ऑटो बाइग्राफिक किन की है इस ही आंसर क्या होगा इसके लिए सचिन तैंदुलकर की ऑटो बाइग्राफिए सचिन तैंदुलकर यह आपको याद अखना है क्या है यह हमारा सही जवाब है क्या है क्या कहते है अपको क्या मिनी कहते हो माइक्रों कहते हैं सबसे पहला सूपर कंप्यूटर कौन सा था परम 800 भारत का सबसे पहला सूपर कंप्यूटर था जो बनाया था कौन से एयर में बनाए गया था कला रूप है जिसका अभ्यास कई परिवार नकाशिय परिवार के द्वारा किया आख दीघिया में उस राजय का नाम गया होगा स्क्रोल भारद ट्रिया वे सिख्रोल जो है वह कौन से राजय के अंदर स्थित है उसका नाम आपको बतारा है यह सिख्या त्य लांगाना राज रिपोर्ट वाई ये लेंड कोलंबिया युनिवर्सिटीज एलोंग विद वर्ड एकॉनमिक फॉर्म ये लोर कोलंबिया विश्व विद्याले तथा विश्व आर्थिक मंच की द्वी वार्शिक रिपोर्ट के अनुसार पर्यायवरन ये प्रदेशन सूज कांख 2018 में भारत प्रेशर कंट्री निकाला या भारत का स्थान इसके अंदर है 177 क्या रहा है 177 ठीक है और total kandis कितनी थी 180 रिपारत का स्थान है 177 और सबसे टौब मॉस्ट अगर पूछे जाए कि पहले नंबर पर कौन से रही है तो आंसर होगा आइसलेंड जो है वह पहले नंबर परहीं यह का अंदर आगला देखिए बेड़ीध है एसा यूनिट होती है पाइस कल ऑप्षयन के होगा बी-पास्कल होती है फैस सरस्टाय इम प्राइश वं टिनिट वॉल्ट होती है वॉल्टेज की ठीक है और एंपीर होती है करन्ट की यह आई थिंग आप सभी को पढ़ा होगा क्योंकि स्कूल में बहुत अच्छे से हमें याद करवाते थे यह ऐसा यूनिट्स तो पास्कल जो है वह हमारे कुशन का सही आंसर है ठीक है अगले कुशन में विच फॉर्मल जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया वाज अपॉंटिट एज चेर पर्सन ओफ नूज बोड कास्टिंग स्टेंडर्ट अथोरिटी इन में 2019 की आप से पुछा गया कि समाचार प्रसारन मानक प्राधिकरन का अध्यक्स की से नियुक्त किया गया है यह सरोच न्यायले के पूर्य न्यायधिश भी रहे हैं और इनका नाम है एके सिक्री ऑप्शन एसी एके सिक्री की सही जवाब होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं वो अमंग दी फॉलेंग वोज एलेकिड एंड स्वाण इन एज एज एस प्रेजिजेंट अफ यूप्रेइन इन एप्रेल में 2019 देखिए अपॉइंट्मेंट्स का टॉपिक जो है ना वो काफी इंपॉर्टेंट्स के एक दू कुश्टिंस जरूर आते हैं कि किसको अपॉ इंपॉर्टेंट है तो यूप्रेइन के सिक्स प्रेजिडेंट आप से पुछ रहे हैं कि कि इनको बनाया गया उनका नाम है वॉल्दो दिमीर जैलेंस की ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा इस क्वेशन के लिए यूक्रेइन की कैपिटल क्लेव क्लेव कैपिटल है यूक् इनका समवन्ध भारत के कौन से राज्य सरी आपको इस क्वेशन में बताना है इनका समवन्ध है करनाटक से सूफी संथ है करनाटक राज्य के ओप्शन सी हमारा इसको एस और ऑप्शन एस दाराइट आंसर इनॉग्रल सेशन और सुप्रीम कोर्ट अफ इंडिया तुक प्ल में हुआ था लेकिन डेट आपको पता होने चीर डेट क्या थी 28 जनवरी 1950 को हुआ था 28 जैन 1950 की कुष्चन आपको यादखने काफी इंपोर्टेंट है कि हमारी चीफ जस्टिस ओप इंडिया को और रंजन गगोई यह चीज आपको यादखनी है देखिए इंपोर्टेंट करेंट अफेर न्यूस बता देते हूं सुप्रीम कोर्ट के अंदर पहले नंवर ऑफ जजिस से 31 मतलब 30 जज होते हैं और एक चीफ जस्टिस ओफ इंडिया होता है ठीक है टोटल मिला की 31 लेकिन अभी इसको बढ़ा के कर दिया गया 33 यह बहुत ही काफी इंपोर्टेंट न पुछ तक smile is beautiful की रचना की है यह कोईशन बहुत बार रिपीट हुआ इवन मैंने भी इसको काफी बार पढ़ाया है इसका आंजर है यह शुमाकर यह चीज़ आपको याद रखने यह शुमाकर जो है उनके द्वारा यह बहुत ही फेमस बुक है स्मॉल इस ब्यूटिपल इ आसा ने पूरे विश्व का सबसे light test सबसे light weight satellite उसका इतना light था कि उसका weight है 1.26 kg इतना light weight बनाया लॉंच किया जिसका नाम है कलाम सेट ठीक है तो आप से पुछा गया है कि तमिल नाडु के एक इंसान का नाम आप परसन का नाम यहां पर बताना है एवं उसकी तीन के द्व विश्व के सबसे छोटे और सबसे हलके उपगरे कलाम सेट का परक्षेप्शन किया यह आप से उनका नाम पूछा गया तमिल नाडु से हैं उनका नाम क्या है रिफत थारुक ऑप्शन बी रिफत शारुक ऑप्शन भी हमारा इस question का सही जवाब है option बी इस पाइट आइट अगले question में बढ़ते हैं अगले question है चिपको movement is associated with 1973 के अंदर क्या हुआ कुछ लोगों ने उत्राखंट के अंदर उनी सो तीहतर में उत्राखंट के अंदर एक अंदोलन चला जिसका नाम चिपको आंदोलन वहां पेड़ों क्या हो रहा था कि जंगलों को साफ किया जा रहा लोगों ने इसका विरोध किया लोगों ने क्या किया हर एक पेड़ पी एक इंसाने जाके चिपक गए पेड़ को पकड़ लिया और कटने से बचाया जा सके यह अंदोलन कहला जिपको movement यह कब शुरू हुआ था उनीस तो तीहतर के अंदर हो इसके लीडर कौन थे लीडर क 2019 में मुंबई मैराथन किसके द्वारा जीती गए उनका नाम है कोस्मोस लागट ओप्शन सी हमारा सही आंसर है कोस्मोस लागट इस दा राइट अंसर ठीक है अगले बढ़ते हैं अगले क्रिंटिंग प्रेस ऑफ इंडिया इस नोट लोकेटिट इन भारत का करंसी मुद्र नासिक के अंदर नासिक आप सभी को पता है कहां पर है महरास्टा के अंदर ठीक है दूसरी है सालबोनी सालबोनी कहां पर है वेस्ट वेंगोल में है थार्ड वन है मैसूर में ठीक है मैसूर में फोर्थ वन है देवास के अंदर देवास कहां पर है MP के अंदर है तो इन चा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनने को जा रहा है और यह कहां पर बनने जा रहा है गुजरात राज्ये के अंदर ठीक है अब यह जो क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है यह पूरे विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहां फोले को बने गैनिना एंदर अपार्ट S.अँड़े संसकर्न के अलावा नई दिल्ली म्या इशाय खेऊẫnड के कौन से नंबर के संस्क्रण की भी मैजवानी की या आपसे पुछा गया है इसका आंसर होगा नाइन्थ संस्क्रण अगला देखिए विच ओफ दी फोलंग गेम इस देवधर ट्रोफी एसोशीयेटिड देवधर ट्रोफी के बारे में आपने काफी सुना होगा तो उसका संबंद कौन से खेल से आपसे पूछा गया है उसका संबंद क्रिकेट से क्रिकेट लवर्स हमारी कंट्री से बहुत जा सकती है वैसे तो बहुत सारी ट्रोफी से तो पर एक्जाम कोईंट ओफ उसे जो इंपोर्डेंट करते हैं एक गडाशी के नाइड़ ट्रॉफी है वह भी क्रिकेट में दी जाती है ठीक है रंजी ट्रॉफी रंजी ट्रॉफी इस दिलिप ट्रॉफी और उसके अलावा एक जाती है इनको मैं इनकोी प्याद रखें इन में से कोई भी का आप को देकि पूछ सकते हैं एक पुस्त का नाम दिया गया है इसके रचना किसके द्वारा की गई है आपको ये बताना है कि परधान मंद्री आवाउस योजना शुरू की है चीक है उसके अंदर कितनी वाशिक आए वाले वैस्क लोगों को हाउस लूं दिया जाए गई शॉरी वाश्रिक आयोन इंकंगर यहां पर योजना के लोगों का भी पैसों में घर प्रोवाइद किया सेके लगों लोगों की कंधा उप यह साम 6-18 लाग तो option भी हमारा सही जवाब हो जागा 6-18 लैक्स अगला कुशन देखते हैं विच इस दा सैवेंट लार्जेस्ट कंट्री इन वर्ल बाय लैंड एरिया भूच हेत्रेपल के अनुसार ठीक है सब्सें बड़ा देश कौन्सा है तो आनसार क्या होगा रस्या मैं आपको और ठेखते हूं डेंडा। उब यूएस ज्विट नियुएस के बाद है चाहिना चाहिना के बासा दाता है ब्राजिय स्ट्रेलिय और इंडिया नेभी यह आपको साथ देशों के नाम्याद दखने हैं एक्जाम में आपसे सेवन्थ पूछा गया आपसे थर्ड भी पूछा जा सकता है फोर्थ भी तो आपको साथ तो एटलिस्ट यहां पर याद होने ही चाहिए इनको आप याद कर लेजिए इंडिया होड्स विच पोजिशन इ हमारा सही आंसर होगा इजर सपोर्ट स्कीम ऑफ ओडिशा हूज प्राइम्री टार्गेट आ स्मॉल फार्मर्स कल्टिवेटर्स एंड लेंड लेस्ट अग्रिकुल्चुरल लेबरर्स ओडिशा की एक सहायता योजना है जिसका प्राथ्मिक लक्षे क्या है कि छोटे किसान क्येती हर और क्योंमेहिनक लेंच स्कीम का नाम है कालिया स्कीम आप कह स्कते हैं ठीक कालिया स्कीम एक लाँच कि ell Quand on के से विद्वेंग संग्री नही colocar की किसान है इसके अंदब्र किसान अनकी विद्वा grants很好 इक सहायता योजना को लागू किया गया है औरिशा सरकार कmbol हम आपाई सबислडर में सब्सक्राइब और फिसे को सथी से नहीं नच दुम हम में सब्सक्राइब 473 नहीं इसgestal कंते हो उडि में और फिस नहीं कenario's an जी में सब्सक्राइब ऑगर्म अचमु कं निश्च गई होगरे Kंविल के लिए पाचप सब्सक्राइब क्या है तो इस सारी स्केम, चारो स्केम जो हैं उडिसा सरकार की हैं तो इनको सारी चारो का नाम आपको याद दखना है क्योंकि एक्जाम में कोई भी आपसे इनके बारे में पूछा जा सकता है अगला देखो, इन कन्या कुमारी was awarded the International Gandhi Peace Prize for its contribution to rural development, education and development of natural resources Question is, कि कन्या कुमारी में ग्रामीर विकास, शिक्षा और प्रात्मिक्स और साधनों की विकास में योग्दान के लिए अंतररास्ट्रे गांधी पुरसकार से सम्मानित किया गया है कोल से केंद्र को सम्मानित किया गया है, रूरल development और education के लिए ये आप से पुछा है इसका आंसर होगा, विवेकानन्द केंद्र, विवेकानन्द केंद्र कहां पे है, ये है कन्या कुमारी केंद्र, ठीक है और इसको सम्मानित किया गया है, आंसर के लेंगे, option A हमारा सही आंसर लेंगे Government of which state has decided to ban the production, sale and use of plastic product from 1st March एक मार्ट से जिस राज्य की सरकार ने बैन कर दिया है plastic को, वो है पॉंडेचेरी, option C हमारा सही आंसर है पॉंडेचेरी की सरकार ने एक मार्ट से plastic को ban कर दिया गया, उनका मुख्य लक्षय है कि हमारे राज्य को plastic free बनाया जाए इसके लिए इन्होंने ये बैन की है plastic, option C, सही आंसर है Is the first greenfield airport to be constructed in the north eastern region of India, भारत के पुर्वत्र छेत्र में बनाया जाने वाला पहला greenfield हवाई एड़ा कौन सा ही आप से पुछा गया है First greenfield airport की बात करें तो वो है कहां पे, क्या नाम है, pak yong, option B हमारे सही आंसर होगा और ये कहां पे बनाया जा रहा है, ये बनाया जा रहा है, सिक्किन के अंदर, कहां पे, सिक्किन के राज़ानी, गंटॉक के अंदर, ठीक है, अगला देखते है Which of the following is a dance form from करनाट का, करनाट का एक निर्ते कौन सा है, ये आप से पुछा है, करनाट का इंद में से एक famous निर्ते है, बयालाता, option D हमारा सही आंसर है, बयालाता एक dance और drama form है, ठीक है, कहां का famous है, ये करनाट का famous है, और options को देख रहेते हैं, लावा डान्स कहां का famous है, लक करनाट का इंद में से तर्मिल नाडू करनाट का इंचार और पांचो राज़ें पर यह जतने भी डान्स पॉर्म है, उनको अच्छे से याद कर लो, एक्जामने में से यहीं से आते हैं, तो लावा कहा का dance famous है, लक्षदीप का, ठीक है, कर्मा डान्स क्या है, ट्राइबल तो जो होती है, उनके द्वारा किया जाता है, ट्राइबल एरियास देको जहारखंड हुआ, छतिसगर हुआ, मध्यप्रदेश हुआ, यह सब ट्राइबल एरियास है, तो इनके अंदर यह dance है, करमा डान्स, एक करमा पूजा होती है, ट्राइबल पीपल्स की, तो उसकी क्रेशन के अंदर पूचा था बया लाता डांस, इस प्रिकार से यह किया जाता है, कि भारतियों को नेपाल में भुटान की यात्रा अगर करनी है, तो एक पर्टिकुलर एज ग्रूप के लोग सिर्फ अधार कार दिखा करके यात्रा कर सकते हैं, यह पौर्ण सी वर उमर का वो रखा है, minimum, maximum age कितनी रखे है, वो हम क्राइटेरिया देख लेते हैं, वो क्राइटेरिया है, 15, under 15 and 65 years, under 15 and over 65 years, 15 साल तक और 65 साल के बाद तक के जो लोग है, वो सिफ अपना अधार कार दिखा करके नेपाल और भुटान की यात्रा कर सकते हैं, तो ऑप्शन नहीं हमारा दूर दर्शन की रास्टे चैनल पर रो जाना एक घंटे का कार्यकरम है, जिसकी पहल दूर दर्शन प्रसार भारती तथा विज्यान एवं तो धोगी की विभाग के दुआरा की गई है, डिपार्टमेंट ओप साइंस ने एक प्रोग्राम स्टैट किया है, जिसका नाम है, आंसर क्या होगा इसके लिए जल्दी से जवाब दीजिए, डिडी साइंस डिडी साइंस जो है, वो डेली 5 पीम तो 6 पीम, मंडे टू सैटर्ड एक प्रोग्राम चला जाएगा, बच्चों के लिए सभी स्टूडेंट के लिए, ताकि साइंस को प्रमोट किया जा सके, और देख सकते हैं, और देख सकते हैं, और रिख कहां पे स्थी ढिए सिंदो में की ऐए उन्य वहार, का से ज़ए सिय के बारे में आपने सुना, जहां पे गौताम सब्सक्राइब करने वाली और कांग शुक की तरफ से माउंट आपको बताना है तो इसका सही आंसर क्या होगा हमारा संपोश या तो ऑप्शन बी जो है हम आंसर लेंगे इस दा राइट आंसर इस अन्ट ऑट्वानियजिशन अंडर ड़ाइट्मेंट ओफ साइन्स और प्रसार क्या करता है साइंस का प्रमोशन करता है साइं विग्यान का प्रचार प्रसाब करता है तो ऑप्शन और को प्रेटवान को परोचां किसी हुई तो परेटन मंतिराने ने इस स्कीम को निम्न में शामिल नहीं है यह एक लिस्ट है 13 circuits की जिसके अंदर दर्शन करवाया जाते सब्देश दर्शन होता है तो इस लिस्ट को आप एक बार देख लीजी गो थ्रू कर लीजी उसको आपको आइडिया लग जाएगा तो इसका सही आंसर होगा हमारा उस लिस्ट में जो शामिल नही सब्सक्राइब करने के लिए हर वर्ष रास्टे खेल पुरसकार प्रदान करती है इन पुरसकारों में से कौन सा शामिल नहीं आपको बताना है देखे अरजुन आवोर्ड दिया जाता है खेल के फिल्ड में जिके ध्यांचन दिया जाता है होकी से रिलेटिड है दोनाचार इंडिया वर्ड एक ऐसा वर्ड है जो खेलों की उपक्रस्पता के लिए भारत सरकार द्वारा नहीं दिया जाता है यह एक नैशनल अवर्ड होता है जो कि स्कूल के बच्चों को दिया जाता है स्पोर्ट्स के प्रोथ साहन बढ़ाने के लिए एज अंडर 17 और एज अंड किरल के अंडर एक वन्य जी अभ्यारने स्थीत है जो काफी फेमस और beहुत सारे एक्जांस में कुस्षण आता है तो इसक्यों को मैं आपको नो कर लीजी काफी इंपोर्टें कुछेंँ ए वरी वरी इंपोर्टें लिए इंपोर्टेंट क्रेंं आ आंब तो के अंडर एक और बाद यहां पर यह एक टाइगर रिजर्व भी है थीक है टाइगर्स के संख्या भी यहां पर बहुत सारे मात्रा में देखने मिलती है वाइल्ड एस सेंचुरी कहां पे है ये गुजरात राज्ये के अंदर है ठीक है और डच्छी कम नैशनल पार्क के कहां पे है ये जमू एंड कश्मीर के अंदर है अगला कुशन देखते हमारा संसद्रतन पुरसकार दिया गया है तो कौन सी समीती को यह पुरसकार दिया गया है उसका नाम आपको पता होना चीए उस समीती का नाम है इस समीती का नाम आप याद रखेंगे इसको क्या मिला है संसद्रतन पुरसकार इसको दिया गया है अगला कुशन देखिए इसको भी आप याद रखेंगे और उप्शन को हम एक बार डिस्कुस कर लेते हैं आपके साथ कुमिक हा का फेंद несколько का केरल के अंदर किया जाता है एक अगलं मारुनि मारुनि क्या है ये नेपाल की नेपाली लोग है उनके दुआरा की जाते हैं सबसे पुरानी वहां की डांस को मैं नेपाली एडिया कि ठीक है इसको आप यार दखेंगे मारूने इन रुपते हैं अगला देखिए अगला क्या है कि नब लगन सब्सक्राइब की बताना है इसका सभी आंशर एक अनुस्ठान होता है डिसके अंदर क्या है कि आपको पता है उडिसा अंसरका, उडिसार राज्य के अंदर, जगणनात भगवान को मानते हैं, जगननात बालबध्र ठीक है, और सुभध्र ठीक है, इनको सुदर्शन, इनको भगवान के रूप में पूज़ा जाता है, तो इनका क्या होता है कि इनके आइडल्स को, पुराने आइडल्स को नए के साथ जब रिप्लेस कर देते हैं तो वो एक कारेकरम एक अनुस्थान कहलाता है नव लक लेवर ठीक है और ये कौन से राज़े में हैं ओडिसा के अंदर तो आंसर क्या रहोगा जगनात पुलीस क्वेशन का हम सही जवाब ले लेंगे कि उडिसा से संबंदी यह देख नीजी से अंत्रिक्ष में डिकोर करके कितने दिन बिताये थे आप से पूछा है बहुत ही सिंपल सा आंसर आप सभी का इति मालूम होगा उन्होंने दिन बिताये एक सो पिचानमे दिन हमारा सही आंसर करके हम लेंगे आंसर क्या होगा हमारा 195 यह कहां से कौन से देश संबंद रख सबीहिती है common like a it's आप सभी को पता है नवरात्रों में खेला जाता है ठीक है और से राझे में गुजरत्रा राज्य में इस बहुष धुम धाम से मनाए जाता है वहां पे नवरात्री इस कांशर होगा option who be एक खेला जाता है और आपस सभी को पता है यह कहां का famous dance अगर आप से पुछ जाए एह झालिड प्रतिष्टित विज्यापन एजनसी के प्रमुख आपको बताना है जिन्होंने जो यह नाम आपको देख रहे है टेग लाइन्स जो है इनका शांदार विज्यापन तयार किया है यह आपको बताना है देखी जो आंसर होगा हमारा उनको क्या कहा जाता है फादर ओ इंडियन एड़र्टाइजिंग भारत में जो भी एड़र्टाइजिंग एजनसी है उनका जनक या उनका पिता कहा जाता है उनको उनका नाम है एलिक पदमासी ठीक है ऑप्शन डी एलिक पदमासी काफी फेमस न अगला देखिये, which cricketer made his test debut in Karachi at the age of 16, again this question is only for cricket lovers, I think, उनको यह question बहुत अच्छे से पता होगा, बहुत easy question है, 16 साल की उमर में Karachi में अपना test debut किसने किया था, सचे इंपने लुकरने किया था, तो option D हमारा सही answer, तो option D is the right answer, अगला देखिये, as per the Guinness world record, which of the following was the world richest temper in 2011, 2011 में Guinness विश्वी रिकोर्ड के अनुसा, दुनिया का सबसे अमीर मंदिर कौन सा है, और आपको जानकर हरानी होगी, यह भारत के अनरस्तित है, ठीक है, इस मंदिर का नाम आपको बताना है, इस मंदिर में चढ़ावा रिकोर्ड किय इस में आपको बता देते हूं, कितना चढ़ावा यहां पर रिकोर्ड, 26 बिलियन डॉलर यहां पर जो पैसे यहां पर मतलम मोजूद थे, इनकाउंट हुए थे तब 26 मिलियन डॉलर यहां पर पाये गए है, और इस प्यमस टैंपल का नाम है, क्या आंसर होगा जल्दी से आ अगला देखी है, आप टैंपल देख सकते हैं, काफी विशार टैंपल है, वो रोड दी बुग गुलामगीरी, उस तक गुलामगीरी की रचना किसके द्वारा की गई थी, आप से पुछा गया है, गुलाम का मतलब क्या होता है, स्लेवरी, गुलामी की उपर एक पुस्तक कि अमेरिका में जो गुलामों की हालत थी, उसके उपर ये पुस्तक लिखी गई थी, जोती बाफुले के द्वारा, option A हमारा सही आंसर होगा, क्या होगा, जोती बाफुले, अगला देख सकते हैं, इनमें से आपको बताना है कौन से फाउंडेशन को इंटरनेशन गांधी पीस एवोर्ड मिला है 2016, कब की बात हो रही है, 2016 की बात हो रही है, कौन से फिल्ड की अंदर, कि भारत में स्वच्चता के अंदर और हाथ से मेलाड होने की प्रथा से मुक्ती दिलाने की दिशामेन का योगडान रहा है, इसका सही आंसर क्या होगा, अक्षापात्रा फांडेशन, काफी famous फांडेशन है, और अक्षापात्रा फांडेशन की ही जो स्कीम है, वो है midday meal scheme इसी के द्वारे स्टार्ट की गई है ये भी question आता है कि midday meal scheme के बारे में भी आता है तो option C करके आप अक्ष्या पात्रा हमारा सही answer होगा इस जैन text containing the biographies of जैन तिरंथकार्स most notably पर्षवनात and महावीर एक जैन गरंथ है जिसमें जैन तिर्थकारो विशेश रूप से पार्शर नात्र महावीर के आत्मक अथाएं हैं यह आपको बताना है total कितने तिरंथकास होते हैं जैन धरम के अंदर यह आपको पता होना चाहिए total 24 होते हैं लास्ट वाले का नाम पूछे जाता है कि 24 कोन है तो उनका नाम है महावीर यह दो क्वेशन यार दख्वी एक्जाम में आयो है इसका आंसर देख लेते हैं इसका आंसर होगा आधी पुरान option sorry इसका आंसर होगा कल्प सूत्र ऑप्शन डी जो है इस कोशन के लिए हमारा सही आंसर होगा कल्प सूत्री तराइट आंसर अगला देखिए डांस इस परफॉर्म बाइशेफर्ट कम्यूनिटी ओव गोवा डूरिंग नवरात्री के दिनों के दोरान गोवे सैफर्ट समुदाय द्वारा इन्हें से एक दा इसके लिए ग 그럼 रांसुदा इसके लिए हमारा धन करना उपने के दोरा हैं दूरा है सब्सक्राइट के किला जाता है लाव नक देफसी और दांस होता है लावा में लगषदीप का डॉरा धे लाव ठीकह है और कॉलकली डांस है केरल, केरल के अन्डर ही थोड़े से इस डिपिकल जीम देखने को मिलते एक केरल कराठका की साइड में और फुगरी डांस की बात कर लेते हैं तो फुगरी डांस है महरास्ट्रा औ गोवा दोनों के अंदर परफॉर्म किया जाता है आप देख सकते हैं धंगर डांस की जो अभी हमने देखा नवरात्री के टाइम पेर पर्फॉर्म किया जाता है वस एवोड़ीड इंटरनेशनल गांधी पीस प्राइस 2016 फो इस वर्क तो आड्स प्रोवाइडिंग मीड़े मिल अभी थोड़ देर पहले डिसकर्स किया कि गांधी पीस प्राइस किसको मिला है अक्षा पात्रा को किसके लिए प्रोवाइडिंग मीड़े मिल टू चिल्टरन्स आंसर क्या हो जाएगा दुबारा से अक्षा पात्रा फांडेशन इस दा राइट आंसर फो इस क्वेशन ठीक ह अग्षा देखें क्या है कर्मा निम्न में से किस राज्य का यह मिलत्य रूप है कर्मा डांस होता है कर्मा पूजा क्या वस्तर पर किया जाता है एक पूजा होती है जिसका नाम होता है कर्मा पूजा यह किया जाता है ट्राइबल के दौरा ट्राइबल जातिया जो है और तो आंसर क्या होगा हमारा जारखन ठीक है आप देख सकते हैं पिक्चर की सहयता से अगले के बढ़ते हैं सक्षम पॉल्स अंडर दा एजिस ओग गौवर्मेंट ऑफ इंडिया कों से मंत्रा लेके अंदर सक्षम स्कीम जो है या आती है आपको बताना है यह कौन से मंत्रा ले के अंदर आती है कोन से मंत्राले या होगा आंसर बताये थोड़ा गैस करेओं क्या होगा इसका और इसकीम का मतलब है कि कंजरवेशन करना मत्रा इसकीत कीतुन मुक्षम करना सही क्या है सक्षम संट्रिया इंटर बनाए गए हैं महिलाओं ऑले यह आप उनको वन स्टॉप सेंटर कह सकते हैं, वो फुली स्पॉंसर्ड बाइ गवर्मेंट, सेंटरल गवर्मेंट, अगर विमन से रिलेटिड है तो क्या याद रहोगे, विमन एंड चाइल्ड डव्लप्मेंट मिनिस्ट्री, कि कह सिंपल सा है, इसको याद रिलेट कर लो, विमन से सखी सेंटर महिलाओ के लिए बनाये गये हैं, तांकि महिलाओ के परेशानी सुने जाए, कंप्लेंट सुनी जाए, तो रूरल आइरिया से ज Siggal Public movement महिलाओ में सुनी बिदें नीकर करा सकती है, इस वर्ष सब्धींटर भारत में अपना पहला ओलंपिक वद्ग जीता होगी के अंदर पहला सवन पदग जीता था ओलंपिक आंदर ठीक है अब इए की बात कर लेते कि कों से ईएर में जीता था 1948 इसमें 1948 के अंदर ही जीता था होकी के अंदर ठीक है एकसपैंशन प्रोजेक्ट औस नुमालीगर नुमालीगर रिफाइनरी इन्वालब सैटिंग अपक्र्यू डॉयल पाइप्लाइन वों है आपको बताना है पारणीप बारेन 6 जुछ हिऊघ्छा बिछए जवाब है के एक द्रश्य कलाप द्रश्णी आयोजीत होती है ठीक है तो भारत की सर्तुटता तक की कलाकरतिय का प्रदिशन किया गया है वहां पे कहां से कहां तक की कलाकरतिया जो है वहां पर आपको दिखाए जाती है कौन सी सेंचुरी से यह आप से पूछा गया है 11th century से लेके आप तक रौफ एक लोग मृत्या है जिसका संबंद कौन से राज्या से यह यह भी मैं आपको बता शिक्कियों आपको परवार इनका कोई भी टीचर आपको करवाता है इसका मतलब यह नहीं कि वहीं एक्जाम में आएंगे लेकिन आप चारो आप्शन को परेंगे तो एक क्वेशन के साथ आपके 5-4 questions आपके जो है soul हो जाते हैं यह भी बऺए हो एक क्वेशन के साथ आप 4 और मैंनिक ऑन्करेश संबग तक बैमारी माइनिंग रिलेटिद ऑपरेशन यूजिंग दाफंड बाइड एम एफस ठीक है जहां पर माइनिंग होती है तो उसमें उस एरिया में क्या होता है खनन संबंदी कारिये होते जहां पर लोगों को बहुत नुकसान होता है क्योंकि एक्स्ट्रेक्शन होता है गैस निकलती है सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें दाए क्या फिर्ट देगी यह तक नाम है बहुत ही आसान नाम है प्रधान मंत्री खनीज शेत्र कल्यान योजना वहां के लोगों के कल्यान के लिए योजना बनाए जाएगी उस योजना का नाम है प्रधान मंत्री खनीज शेत्र कल्यान योजना ऑप्शन दी सही आंसर है ठीक है जोहार्दान नहरो विश्व विध्याले कि गितांजली कतलाम और सोम्य प्रसाथ तथा एशिन एडवेंचर के मुहित अगरवाल एवं नेचर साइंस इनिशेटिव के रमन कुमार ने के 20 समंदो की जाच की जिसका प्रकाशन पत्री का करंट साइंस में किया गया JNU University जो है डेली के अंदर उसके कुछ स्टूडेंट्स इनके नाम दिये गए ठीक है इन्होंने एक करंट साइंस में इनके एक जनरल चपा है उस जनरल का नाम आपको बता रहा है कौन से टॉपिक के उपर इनकी पत्री का छपी है उस टॉपिक का नाम में पश्व के प्रकार वरेचर हार्वेस्ट ये जो फेस्टिवल लीया गए है कॉह इस राज़े के अंदर मनाय जाता है आपसे पुश यह कों से राज़े के अंदर मनाय जाता है ये एक भीuls में festival होता है एक सब्सक्रा जितना लंबा होता है October के महिने में mostly बनाये जाता है इसका answer होगा हमारा नागा लेंड नागा लेंड इस राइट आंसर या आप देख सकते हैं इसकी इमेज देख सकते हैं has become the youngest man in the world to have scale seven highest peak and volcanic summits across continent आप से व्यक्ति का नाम पूछा गया जिसने सभी महाद्यूकों में स्थित साथ सब्से उची चोटियों एवं ज्वाला मुखी शिख्रों की चढ़ाई करने करने वाले विश्यू के सब्से युवा वैक्ति बन गया है काफी एक बड़ी उपलब्दी है उनके लिए उनका सत्य रूप सिध्धान्त करने वाले से पहले व्यक्ति बन रहे हैं युवा वैक्ति ठीक है अगले कोशन देखते हैं पूने बेस्ट और पूना के अंदर एक संगठन है जिसने क्या किया है कि वाहनों में 15% म 15 मेधनोल मिश्रन का उप्यों करके अध्यन किया है जिसने और उन्हें 3000 किलोमेटर तक परिक्षन किया जाए ताकि वास्तविक दुनिया की स्थीतियों में उच्छन का मुल्यांकन किया जा सके वाहनों के प्रदिशन की जाच की जा सके उनका नाम आप से यहां पर पूछा है ऐसा कौन सा ओर्गनाइजेशन है जिसने यह तो चेक्ड़ पर्फोर्मेंस ओफ दा विकल्स विकल्स की जाच करने के लिए इस्टार्ट किया गया है तो पूने के अंदर एक और ऑगनाइजेशन है जिसका नाम है और्टोमेटिव रिसर्च एस्टेशन ऑप इंडिया ऑप्शन ए आपका सही जवाब होगा Nobel Prize is awarded in six categories each year आप सभी को पता है Nobel पुरस्कार हर बार हर साल मतलब छे श्रेणियों के अंदर दिया जाता है आपसे उन छे श्रेणियों का नाम आपको पता होना जिए सब्सक्राइड आफ इंप्रडेंट क्वेस्ट है talking अग्की गार्ष्टल में से एक रहिए कोन सी नहीं है ठैखए चे कीशेटिये के नाम आपको बता आधें ठैवे का सब्सक्राइड आए और स्षास्त्र एक किपीश के लिए श्लिक मैडिसेंके लिए जाता है कि अर्क पुरसकार दिया जाता है लेकिन mathematics में नहीं दिया जाता अप्शन आपका गलत होगा यह आई तिम सही होगा लेकिन इस यह एक ऐसा फिल्ड है जिसमें नोबल पुरसकार नहीं दिया जाता है तो हमारे क्वेशन का अंसर होगा option A is the right answer निर्टे रूप की उत्पत्ति एक आदिवासी निर्टे के रूप में उडिशा के जंगलों में 18 शताब्दी में हुई है ठीक है और 19 शताब्दी में इस का नाम क्या है इस तान्स का नाम आप से पूछा है इस डान्स का नाम में चाओर दांस आप्शन सी जो है वह हमारा सही जवाब होगा ट्राइबल एरियास में ज़्यादा तर यह किया जाता है ट्राइबल जो है उन्हें लोगों के द्वारा यह परफॉम्ट किया जाता है यह आप देखी पिक्चर देखिए औरिजन ओरफ पीशीम बाहें उरिजनओ नामट को किस के द्वारा लिखी गए इनको तरहा जाता है नाम आपने सुनांदागा उसका सिधांद सिधांद कि jnoo ने दिया है ऐ चार्स दाविने बहुत प्रेमस नाम है चार्ज रावे उनके द्वारा लिखी गई है ता ओरीजिन ओप स्पीशिस टिक है आपको उस अधिनियम का नाम बताना है जिसके अंत्रगत भारत ने सरकार के भारतिय दूर संचार विन्यामत प्राधी करन की स्थापना किया यह आप से पुछा गया है वट विल भी आंसर फो इस क्वेश्चन डेट इस ऑप्शन भी टैलीकॉम रेगुलर्टी अथॉर्टी ऑफ इंडिया एक नैंटी नैंटी सेवन ऑप्शन भी हमारा सही जवाब है अगले कुशन देखते हैं कि देश में साथ लाग करोड कीमत वाले कच्छे तेल के आयात को कम करने के लिए एक विकल्प ढूना गया है जिससे प्रदूशन भी कम होगा उस विकल्प का नाम आपको बताना है उस विकल्प का नाम है आप सभी को पता हुगा जैव इंधन ब की बाइप इधन के बायो माशन बनाते हैं कि अजान पास विकल्प कर सकते होगा दूसरी बाद प्रदुशन भी कम करता है कि काफी सेफ था था नासा नासा कहां की स्पेस अजेंशी है इमेरिका की यूएसे की स्पेस्क्राफ्ट मिन जूपिटर टूर रलमॉस तो येर ना यह साके उसे एक mission का नाम बताना है उसके space craft का नाम बताना है जूपिटर की study कर रहा है 2016 से study कर रहा है जूपिटर से ही जूपिटर से ही रिलेट करके नाम याद दखुगी जूनु आसान हो जाएगा जून और जूपिटर थोड़ा सेम सेम है तो आप इसको आसाने से याद दर सकते हैं जूनो हमारा सही जवाब है विच अमंगदी फोलोईंग इस डांस फॉर्म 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 फिस्टे अप अरनाचल प्रदेश निम्द में से पुछा गया है अरणाचल प्रदेश का बहुत ही फेमस निर्थिया इस पॉपिर भवाई निर्थिय कहां पर गुजरात के अंदर सत्रिया कहां का फेमश है जाएगा ठीक है यहाँ पिक्चर देखी री और्ट राइटर नमीता गोखले वोज एवादेट फोर हर वर्क थिंस तो लीव बिहाइंड अंडर दा बेस्ट लुप फॉर फिक्शन रिटेन बाय वीमें ऑथर के टेगरी एड दा इनोग्रिल एडिशन ओफाल लिट्रेचर अ प्रिशन आर्ट फेस्टिवर कों सा इनको अवोड दिया गया है नमीता गोखलेगा उनकी वर्क के लिए देट इस तिंस तो लीव बिहाइंड ठीक है इसका आंसर क्या होगा उनकी रचना के लिए उनको अवोड जो दिया गया है उस अवोड का नाम है सुशीला देवी लि गुमा के दिया है बंड एक्शन में आप से इसे पुछा है कि रूपरा की चेफमीनिस्टर को और अम्याप अपपो बताना एंग्युमा फेला के कॉशन आते हैं कि अंसर क्या होगा इपलब कुमार देव आप्शन सी जो है वह हमारा सही जवाब है केमार गान जो हो कहां के यह चीफ मिनिस्टर है अरुप नाचल प्रदेश के अरुप नाचल प्रदेश के ठीक है धितिश कुमार आप सभी को पता है भिहार के भुपेश भागेल की बात करते हैं तो भुपेश भागेल कहां के हैं 36 गड़ कहां के है 36 गड़ के ठीक है अगला देखो सुप्रीम कोड है इसूद अनौटिस तो सैंटर गवर्मेंट ओन करने किसी भी कंप्यूटर सिस्टम को डिक्रिप करने के लिए दिये गए अधिकार पर सवाल पूचा है इसको कहते हैं PIL PIL दाखिल किया है option C हमारा सही आंसर है अगला क्यूशन देखते हैं हमारा क्या है विकेम फोर्थ इंडियन विकेट कीपर टू टेक फाइव कैचिस ऑन टेस्ट डिवट अगें ये क्रिकेट लवर्स के लिए क्रिशन है हमारा आप इसका जवाब दे सकते हैं कि पहले टेस्ट मेंच में पांच कैच पकड़ने वा चोथे ऐसे भारती विकेट कीपर बने हैं उनसे पहले तीन के नाम भी में आपको बता दो नमन ओजह एक नाम है उनमें ठीक है तम हाने और किरन मोरे उनसे पहले तीन और लोग है जिन्होंने जो ये खिताब हासिल कर चुके है अब जो ये रिकॉर्ड है इंके नाम पर है मैरीड पारवती एड़ साइट ऑफ मिनाक्षी टैंपल इंसाओ इंडिया यह माना जाता है कि भगवान शेव ने किसका अवतार लेकर दख्षिर भारत में मिनाक्षी मंदिर के स्थान पर पारवती से शादी की थी किसका अवतार लिया था यह आप से पूछा गया है इसका सही आंसर होगा सुंद्रेश्वर ऑप्शन डी जडाइट अंसर सुंद्रेश्वर का उन्होंने अवतार लिया था ठीक है इस न्यू सेलिब्रेशन ओप सी किमी भूटिया विच फॉल्ट इन तेंथ मंथ ओफ सी किमी लूनर केलेंडर ठीक है सिक्की भूटिया का एक नया किमी जन्हें माहमें आता है आप से उसका नाम पुचा गया है और फॉट्प्यस के फॉट मॉटन का सही आwnसर होगा विचा कि साफ इस दा राइट राइट थीघ है अगले कोशन देखे सेनमें हमारा क्या है डिक्रेट सब्सक पुलिस पार्टिक मिज स्देन ओपेक्स– बि traffic rules by introducing a robot name right ओठीक है आपको उस राज्य की पुलिस का नाम यहां पर बताना है traffic police विभाग का नाम बताना है जिसने की रोबोट जिसका नाम है रोडियो ठीक है कि शुरुआत करके traffic को कंट्रोल करने गई कि initiative स्टार्ट किया गई यह एक initiative start किया है तो option C जो हमारा सही आंसर है इसके लिए आपको रोडियो नाम याद रखना है यह नाम भी आपसे पूछा जा सकता है कि रोडियो क्या है आपको रोबोट वहां से चूज करना है ठीक है यह रोडियो का काम क्या है यह भी आपसे पूछ सकते हैं तो पुने के अंदर यह start किया गया है यह आप देख सकते हैं यह रोबोट है रोडियो अगला देखिए भारत की अग्रणी धावक तता एशाई खेलो की स्वण पदक विजेता को संयुक्त रास्टर बालकोष भारत यूनिसेफ का पहला ब्रांड दूत नियुक्त किया गया है आपको इ हीमस नेम है आप सभी को पता भी होकर इसके बारे में इसका आंसर क्या होगा आंसर होагा हम्हां दास इनका अपने फि न् No जाता है एक्जाम में ये भी आ सकता है कि धिन एक्सप्रेस जो है किसका निकनेम है दूसरा नाम है ये भी पूछ सकते हैं और अभी अभी हिंग को फर्स्ट एवर यूथ अम्बैसेदर किया है किसके द्वारा UNICEF के द्वारा ठीक है अगले कुशन देखते हैं अगले कुशन इंटर लेपर है कि निफ्र भार्तिय व्यांग निकाने सूरिय जैसे तारे के पास उसका वह बनाई्क्रैकром और घ्रका-इकी प्रोफेसर अभीजी चक्रवर्ती इन्होंने जो प्लैनिट हो जाए उसका नाम दे एक्जाम में आ सकता है उसको नाम रखा इन्होंने अगर यह नाम देके भी पूछा जाए कि यह नाम किसे रिलेटिर है तो भी आप इसको दोनों तरीके से इन क्वेश्टन को याद दखना है आंसर होगा हमारा अभीजीर चक्रवर्ती आई अगले क्वेशन देखते हैं अगले क्वेशन देखते हैं क्वेशन में यह है कि उप्चुनाव आयूत के अधिक्स्ता वाली समीती का नाम बताना है जिसने की लोग प्रतिरीधित व अधिनियम की धारा 126 पुन्र लोकन पर रिपोर्ट जमा की है आंसर क्या होगा कौन से समीती है आंसर होगा हमारा उमिश सिना आप्शन C जो है वो हमारा सही जवाब होगा देखो RP ACT क्या होता है, RP ACT में क्या दिया गही यह एक पार्लेमेंट का ACT है जिसके अंदर की पार्लेमेंट के दोनों House और स्टेट के दोनों House उनकी Elections रिलेटिज़ है। जो भी प्रोवीजन होते हैं एलेक्शन के चुनाओं के हो सब कुछ इसके अंदर दिये गए हैं ठीक है दूसरी बात कि MPs, MLAs को डिस्क्वैलिफाई करना ठीक है डिस्क्वैलिफिकेशन करना या उनकी क्वालिफिकेशन यह सब इस Act के अंदर दिये गई है अगर कोई MP, MLAs कोई करक्शन कर देते हैं तो भी इसके अंदर उनके प्रोविजन दिये गए है नियम दिये गए है आर पी एक्ट किसके दुआरा बनाये गए है एक्ट ऑफ पार्लेमेंट पार्लेमेंट का एक एक्ट है ठीक है अगले क्वेशन भी बढ़ते हैं Delhi High Court has allowed the release of movie 72 hours martyrs who never died based on the life of the 1962 war hero Rifleman आपको नाम बताना है who was posthumously awarded महावीर चक्र for gallantry इसको इसमें पूछा गया है कि दिली डायले ने फिल्म जो ये फिल्म का नाम आपको दिया गया है 72 hours martyrs who never died ठीक है इसके release की अनुमती दे दी गए है ये movie जो है वो किसके ऊपर है आपको ये बताना कि किसकी कहानी इस movie के अंदर दिखाई गई है ये movie है 1962 में जो इंडिया और चाइना के बीच में यूद हुआ था उस समय जो चाइनीज आर्मी थो आर्मी थी उनको वहां से खदेडने का काम किया था इनका आम होगा आंसर क्या होगा जशान सिंग रावत अप्शन ए जो है जस्वन सींग रावत इनने ही ही राइफलमीन ही हरो राइफल मैनिंणि कहा जाता महाविल गेजात inexha2 करी आंशर होगा हमारा जस्वन सिंह रावत यह आप इनकी फोटो देख सकते हैं अगला कोशन देखिए इनकी बायोग्राफी है जो मूवी बन रही है अभी अभी अमने देखा है इंडिया सेलिबेट्स आर्मी डे ऑन्टु सेल्यूट वेलियंट शॉल्जर्स ब läuft to protect the country भारत आर्मी डीवसकावनाता ही आप से पूछा गया है आरमी डीवसकाव मनाय जाता है आपको बताना है कौन से राज्य का यह हमें Choose करना है इसके लिए आंसर क्या लेंगे पंति कौन सब कुनस solamente का famous dance और राजसां किया जाता है समूधाय है जिसका नाम है सतक नामी सतनामी समूदाय का नाम आपने सुना होगा यह समूदाय है 36 गड़ के अंदर राजस्तान से रिलेटिट मौनिंग शिफ्ट में क्वेश्चन आया हुआ था के जूलन डांस जूलन डांस के हां से संबंदी ये आपको याद रहिधाल एक काल बेलिया डांस आपको याद रहित दोनों कहां से संबंदे राजस्तान राज्यसे बहुत important question और पूछा जाता है यह आप देखिए पंती डांस आप देख सकते हैं इसको शक्तीकान दास तुक ओवर एज गवर्नर ऑप नाम है शक्तीकान दासaponr और कौं से आर्में गवर्नर ऐस पती 30 वे नंबर के सी 25 हमारा सही पट का models currently आते हैं वेशाज वेशाक के यहाओ के रूप में अंडर ाइ Mister सभी चीज़ों पर बोक्षों बुद्ध से तो ऑप्शन दी हमारा सही आंसर होगो ऑप्शन दी इस ला राइड आंसर इंडियन एथलीट वां गोल्ड मैडल इन विमन्स है एप्टा थोलों एथलेटिक्स इवेंट एक एटीन एडिशन ऑप एशन गेम गेम्स हैल इन जकारता पैलंबेंग इंडोनेशिया इसके राज़ानी है इसके अंदर आपसी यहां पर यह पूछा है कि अभी जो खेल हुए है उसमें महिलाओ के हैप्टा थलन एथलेटिक्स प्रतिस परदा में स्वन पदक भारत के लिए किसमें जीता है इसी के साथ यह भारत के लिए हैप्टा थलन की बात करें तो पहला पदक इनके ही द्वारा जीता गया है उनका नाम क्या है उनका नाम है सवपना बर्मन यह मात्रे 21 वर्ष के है ऑप्शन बी जो है वह हमारा सही आंसर होगा अगले कुशन देखते हमारा क्या है इस दा फॉर्स इंस्टिटूट इन दा कंट्री तो लॉंच अ फुली करते ही है जो इंस्टिटूट है जो हमारा आंसर होगा वह भारत का पहला ऐसा इंस्टिटूट है जिसने इस कोर्ष को अपने सत्र में कौन से सत्र के लिए 2019 से बीस वोका जो उनका सत्र है उसमें इंकलूड किया है इसका सही आंसर होगा IIT हैदराबाद के द्वारा BTEC कोर् अगला देखिए बाइं वॉस्टिट एक प्ले का नाम दिया गया है सीजर और क्लियोपैट्रा नाटक किसके द्वारा लिखा गया है इस नार्टक के रच्षीता कौन है यह आप से पुछा है इस नार्टक के रच्षीता है जोर्ज बरनार्ड शो ऑप्शन C जो करके आप स किसके द्वारा लिखी गई है अभी हमने नाम देखा है उनका जोर्ज बरनार्ड शो के द्वारा लिखी गई है अगला क्वेशन देखो गुरू गॉबिन सिंग कमांडिर सीक्स तू वीए पाइटम्स ओल डे टाइम विच ओप देखों के जो गुरू ते गुरू गुरू दूसरा कढ़ा पहन के रखने आपको सेकेंड एटीत सा अकशन रखना से तीन पांच चीज़े आधारन करने का आदेश दिया था गुरू गोविन सिंग ने तो आपका अंसर सीधा से निगल के आगया किला कोई वर्ड नहीं है यहां पे किला हमारा स्कूर्शन का राइट अंसर होगा इन पांचों चीज़ों को याद दख लो जैसे एक्जाम में अभी इ जा सकती है तो पांचों चीज़े याद होंगी का आपके लिए क्षिन आसान हो जाएगा को वर्जी फर्स इंडियन टुस्की टुदा नौर्थ पोल उत्री धुरू पे चढ़ाई करने भारत के पहले पहले व्यक्ति का नाम आप से पुछा गया है इनका नाम है अजीत कि दोनों की इनों ने की है आंसर है हमारा अजीत बजाज जो है वो इस क्षिन के लिए हमारा सही जवाब होगा इंडिया है इस एंट्री इंडग गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड इनियर 2015 2015 में कौन सा लोग मृत्य के साथ भारत ने वर्ष 2015 में गिनीज वर्ल रिकॉर् है ठीक प्रवेश के अंदर इसका आंसर क्या होगा हमारा 2015 के अंदर हिमाचल प्रदेश में जगह कुलू के अंदर एक डांस परफॉर्म किया गया जिसका नाम है नती डांस में अठाण में सो काफी बड़ी संख्या में मृतली वीमेंस वहां पे थी उन्होंने डांस परफ 2015 में गिनीज वर्ल रिकोर्ड बनाया आंसर है हमारा नती गर्भा कॉंसराजे के लिए फेमस है गुजरात के लिए भी हुआ आपको पता है असम के लिए भांगना सभी को पता है पंजाब में काफी फेमस है ठीक है यह देखियो डांस के बारे में जो मैंना भी आपको बता या ले लेकर निर्मान लार्व को बोलया भी नाम साइम मीयामीर क लाहोर से स्पेश्ली बलाये था और उन्होंने निर्मान करने में सहायता ही, इसका आंसर है, गुरु अर्जन देव, option A is the right answer, एक गुरु रामदास आप option देख रहे हैं, इन्होंने क्या किया था, गुर्डन टैंपल के बीच में जो सरोवर है, तालाब है, उसका निर्मान करवाया था, रामदास में, अगले इसका राइट आंसर क्या होगा, इस पुस्तक को लिखा गया है, डैविड A.Wise के द्वारा, option C, डैविड A.Wise के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, यह देखिए, डैविड A.Wise जो है, वो हमारा सही आंसर हो का है, इस बुक को आप आप इसली याद भी रख सकते हैं, गू Earthquakes की भुकम्द की स्टडी अध्यान जिस ब्रांच में करते हैं, उसे कहा जाता है, सिस्मोलोजी, ठीक है, आई आप option देखते हैं, लीथोलोजी क्या होता है, लीथोलोजी होता है, कि आप बहार की outer appearance देखते हैं, रोक्स की, ठीक है, रोक्स की बहार के structure की स्टडी करते है उस ब्रांच को कहा जाता है, लीथोलोजी, ठीक है, सिम्योलोजी क्या होता है, सिम्योलोजी संबंदीद है, साइन्स एंड सिम्बल से, साइन्स से और सिम्बल के अध्यान को कहा जाता है, सिम्योलोजी, इस्टोलोजी आपको पता है, कि बोड़ी के internal parts को बड़ा करके और देश है उनके ग्रूप बनाए गया था ठीक है इस ग्रूप का निर्मान हुआ था 2009 के अंदर इसके अंदर चार कंट्रीज है और चारों के नाम आपको याद रखना बहुत जरूरी है पहली कंट्री है बी से आप रिलेट करेंगे ब्राजील ब्राजील के बाद है साउथ अफ्रीका, इंडिया, china ये चार कंट्रीज से मिलके बनाए तो आंसर हमारा यहां पर आ गया है एका मतलब उस्तेलिए नहीं होता यहां पर City डिट जीवन रेखा दवर्ड फॉस्पिटल ट्रेन स्टार्ट इट्स जर्नी ओन जुलाइ 16 1991 दुनिया की पहली आस्पताल ट्रेन जीवन रेखा ने 16 जुलाइ 12 2001 कों से शहेर से अपने इत्रा स्टार्ट की है इसका आंसर क्या क्या होगा हमारा यहां यह सक्कार मुंबई cleanse pulam झाल भालत में भारत रतन और पदा में फूशन प्रसकारों की शुड़ात कौन से वर्ष के अंदर की भारत का सभसे हाइस्ट और सरोच तम भारत रतन और इसकी शुरुवाथ होती है 1904 के अंदर कब होती है 1904 के अंदर च्रीक है अगला खीशन देखते है अगला खोशन हमारा है और नेम डी आन्नुल फिर ओफ राज्स्थान एट विच कैमल ट्रेडिंग एट विच कैमल ट्रेडिंग इज मेजर इवेंट राज्स्थान के अंदर इक बहुत यह हमारे हिंदू कलेंडर इसके कर्थिक मासम के अंदर यह पुषकर-मेला के अंदर बएल जाद़ जहाँ पर कैमल मेल के ऐसी होता है रहाँ और साथ में चैकल लेकिन अगर मेजर बात करें मुखह बात करें तो वहां तो की रेस भी वहां पर देखने को मिलती है काफी अच्छा काफी एक बड़ा प्रमुक आकर्शन रहता है और यह कहां पर मेला कहां पर होता है यह पुषकर के अंदर भरता है जगह है अजमेर नाम आपने सुना होगा जैपुर से 2 km दूर अजमेर है और अजमेर से थोड़ा सागेचर के पुषकर है वहां पर यह मिला भरता है अगला कुशन देखिए टैंपल इन करनाट को इस एक्स्टरवेगन आर्किटेक्ट्र इंटरेक्ट्र शोपी सुभ हम्पी करनाट का आपको बताना है इन में से चूज करना है कौन सा मंदिर है जो हम्पी का सरवादिक ऐ आप से पुछा रहा है ठीक है यह अपने आर्किटेक्ट्र के लिए बहुत ही ज्यादा प्रिमस है टैंपल ठीक है और यह इस टैंपल का नाम है विटल टैंपल विटल ऑप्शन सी जो है वह हमारा सही आंसर होगा 24 के लिए ठीक है कौन सी नदी के उपर है यह एक्जाम में आता है तो तुम भद्रा नदी के किनारे पर यह टैंपल है ठीक है आपको इसका पिक्चर दिखा देख सकते हैं अगला कुशन देखो इन विट सिटी ओफ इंडिया वाजिफ एवर फॉर्मुला वन रेस है भारत के किस शहर में पहली फॉर्मुला वन रेस का आयोजन किया गया था गया था गया था गया तो ऑप्शन सी जो है वो हमारे स्क्रेशन के लिए सही जवाब है 2011 के अंदर यह मोटर रेस हुई थी कहां से शुरुआत हुई थी कहां पे हुई थी ग्रेटर नोटा के अंदर माइनर प्लैनिट इस नेम्ड आफ्टर विच उप्ता फोलेंग लीजिंड एक चोटे ग्रह का नाम निर्ण में से किस महान व्यक्टी के नाम पे रखा गया है जापान के सैंटिस्टों ने एक ग्रह का पता लगाया था हलंकि अभी उसको कोई नाम नहीं दिया गया उसके लिएकश्ड करता था छुम-दिकरा नहीं होता है ल किछि मोंने ट्री तका पता लगाया था उसेंडाम हनोने ये रखा था 5 4 3 8 विशा Button यह नम दण के साहन इस प्रेंधे हो नाम यह भी ऐसानार एस पता यह किसके नाम पर प्र मार्यों प्लैनेट का नाम रखा गया था तो option C हमारा इस question के लिए सही answer होगा आप कोई इतना नाम याद नहीं रखनें यह मैंने जस्ता आपको समझाने के लिए बताया है आपको बस minor planet प्लैनेट रखना विश्व नाथन आनन्द आपको वन वह नाबार स्टाबलिच्ट नाबार के सापना किससे कब हुई थी आपसे पूछा गया है नाबार की फुल फोर्म है national bank for agriculture and rural development इसकी स्थापना इसका हेड़कॉर्टर कहां पे है इसका हेड़कॉर्टर है मुंबई के अंदर और इसकी सापना होती है 1982 के अंदर तो उप्शन ए जो है वो हमारा सही जवाब है फर्स्ट वीमें सेक्रेटरी जनरल ओफ शार्ग इस फ्रॉम विच कंट्री शार्ग की पहली महिला महासचीव किस देश्वे हैं यह आपको बताना है शार्ग का हेड़कॉर्टर कहां पे है है हेड़कॉर्टर बता द जाती है थोगव का नाम भी एक्जाम में आता हैakapाती मत्र दियान यह नाम है उनका और यह मालदीव कहां से मालदीव करें और मालदीव को विच욕 जार्ग की पहली मायरे जनेरल सेक्रेट्रेटरी सेक्टेटी सफ फीमिल जनेरल सेक्रेटरी वरूस्ट उप्र सही झवाब तो इस्लामिक कलेंडर के अंदर फितर शवाल के पहले दिर मनाए जाता है जो इस्लामिक कलेंडर के कौन से महा के अंदर यह है दस्वी महा के अंदर 10th month 10th month of Islamic कलेंडर यह आप याद रखेंगे चीक है और इसी के साथ रमादान का end हो जाता है और option C जो है वह आपका सही जव टॉप 10 richest cities in India with the GDP that is dollar किती दी गए 209 billion dollar ठीक है आपको भारत की सरवादिक अमीर दस शहरों में शिर्ष स्थान पर रहा है उनका नाम बताना है कौन से city रही है वहां पे बहुत सारे आपको millionaires पी billionaires पी देखने को मिलते हैं और वह city है Mumbai हमारा सही जवाब होगा option B Mumbai जो है वह पर पूछी जाए कि कौन से city सबसे expensive है सबसे महेंगी city जिसको कहा है वह है न्यू डेली टीक है न्यू डेली काफे महेंगी city है इसम के according which of the falling flower is botanically known as dianthus आप से यहां पर scientific name दिया गया है जिसका नाम है डायन्थस इसका फूल का वानस्पतिक नाम डायन्थस है आपको से फूल का नाम पूछा गया है इसका आंसर क्या होगा वाट राइट आंसर डायन्थस नाम है का गुलनार का ठीक है यह आपको इसमें समझ रिवाइस कीजिए बार-बार तो आपको याद हो जाएंगे अगले कुछन देखते हैं वोज एफेक्शनेटली कॉल्ड बी एठीक है वो प्यार से बा कहा जाता है भारत में बा का मतलब होता है मदर से लेट करते हैं मदर मतलब मा मतलब होता है आंसर होगा हमारा कस्तूर खुल गांदि को बाह के नाम से भी जाना जाता क्यूं आप सभी को पता है महत्मा गांदी वाइप तो वह संट चल रहा था आश्रम में सभी की मा बनी हुई वो इसी वजह से इनको बाह का जाने लगा कर सुर्भा गांदी का हमारा सही जवाब है वाइस एट उस ऐतासवा का नाम आपसे पूछा है भारत में कौन है आंसर क्या होगा इसके लिए हमारा किरन मजूमदार शाह जो है वो इस कंपनी के डिरेक्टर है बायो कॉन बायो कॉन कंपनी या दखना फेस्टिवल ओफ इस डेडिकेटिटी टुगोड़ेस दुर्गा एंड नाइन अवतार्स या पूल्ति को फॉलिंग फ्लार इस बटैनिकली नोन एज नार्सीस निमन लिकित में से किस पूल का वनस्पतिक नाम नार्सीस या आप से पूछा गया है अभी हमें डायन्स का देखा था क्या देखा था का नेशन गुलनाथ अब दुबारा पूचा है नार्सीस इसका आंसर लगता है इसको ढूर्चिया लगता है लाइचा है थे उसको प्रकाश से डर लगता है तो आंसर होगा स्कूल क्या होगा दिसलाइग तुफार्ग टूआट अथे कोई गलत बात तस्वीर की बात होई नहीं सकती हां पर ड़ता है तो वैसे भी नहीं हो सकती यह भी गलत है सेंसिटिविटी का मतलब क्या होता है कि समेधन शी या ही और शी में भी नॉट लाइक लाइट ठीक है यह आप भी कह सकते हैं प्रकाश प्रति समेधन शीलता जोई स्वेशिंटा सही आंसर होगा अगले देखो चंदेरी चंदेरी हम पी चंदेरी चंदेरी वगाएरा सारी वगाईबर भी बहुत आपने देखे होगी पैटनी जो है वो कहां के फेमस है। इसके बहुत ही फेमस सिल्क साडी जाती है, बहुत ही फाइल सिल्क यहां पर यूज किया जाता है। यह कौनसे स्टेट की फेमस है महाराश्टा के अंदर एक जगय है और अगाबाद वहां की यह बहुत ज्यादा फेमस है ठीक है यह चारो नाम काफी इंपोर्टेंट है एक्जाम पॉइंट और फिसे काफी इंपोर्टेंट है यह बंदनिया आप देख सकते हैं जो राजस्ता मिशल मैन के नाम से भी जाना जाता को अब पता होगा एक हैंसर क्या हो जाएगा हमारा अप्षण अबदुल कलाम आप सही आंसर लेंगा के लिए चिक है अगला देखो अगला देखो दावाह काय पोचे इस बेसे बुक टाइटल बाइट एक हिंदी मुवी है जिसका नाम ह काई पोचे वो आपसे पूछा गहे कि चेतन बगत की कौन सी नोवल के उपर लिखी गयी है चेतन बगत की वैसे बहुत सारी व्रिमस नोवल्स आप सभी को पता होगा काफी मुवी भी रिलीज होती है उनकी नोवल फे ठीक है तो उनकी सब्सक्राइब करें देखा है कि अगले कुशन देखते हैं यह बुक का टाइटल देख सकते हैं अभी हमने पड़ा फोटोफीबिया अभी आया है निक्तोफीबिया का मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है है mist ए अंदेरा तो एजसे इंसान जिनको आंधेरे से डर लगता है उन्हें क्या निक्त आवेडिक है अभी लाइट का हमने पढ़ा होग फोडोफीबिया का होगा याद और अच्छे से ठीक है एनिमल से इंको डर लगता होगा उन्हें कहा जाता है जूुत का मतलब होता है एनिमल जिनको एनिमल से लगता है उन्हें कहा जाता है आपि घुथ कआ इंडियन ओलोंपिद एस्सीएशं एमस्प्रेस ट्रस्ट टू होच्ट दा समर ओलम्पिक्स भारती ओलम्पिक संग ने ग्रिश्म कालिन ओलम्पिक हिलो की मेजवानी में दिल्चस्पी दिखाई है बिल्कुल सही बात है कौन से साल के लिए दिखाई आप से पूछा गया है इंडियन ओलम्पिक एसोसियेशन ने काफी दूर है अभी तो यह ओप्षिन डी जो है वह हमारा सही आंसर होगा देखिए इंडियन ओलम्पिक एसोसियेशन के सेक्रेक्टरी जन्रल का नाम आपको पता होना चीए उनका नाम है राजियू महता क्या नाम है राजियू महता ठीक है अगला देखू अरुंदती रो पिरोइ आसर क्या होगा हमारा गौड ऑप स्मॉल तिंग्स ऑप्षिन वीजो है वापका सही आंसर हो ठीक है मैलस पामिला इस बोटैनिकल नेम उफ वीच ट्री कौन से पीड का नाम है बोटैनिकल नेम आप से पुछा गया है क्या अंसर होगा मैलस क्या आंसर होगा किसका नाम है एपल का नाम याद क्या रखोगे मैलस तुमिला याद रखोगे ठीक है तो ऑप्षिन भी हमारा सही जवाब है अगला देखो पून कुम मेला टेक्स पिस एवरी इस एक वन ओफ दा फोर फ्लेस वाय रोतेशन प्रयाग हरीद्वार उजहन नाफिक ठीक है पून कु अगला हाप सभी को पता होगा बारा साल में एक बार भरता है अल्टरनेटेव लेकाव प्रयाग में बरता है कभी अरी दुआर में उजहन नासिक में कितने साल में बारा साल में त्वेलियर तो ऑप्षिन हमारा सही जवाब है कि पूशा गया लाऩ थाम है पाजू सब्सक्राइब को यह भर जिए वनपर बॉतलोनस पालता को?' क्या है वाटर मेलन हमें गाया लिए देखेंगे का आपल का याद हो गया होता देपनीग की तर उल्यны का क्या कहा जाता है से लोगों को कहा जाता है जीनोफोबिया ऑप्शन भी हमारा सही हां सर लेते हैं सीक्या होता है अच्छाइं मैं एगर खाई आ ना मिला हो तो ऐसे डर को कहा जाता है तोक्सी फोबिया तोост यह सकते हैं अगलाmachen क्युंअ क्वेश्ट है धी वे यूँझ Can I was a hat aos । मुझां फगवा नाम से कौन से किया हना जाता है यह कौन से घुछा गया है घुछा यह क्या है हमारा होली ऑप्शन वी जो है वह हमारा इस कोई सही जवाब होगा ठीक है भी मैप वोस लॉंच्ट बाइदा प्राइम मिनिस्टर मोदी ओन भी मैप आप सभी को पता है ठीक है भी मैप हमारा एक ओनलाइन पेमेंट एप है जिसमें डिरेक्टली आपके बैंक अकाउंट से पैसे ट्रांसेक्शन होता है ठीक है तो नरेंदर मोदी के द्वारा ताल कटोरा स्टेडियम है न्यू डेली के अंदर वहां पे इसको शुरू किया गया था कब किया गया था इसकी डेट देख लेत किसका वेगानिक नाम है आपको यह पूशन बताना है इन में से कि किसका है क्या अंसर होगा जमली याग को कहा जाता है बॉस मुटोस कहा जाता है ठीक है अगला कुशन और आज का आखरी कुशन देखते हैं 50 कुशन हम लोगों ने यहां पर डिसक्स कर लिए जो प्रीविस अब्शन ऑफंप इंडिया पदम विविशन भारत का नागरी पुरस्कार अ कौन से नंबर का पुरसकार आपसे पुछढ़ाँ भारत के अंदर सबसे हाइस्ट एवोड है भारत रतन हरत रतन पेकर जिसके शुरुआत कर गय थी उनिस्सों चूवन के अंदर Vayaan दूनिया की सभी मोबाइल फैक्टरी गाना मैं सेंसंग और समसंग के जो फैक्टरी के स्थापना के वो की गही है नोटे एंदर ऑप्शन भी आपर सही आंसर होगा नोटा यूपिके एंदर खालना की गई अगर सेंस कल पूछा जाता है कि शोको डिया था ठिक अखरी बार भेला को मेला कहाँ के अंदर अलाबाद के अंदर भाता हम कर जाता है अच्छा तो अब देखिए 2019 में भी अभी मेला भरा आपने देखा होगा 15 जन्वरी से और पांच मार्च के बीच में ये फेयर और्गनाइज हुआ है लेकिन अभी फरक यह है कि अभी जो मेला भरा है वह अर्थ कुम्व मेला है और हमारे कुछन में पूछा है महा कुम्व मेला तो यह चो लास्ट महा कुम्व जो की 2013 के अंदर भरा गया था कहां पर प्रयाग अलाबाद के अंदर तो ऑप्शन दी करके आप सही आंसर लेंगे ना कि आप 2019 करके लेंगे ठीक यह दोनों चीज़ा आपको यादखनें कन्फ्यूज करने वाली है नेंदा थीटर एंड फिल्म एक्ट आज यह प्रती भागयों को पर्शिक्षन दिया है ट्रेनिंग दी है साथ के साथ 19 शर्टक 1970 के अंदर जो एक प्रशनोतरी शो होता था उसकी मेजवानी भी और नहीं की है इनका नाम आपको बताना है इनका नाम है मुंबई बेस्टी एक्टर है और इनका नाम क्या है सबी प्रश्ट ऐरा उपश्ची अंधर आपके फोर्टो रहें है अर्मों बिहार इसा जी आई टैग वाले जो खाद्या पतार पास आपनी इसा को सब्यू अंदर जीय थैग वाले जो खाद्यापतार था वहाप देख सकते हैं जो कर बिहार साइट से बिलोंग जाएं उनको इस पर को स्टेट लग्लाइए को तेक तेट लिगाए से ते चैकर तेक्ट form फाविव शुर्णधन परिछा इसे चीज्धों पासते जाता है तप टो बैसे आइसे चीज्स से ची दि को गॉतले के सब़ों हैं जो जैसे शीक्रीन्स यह चीज़ बहुत इंद इस टोरिकल फिल्म गांधी इस्टोरिकल फिल्म गांधी के अंदर उन्होंने एक भूमी का निभाई जो एक विग्यापन विग्यापन भी करते हैं काम करते हैं महात्मा गांधी के अंदर मोहमद अली जिन्ना का एक रोल निभाया है इनकी इंग्लिश काफी दिखाई है इस मुवी के अंदर और इनका नाम है अलेक पदमसी जो है वह हमारा राइट आंसर अलेक पदमसी ऑप्शन भी इस ता राइट आंसर और यह मुवी किस पे थी जो महात्मा गांधी के जीवन जीवन के ऊपर यह पिच्चर बनाई गई गई थी 1982 के इसको रिलीज किया गया था इस इंडिया स्ट ओर डेस रियक्टर भारत का सबसे पुराना अनूसंधां रियक्टर का नाम बताना लिए नहीं गया श्रम स्टिंगाक पहले जो रियक्टर अपसरा अपसरा को वह किस ने बदाया था बार्त भाबा एटोंक रिज़ सैंट है इसके द्वारा इसको बनाया गया था अगले परीमियम का नाम है अधिय को सब्सक्षा करने करते हैं देखिये इंपट करने लिए करते हैं देख एचिया में किसे डेटीड है का नाम आपने सुना होगा और्गिनाइजेशन फॉर पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रियर ऐसी देशों का समूर जो की पेट्रोलियम का पैट्रोल का एक्सपोर्ट करते हैं ठीक है उनको कहा जाता है ओपेक का हैड़कौर्टर कहां पर बनाए गया था तो देखिए ऐसे देश जो तेल का निर्यात करते हैं जैसे कि सौधी अरब हुआ इरान इराक हुआ वैने जुला वैने जुला हुआ यह सारे क्या है पैट्रोलियूम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज ए ठीक है यह सब उपेक के अंदर आती है ओपेक के फॉर्टीन मेंबर्स है तो एशन प्रीमियम दिया जाता है माले जी हम इंपोर्ट कर रहे हैं इन देशों से तो हमें एक टैक्स भरना पड़ेगा एक तरीके का चार्ज वहां पे करना पड़ेगा उसको एशन प्रेमियम कहता है और यह किसके लिए होता है कच्छा तेल जब आप कच्छा तेल खरी के रिद्यमान के लिए को You जाता है आप से पूछा गया है कहां में में कॉलकता में आपके माजह की पूछ नाम पे ही इसका नाम रखतिया गया रबिंदर सेतू तो ये क्योचिन आप से रबिंदर सेतू करके पूछा जा सकते तर हावड़ प्रीच के बारे में दोनों नाम आपको पता होना चीए। कौन सी नदी के ऊपर लोकेटिड है हुगली नदी के ऊपर लोकेटिड है ये भी चीज आपको पता होना चीए और साथ वर्ष के अंदर इसका दिर्मान किया गया और कौन सी स्टील यहां पर यूज हुई है इस्टील अलोए वह तिसक्रों ओप्शन डी करके आता है किस्क्रों ऑप्शन डी इस तराइक आंसर करेक्टर हिंदा हिंदी फिल्म ठीट वाइन इंजीनियर बेस्ट इन लगदाग आप में थ्री इडियोट्स होए इंग सभी ने देख्यों काफी अच्छी मूवी है तो उसमें जो पात्र था लगदाग के इंजीनियर कौन से प्रेरित था उनका नाम बताना है तो आमीर खान का आमीर ने जो रॉल निभाया है ठीक है रंचोडदा जांजद उनका नाम था ठीक है तो उनका आपने मूवी के एंड में देखा हुआ कि उनका नम कुंशुक वांगुडू होता है वो एक साइंटिस् इनका वर लेक्रियौ नाम नहीए लेकिन इनके नाम से मिलता जुलता है पुंसुख वांग्इुक इनका नाम है यह आप देख सकते हैं अगला कुक्शनल देखते हैं पर्यूशन कौन से संभुधाय के महत्तो कुंति हो यह आपको बताना है अंसर क्या होगा इसके लिए नहीं Um answers होगा हमारा उसके लिए ज Taram के अंदर क्या होता है शुद्धि करन करने के लिए न करने की लिए 56 करने के लिए 8 से 10 दिन तक जैन क्या करते ठीक है अगला कुशन देखते हैं डॉक्टर जाकी हुसेन थर्ड प्रेजिजेंट ओफ इंडिया वोज एवोडिड़ दा इन 1963 जाकी हुसेन हमारे भारत के तीसरे दास्टर पती थे जिनको 1963 के अंदर इन में से कौन सा पुरसका दिया गया गया उसका नाम आपसे पूछा गया है उनको दिया गया है भारत रतन नहींट का सबसे highest award है सबसे बड़ा भारत का है भारत अतन एक मोस्ट इंटरस्टिंग भी बात इसके बारे में है इस अवोर्ड में कोई भी प्राइज मनी नहीं जीदी जाते हैं कोई भी राशी आपको पे नहीं करते हैं आपको बस एक मैडल दिया जाता है जो काफी एक बड़ा बात है आप है कि आपके डिएन दें ाकां अंदर कुछ कोडSte surprising for में हमें एक जी जानले की फोर्म में होता है हमेशा वियों गोविंद खुराना ने खुज किये और इन्हें नॉबल से भी समानित नोबल प्रसकार से भी इन्हें समानित किया गया है सब्सक्राल मंदल कहां पे स्थित थैं भारत का पहले 3D की बात करें 1 deze planetarium कहां पे असक्तथ है मैंगलॉर में प्र रोच का नाम क्या है स्वामी विवेकानन्ध सैन कं आंग remain बारे में याद दखना है अगला कुश्चन देखते हैं हमारा क्या है यह आप देख सकते हैं फॉर्स्ट टीडी प्लैनिटेरियम अगला क्यूशन है विच आप थी फोलेंग कैनोट भी एट्रीब्यूटी टू आरिया भट आरिया भट को इन में से कौन सी खोज का श्रेय नह पाई पाई की वैल्यूब इनकी द्वारा दी गई थी यह हमारे कुश्चन का राइट आंसर है इनके तीन फेमस वर्क हैं जो एक्जाम में आते हैं वर्क को हम देख लेते हैं फॉर्स्ट वर्क है इनका आरिया भाट्या अपने नाम पे हीनों ने रखा है आरिया भाट्या है दूसरा इनका है कलीगायुगा यह आपको याद थाथ सद्धा आता और teár इंका यह सिधानता थीक यह तीनों वर्क इनके भी एक्जाम में आते हैं और इनकी डिस्कोवरीज के एक्जाम में आती हैं इस इंडिया स्ट लार्जेस्ट रिसर्थ सेटर भारत का सबसे बड़ा अनुसंधान ये अक्टर कौन सा है थ्रूव Option D हमारा सही आंसर होगा, Drew is the right answer for this question अगरा देखो, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में कहलाता था, यह आपको बताना है खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है, वो पहले क्या कहलाते था, यह आपको बताना है कि पार्टिस्पेट करना चाहिए, स्पोर्ट में, कैटेगरी अंडर 17 स्कूल में और कैटेगरी अंडर 21 कोलेजिस के अंदर इनको और्गनाइज किया जाता है दोनों कैटेगरी जया दखे, एक्दाम में कैटेगरी भी पूछी जाती है सिरम इंस्टिटूट ओफ इंडिया लॉंच दी ओरियल पॉल्यो वैक्सीन इन सिरम इंस्टिटूट ओफ इंडिया भारत का मोखिक पॉल्यो टी का पेश किया था, कौन से वर्ष के अंदर पेश किया था यह काफी बड़ा इंस्टिटूट है जो पॉलियों के साथ काफी और बिमारी हैं जैसे मीजल्स इनकी वेक्सिन प्रोड्यूस करता है पॉलियों के वेक्सिन की बात हम यहां पे कर रहे हैं 2013 के अंदर इन्हों ने पॉलियों के वेक्सिन की डिस्कवरी की थी लॉंच किया था सौरी ऑप्शन भी हमारा सही आंसर है 2013 रगूराम राजन सक्सीडिड एज गवर्नर ऑफ आर्व इंडिया इन 2013 रगूराम राजन ने कौन से भारती डिजर्व बैंक के गवर्नर का स्थान लिया यह आप से पूछा है 2013 के अंदर रगूराम राजन एक काफी परस्टेश आप सब्सक्राइब कर चुके हैं चीफ एकॉनमिक एडवाइजर भी रह चुके हैं इन्होंने स्थान लिया दी सुबाराव को ठीक है और डी सुबाराव के स्थान पर जब इन लिया तो भारत के त्वे नंबर के आर्विय गवर्नर बन गए इनके बाद आते ह है उर्जीत पटेल ठीक है बने थे अब हमारा जो लेटिस्ट है अभी हमारे करंट आर्विय गवर्नर है 25 नंबर के और उनका नाम है शक्ति कांतदास शक्ति कांतदास तो यह सीरीज आ प्याल दखना एक्जाम पॉइंट उसे इंपोर्टेंट है थोड़ा अगला कोशन द P known must are 1974 में कहां पे जोदपुर के अंदर एक जगा जिसका नाम है पोक्रण k One a एक Weak किया गया था क्योंकि अमेरिका से णकरते वाणlaughter 1975 रहागा था किया उसकी स्पेस एग किया थम्हाले अर इसका नहां कोड पर श्माईलिग तो इसका अंसर क्या होगा इंडिया फॉर्स न्यूक्लियर वांब भारत के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी थी और ठीक है उस समय भारत के प्रधान मंत्री थे अटल भिहार वाजपे इसके उपर एक बहुत ही फेमस मूवी भी बनी है अगर आप देखना चाहते हैं तो प बारे में आपको डाइग्रांम दिखा देते हूं लाम से तूह बांध है तो बहुत सब्सक्राइब करते हैं तो इसका नाम Спढ Czy इसको बहुत सारे नामों से जाना जाता है फिर वा suck दखिव झांप मार्व क्हенों बांप क्षे नाम पड़ा कि जो आर्गी टेक्ट नहीं वाले थे उसका नाम नल था तो इसलिए नल से तुभी इसका एक नाम पढ़ा है ठीक है अगले कोशन बढ़ते हैं इसे डामेश्वनम आइलेंड के नाम से भी जाना जाता है ठीक है वोव्र्ड कॉच 그냥 के टीम इन दो हजार के अंदर विश्वय कप विजेता भादिय क्रीकेट्य के कोश कुण थे भारते क्रिकेट टीम के कोच थे गैरी क्रिस्टन साउथ अफ्रीका के एक पूर्वे क्रिकेटर है बात में इन्होंने सन्यास लेके ये भारत क्रिकेट टीम के कोच बने तो option A हमारा सही जवाब होगा ठीक है अगला देखो वर्जी पर्स्ट इंडियन बोर्ड मेंबर ओफ वर्ल्ड एडिटर स्कॉम विश्व संपादक पॉरम के पहले भारतिय बोर्ड सदस्य कौन थे उनका नाम आप से पूछा है उनका नाम है वह बहुती फीमस भारत के जर्नलिस्ट है टाइमस ऑफ इंडि इडिटर सोड़ी डाइडिटर भी रही हुए है और उनका नाम क्या है उनका नाम है बची करकरिया ऑप्शन भी बाची करकरिया ऑप्शन भी हमारा इसके लिए सही आंसर होगा ठीक है इसन एंशन संस्कृत टेक्स्ट ओन मैडिसिन और सर्जरी और शदी एवं शल्लेट कि लिए जो गरंथ है उसका नाम है शूशूत सहीता ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा इसके लिए ठीक है लेकिए रगुवंच और अभी ज्यान शकनतलम ये किसकी रचनाय है कालिदास के द्वारा लिखी गई है आर्थ शास्रे लिखा गया है चानक्या के द्वारा ठीक है से इनके नाम भी आप याद कि अगला कुक्षिन हमारा है वॉल्स कंस्ट्रक्टिट इन 1994 फोर दा नैशनल गेम्स 1994 आप से पूछा गया है उनीच्ट चुराण में में जो नैशनल गेम्स रास्टरे खेल हुए थे उन में से इन में से कौन सा इक स्टेडियम उसके प्लक्ष जीरी आप देख सकते हैं पूने के अंदर स्टीथ हैं काली बच्टेम्पल सूरी केलाश टैमपल इंद ऑन लाज्जेस्ट को कॉन सी घुफाव के अंदर स्टीथे कैलाश मंदिर या आपको बताना एग कैलाश मंदिर स्टीत है इसे यूनैसको वर्ड हरिटेस साइड की र कि अगला देखते हैं which of the following is not recognized as an intangible cultural heritage by UNESCO UNESCO द्वारा अमुर्थ सांस्कृतिक दर्वर के मान्यता इन में से किसको नहीं दी गई है देखे UNESCO के अंदर भारत में 14th items को रखा गया है 14th की लिस्ट है 14 items को रखा गया है लास्ट जो एड किया गया 14th नंबर वाला जो एड किया गया है वो भी एक्जाम में पूछा जाता है वो है कुम्ब मेला को एड किया गया ठीक है 14th items लिस्ट में रखे गए है तो आप उस लिस्ट को एक बार देख लिए सारे items आपको इसली याद हो जाएंगे उन में से एक है उसका नाम में बता देती हूं सितार वादन वहां पे नहीं है बागी चाहँ निरते कुम्ब मेला योग और कुम्ब मेला को सबसे लास्ट के अंदर एड किया गया है युनेस को ने ठीक है यह चीज़ा आप विया दखती है election commission celebrated its golden jubli in the year election commission जो भारत में चुनाव करवात होती है 1950 के अंदर ठीक है और अधेक कीолотिあनिशन के अंदर क्या होता है एक election commission में एक चीफ एलक्षन कमिशनर होता है ठीक है और दो अतिरिक election commissioner होते हैं दो अतिरिक election commissioner होते हैं इनके नाम curtain के बात करें तो वह इस सवक्त है सुनील अरोडा एन और गानने से एक नाम है शुशील चंद्रा एक का नाम है शुशील चंद्रा और दूसरे का नाम है अशोक लवासा अशोक लवासा यह आपको नियुक्तियां भी यादक में एपॉइंट्मेंट्स भी काफ़ इंपोर्टेंट है और 2001 में इसने अपने स्वन जैनती मनाई है यह दिखी पैब्रिक पॉम एंपी इस रेजिस्टर्ड विदा जी आई टैंग जी आई टैंग को अभी हमने समझाए क्या था जी आई टैंग के साथ पंजीक्रत है मद्यपरदेश के एक पैब्रिक है जो काफे फेमस है और उसका नाम आप सभी को पता होगा उसके सूट सो साडिया बना से कहां की तेलांगना यादत ना याप देख सकते हैं चंदेरी के सूट्स भी आते हैं साड़ी इस भी बनती है बेक्षीट्स भी अगरा अब तो बनने लग गई है विचोप तर फोलेंग इस नोटन नेशनलाइज रास्ट्रिक रित बैंक इन में से नहीं है उसको आपको के पहचानना है सौथ इंडियन बैंक जो है इसका हैड़ कोड़र कहां पे है के रल के अंदर और यह एक प्राइवेट बैंक है ना कि गवर्मेंट बैंक कैसा मेंग है तो सौथ इंडियन बैंक हमारा इस question का आंसर हो जाएगा अगला है expectation is not is the root of all heart attack hurt act is a cured by बहुत ही जिननो किसका गतन है यह जो famous quote है वो किसके द्वारा दिया गया है William Shakespeare के द्वारा option A हमारा सही answer होगा हलंकी इसका कोई proof नहीं है बट फिर भी माना जाता है कि यह William Shakespeare के द्वारा ही लिखा गया है considered one of the best in India Tammy tea garden is the only tea state in the state of भारत के सर्व स्वेस्ट चाय बागानों में से एक टेमी चाय बागान राज्य का एक मात्र चाय बागान है सिक्किम के अंदर Tammy tea garden एक इकलोता tea garden है सिर्फ पूरे सिक्किम में एक ही tea garden है जिसकी जो चाय जो वर्ड फेमस है not even in India but it is also famous worldwide ठीक है और यह किस संबंदी थे टैमी टी गार्डन कहां पर है सिक्किम तो प्शन भी हमारा सही जवाब होगा इसके लिए विच री और टेबल प्लेयर सन इस ऑलसो फेमस तबला प्लेयर हुँ है इस को लैप विद इंटरनेशनल बैंड किस प्रसी तबला वादक के बेटे भी एक तबला वादक है जो अंतरलास्ट्रे बैंड के साथ मिलकर कार्य किया है यह आप से पुछा गया है इनका आंसर क्य क्यों को जहां से नहीं पढ़ते हैं तो लेकिन इसका अंसर होगा उस्ताद अल्ला रखा कान ठीक है ऑप्शन सी हमारा सरी आंसर लेंगे यह आप फोटो देख सकते हैं कि अगला देखे की हूँ वोस्ट इंडियन वीमिन टो विन ऑलम्पिक मैडल आप से कुछन पूचा है कि भारत की पहली महिला जिन्होंने ओलम्पिक में पदक जीता ही आपको बताना है भारत की पहली महिला है करनम मलेश्वरी चोवन किलो कैटेगरी के अंदर यह खेलती है ठीक है और इनको राचिव गांदी खेल रतन पुरसकार से भी संबानित किया गया था उन्नीस सो कि इस दी बायोग्राफियों सचीन तैंदुलकर सचीन तैंदुलकर के आप में कथा आपको चूज करनी है इन में से आंसर होगा हमारा प्लेइंग इट माइव यह एक आत्म कथा है जब इसकी है सचीन तैंदुलकर की ऑप्शन को डिसकस कर लेते हैं टेस्ट ऑफ माई तो यूवरा सिंग से रिलेटीड आप जाएगा ठीक है एज अगेंस्ट ओड यह भी किसकी यह आतम कथा है और किसकी है यह सान्य मिर्जा एक बहुत ही फेमिस टैनिस प्लेयर है हमारे भारत की और सान्य मिर्जा की बायोग्राफिया एस अगेंस्ट ओड्स ठीक है अगला मनाया जाता है यह आप से पूछा गया है आंसर क्या होगा इसके लिए हमारा आंसर देख लेते हैं मौक्ष गुंडम विश्वे शरया ऑप्शन भी हमारा सही आंसर होगा यह क्या है यह मैसूर के अंदर मैसूर के अंदर एक बहुत ही फेमस इंजिनियर थे ठीक है बहुत इनोंने काम किया भारत के लिए अधर दे अधर जो हमारी नियर्भाइक कंट्री उनने रिकार निंके जनम दि बाख्श पे 15 सटमार को मनाया जाता है नैशनल अगया है नेपा नगर आंसर परिशर ओप की अंदर नेपा नगर किसके लिए प्रशाग। आप से पूछा गया है नेपा नगर एक ओधोगी का सबाहल बिदो नियुजर फैक्तरिक लिए अखबारी खाना को प्षण डी खरकर्क आप यार रखेंगे नोस्पीं फैक्तरिक लिए पेमलस prochain है नेपानगर नेपानगर जो मध्यप्रतिश्च के मधर है यह किस नार्टा का एक प्रसिद वाक्या है आपको बताना है यह जिस नार्टा का प्रसिद वाक्या है उस नार्टा का नाम है as you like it option d is the right answer as you like it आप नाम याद रखेंगे अगले question है तमिल नाडु का तीमित त्योहार किसके समान में मनाया जाता है यह आपसे पूछा है एक वीक पहले यह मनाया जाता है और किसके सम्मान में मनाया जाता है द्रॉपदी के सम्मान में तो option c हमारा द्रॉपदी जो है वह सही answer इस question का राइट ब्रदर्स कंप्लीटिड द वर्ल्ड फर्स्ट सक्सेस्फुल कंट्रोल्ड पावर्ड प्लाइट इन राइट बंधों ने दुनिया की पहली सफल नियंद्रित संचालित उडान को कपून किया था यह आपसे पूछा है आंसर क्या होगा इसके लिए कौन से एर में किया है 1903 आप यार रखेंगे संस्कृत प्रेज अतीथी देव भवामी संस्कृत वाक्या अतीथी देव भवाव का अर्थ आइटिंस सभी को पता होगा मच्पन से सुनते आ रहे हैं कि भगवान जो महमान जो होते हैं भगव इंडिया भारत में सरवादी क्रेटिंग वाला नेत्रहीन आपसे प्लेयर का नाम पूछा है यह फोटो देख सकते हैं चैस प्लेयर है और इनका नाम क्या है इनका नाम आपको बताना है दर्पन इनानी नाम है यह गुजरात के वडोद्रा शहर से संबन रखते हैं और इनक book of world record in 2011 2011 में आधरिक तोर पर Guinness book of world records द्वारा संगीत इतिहास में सबसे अधिक recorded कलाकार की रूप में शामिल किया गया है इन्होंने अकेले मतलब यह सो सिंगर है इन्होंने अकेले 11000 recording की हैं जो काफी बड़ी संख्या है और इसी के साथ इनको Guinness book record में Guinness of world records में इनको शामिल किया गया है ग्यारह हजार सोलो इनकी इन्होंने songs record किये हैं ठीक है इनका नाम है आशा भोसले option भी हमारा सही जवाब हगा आशा भोसले इससा राइट यह बिढ़ान और classical singing did पंडित धीम शेन जोषी बिलॉंग में पंडित भीम सेन जोषी जोंच्व घ्री गायन के कि घराने समद्त है उनका पुछा गया है ब्राइट यह करनाट का था अंदर करनाट का से हैं ठीक है और यह करनाट का विखिगर तकर करना भाहना त्सकों आते हुक्त मुझाटा था कि भार् चाहस नहीं जो करते हैं जो भायाले यह क्लास्रीकल मुझेक मुझा सबन्राइब गढते ते अगला देखिए test of my life is an autobiography of अभी हमने पढ़ा है आतमे कथा युवरा सिंग को अभी कैंसर के वजए से उन्होंने जब वह बहार आये उस फेस से तो नहीं आपने आतम कथा लिख किया test of my life option A हमारा सही आंसर होगा ठीक है option A सचीन तैंदुल करके हमने अभी पढ़ी ली है ठीक है अगला देखिए name of right brothers credited with inventing the airplane were right बंदू का नाम बता है जिनने हवाई जहाज के अविशकार का श्रे दिया जाता है उनका श्रे की नहीं दिया जाता है आंसर क्या होगा विलबर और विल नाम में आप याद दखेंगे option B C हमारा सही आंसर होगा वर्ट इस लोन एज हंटर्स मून इंडवेस्ट इन इस इन इंडिया जिसे पश्री में हंटर्स मून कहा जाता है भारत में उसे किस नाम से जाना जाता है आप से पुछा गया है भारत में उसे जान से जाना जाता है करति पूर्णिमा के नाम से कि इसे जाना जाता है कि ज massa पोलें स्टेट इस नौट फेमस फॉर भूत ज़ो लो किया पर ठीक है आप पूछगए है निम्नमे में से कान सा राज्य जोर ढूड काम कर परसिद नहीं है उनका नाम आप से पुछगए है यह जो मिर्च जो है काली मिर्च नोर्थ इस्ट्रन राज्यों मिलती है उन राज्यों के नाम आपको proved to अधर यार दख świe त्याद रूग्ए साथ मी का याद य होगे असंब नागालेंड और मनीपूर नागालेंड और साथ में मनीपूर इन राजयों के अंदर यह famous देखी जाती है तो answer आपके निकल के आ गया है और इससे हमारा गलत एंसर है ऑप्शन ए हमारा इस question के लिए हमारा सही answer है तो option-a हमारा question का सही जवाब है अगला देवानगरी लीपी से विक्सित हुई इन में से कौन से जो है लीपी वो देवानगरी लीपी से विक्सित हुई आप से पूचा है स्वरी देवानगरी किसे वाल हुई है उस स्क्रिप्ट का नाव आप से पूचा है यह वाल हुई है ब्रहमी स्क्रिप्ट से ऑप्शन ए आप इस और हर नेम इज उन्हाद को बता नाम जिनों ने कथे और कथेकलिका अजयर निर्टे रूप में विलै कियाँ और उन्हें दो 1906 में मेरा संगीत नाटे का कार्डमी पुरसकार और पदम किया गें उनका नाम बताना है किस राजय का लोक न्रत्य पुंग चोला में पहचाना है पुंग चोला में तरीके का डांस होता है जो मेल ओ फीमिल दोनों के द्वारा किया जाता है और ड्रम्स के साथ प्ले होता है ड्रम्स की साउंड गुंजता है चारोर और एक किसी संबंदित है कौन से राजे से मनीपूर से ठीक है मनीपूरी डांस ही होता है तो option B हमारा question के लिए डांसर होगा तो first question हमारा है कि the SPI recommends the government to opt for the unconditional cash transfer to farmers to elevate agrarian distress rather than universal basic income scheme आपको बताना है कि नामक भारती स्टेट बैंक की रिपोर्ट से अनुसार सरकार को किसानों के संकट को कम करने के लिए यूनिवर्सल बेसिक आय जो है योजना की बजाए शर्त रहित नगत हस्तान तरण को अपनाना चाहिए आपको यहां पे नाम बताना है आप सभी को पता है कि अग्रेरियन डिस्ट्रस बहुत होता है किसानों की जो समस्याय बढ़ती जाती है उनके हाला जो है वो खराब होते जाते हैं ठीक है तो यहां पे आपको बताना है कि आर भी स्टेट बैंक ओफ इंडिया जो है उसने एक रिपोर्ट में ये बताया था कि हमें युनिवर्सल बेसिक इंकम की जगाए हमें अधा अनकंडिशनल कैस्ट रांसर फार्मर्स के लिए लाना चाहिए तो इसका आपको आप्शन चूज करना है सही आंसर क्या होगा इसका आंसर है इको रैप एक टर्म है कि रिपोर्ट का नाम है जो रिपोर्ट इन्हों स्कीम के बारें बताना है कि को राष्टे सर पर लागू करना वहवारी नहीं है क्योंकि विहार, जार्खन, गुजरात, तमिलनाडू, सहीत, कई राज्यों में अभी भूमी आगडू का डिजिटल होना बाकी है ठीक है एक स्कीम का नाम है जिस स्कीम का नाम है रायतू बंदू योजना ठीक है रायतू बंदू योजना नामा के एक स्कीम है और यह किसके लिए लाई गई है कि डारेट इन्वेस्टमेंट स्कीम है कि जो भी कैश मिलेगा किसानों को डारेट उनके अकाउंट में दिया जाएग यह सब इन में क्या है कि जो भूमी आकड़ा है उनका डिजिटल हुआ नहीं है तो जब डिजिटाइजेशन हो जाएगा तो सारी चीज़े जो है एक दूसरे से लिंक हो जाएंगी तो इस किन का नाम क्या है रायतू बंदू योजना तो ऑप्शन सी जो है आपका सही आंसर हो और यह जो यात्रा करवाई जाते निस योजना के अंदर यह पूरी तरह ऐसे गौवर्मेंट के दुवारा स्पॉंसर होती एक तो यह चीज़ है इसके अंदर पीपल ऑफ इंडियन ओरिजन एंड गिर्मिटियास कंट्रीज और गिवन प्रायरिटी तो इस स्कीम के अंदर देशों के लोगों को प्रायरिटि दी जाती है ऐसे अंदर पहिछान होगा आपकोंके सारे नम पता होना चाहिए तो नाम ना आपको हम बता देती हूं तो एक्जाम में कोई भी जैसे option चेंज करके आए तो आप उसको identify कर सकते हैं इस answer इसका हम देख लेते हैं ऑस्ट्रिया जो है वह एक गिलमीटिया देश नहीं है ठीक है तो हमारा राइट अंसर तो हो गया भी अब उन कंट्रिय का नाम ठझाल फड़ रें ठीक हैंश कर नाम एक तो मौरिशस हुआ फीज फेजी वा ठीक है गयाना हुआ है जो इन आम आपको बटा रही हैं हूं यह नाम जो है कांफ इंप закончite यहांद यह और टोबैको तोबैको और सूरी नाम यह जो नाम आपको यह थोड़ा सरं मांक में होना चाहिए फिर ऑप्शन जो आएंगे आप उसमें से चूज कर सकते हैं ठीक है ऑप्शन भी हमारा सही आंसर अगला देखो रोयल टॉम्स ऑफ गॉलकंडा दा स्नेक चार्मर एंड़ क्वीन्स राइवल आप पॉयम्स वाई कुछ पॉयम्स के नाम दिये जैसे कि गॉलकॉंडा कि शाही मगबरे सपेरा राही की प्रतिद्वन दिया कुछ कवीताओं के नाम है तो इन कवीताओं को किसके दौरा लिख गया है सरोजनी नाइडु के दौरा सोचन वी जो हमारा राइट आउसर सरोजनी नाइडु कौ नाइडु को ना अट एंगल ऑप dietlo कहां जाता है तो आपको यह चीज भी यहां पर यार दखने है ठीक है अगले क्योशन पर बढ़ते ही आप उनकी फोटो रेख सकते हैं नाइट एंडिया भी ने कहां जाता है यह निकनेम भी जो है ना काफी इंपोर्टन एक्जाम में पुछ जाने की समभवना होती है ठीक है कि एविएर अरॉयर आंटीग वर्ड इंटरनेशनल गर्लच साथ डीरेट जाता है दुनिया भर में हर वर्ष अंत्रवाली का दिवस का मनाया जाता है आप से पूछा है अंत्र लाष बाली का दिवस और एक एक पूछते हैं कि राष्टे बाली का दिवस इन दोनों चीजो हमेरे थोड़ा सा डिफ्रेंस है तो कंफ्यूजन होने की चांसिस जादा होते हैं थोड़ी से सिमिलर टर्म्स है ठीक है इंटरनेशनल की बात करेंगे पहले इंटरनेशनल का देख लेते हम ठीक है इंटरनेशनल गर्ला दे कर मना जाता है ग्यारा ओंड कब मना जाता है 11 अक्तोबर को आपको याद अखना है ठीक है और अगर नैशनल गौल्ड डे की बात की जाती तो इन दोने चीज़ों में कान्प्यूजन की चांस जाता होते हैं यह चाहिशनल कभ वहता है 24 जैन को इनटरनेशनल होता है 11 ओक्तोबर को ठीक है अगे किसे में मुव करते हैं कि हुनर हाट जो है का लक्षय रखने वाली हुनर हाट प्रदर्श्निया भारत के में मास्टर कारेगरों की विरासत और अंतररास्ट्रे ब्रांडिंग में एक महत्रपुन भूमिका निमाती है ठीक है आपको यह बताना है कि इसका एम जो है हुन हाट का मकसर लिए कि छोटे जो आर्टिशन सब्सक्राइशं को होगि इसका एम क्या है हुनर हाट का कि हर एक इंसान का देवल्प्मेंट के साथ हो विड डिग्निटी के साथ तो option C जो है वो हमारा राइट आंसर है ठीक है मीराबाई चानु एंड विराट कॉहली आर गिवन कौन सा अवोर्ड दिया गया है विराट कॉहली को और मीराबाई चानु को विराट कॉली को तो एक बहुती वेल नोन नेम है आप जानते ही होंगे ठीक है उन्नी सो इकान में बानमे के में इस को शुरू किया गया था राजी रुगांदी खेल रतन को ठीक है अब एक्जाम में यह पूछा जाता है कि इस पहले ऐसे इंसान का नाम बताए जिनको इस अवोर्ड से सम्वानित किया गया था तो इसका सही आंसर होगा हमारे जो जो चैस चेर्मेन फॉर्टेश सी डॉक्स एंड इस टीम नॉट ऑबीज बट स्लिंग पीपल जो है इसके शिकार हो जाते हैं तो डाइबिटेश की प्रोब्लम जो है वो काफी बहुत ज्यादा है इंडिया में तो डाइबिटेश टू जो है टाइप टू मधु में जो है वो ना के सिफ मोटे लोग बलकी पतले लोग उससे बहुत जल्दी इस प्रेक्ट हो जाते हैं तो टाइप टू डाइबिटेश आपको यह तक में अगला देखो कि एपिक पोयम राम चरित्रमानस वाज रिटन बाए राम चरित्रमानस की रचना किस नहीं की थी ठीक है एक कुशन प्रशाषन प्रणाली की कुशलता में गर्दी करने के लिए आएकर विभार की किस पर्योजना को मनजूरी दी गई है यह आपको बताना है तो नरेंदर मोदी जिने जो हमारे रायम निस्टर है उन्होंने क्या किया है फॉर लैक करोड का एक प्रोजेक्ट स्टार्ड किया गयए है जिसका नाम आपको बता देती हूं तो आंसर हमारा क्या होगा उसके लिए आंसर देख रहेते हैं आंसर होगा हमारा इंटेग्रेटिड इफाइलिंग कि जितने भी इंकम टेक्स का जो भी काम है वो सारे इफ होंगे मतलब इलेक्रोनिक फॉर्म में होंगे जिससे ही करफशन के चांसर घर जाते हैं इंटेग्रेटिड इफाइलिंग एंड सेंट्रलाइज प्रोसेसिंग सेंटर 2.0 आपको यहाद अप्शन एजो है वो हमारा सही जवाब है कि सभी जो भी इफाइलिंग है जितने भी लेक्रोनिक्स फाइल है इंकम टेक्स की उनको इंटेग्रेट किया जाएगा जोड़ा जाएगा ठीक है तो अप्शन ए हमारा स्वेशन के लिए सही जवाब है यह एक प्रोजेक्ट है जो कि यूनियन गर्वर्मेंट के द्वारा स्टार्ट किया गया है ठीक है ही छारो मेले जो है समय समय पर बारी-बारी से ऐंक चायोजी को पहचाना है एक पड़ता है most famous जगह आप सभी को पता होगा अलाबगाई अलाबाद में कहां प्रयाग राज में ठीक है एक तो यह दूसरा होता है नासित में हरी तीस रहन होता है टेस्टर होता है जहां आप गर गंगा है सही जवाब है बाग कि आप देख सकते हरी द्वार हुआ उजेन हुआ प्रयाग राज हुआ ठीक है यह सारे चारों नाम आपको यादक मैं कुम मेला जो हैं चारों स्थानों पर और गनाईज किया जाता है अगला देखते हैं कि इद एक पॉयम इंदा संस्कृत महाकाविय स्टाइल और राइफ and निर्वान और गृता बुध भूष आश्वगोश के दौरा रचित एक प्राप्ति का वर्नन है तो उसका महाकाविय क्यों संस्कृत में लिखा गया है किसने लिखा है उनके रैटर का नाम आपको जाना बहुत जरूरी है अश्वे घोष नाम आपको यादखना ठीक है और उन्होंने जो लिखा है जो पॉयम लिखी है उसका नाम क्या है बुद्ध चरित्र यह मतलब बुद्ध के बारे में जो चीज़े दी गहीं उनके जनम और निर्वान प्राप्ति से संबंदित उन सभी का व यह बुक लिखी गई है जौन हिक्स के द्वारा इसके द्वारा लिखी है जौन हिक्स याद रखोगे करके एक नाम याद रखना है दबुक कैपिटल एंड ग्रोथ इस रेटन वाए जौन हिक्स ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर यह कवर पीज आप देख सकते हैं इसक कब मनाया जाता है जोबीजनवधिए को ठीक है यहां पर रिवाइस कर लेते हैं कि इंटरनाशनल इंटरनाशनल गर्ग्स चाल्डेक मानाया जाता है 11 अक्टमर को ठीक है यहां पर दोनों चीज़े हमारी अगे बढ़ते हैं हुआ है इंडिया फोर्स्ट मिशन ऑन चंव रियान वन वा स्टार्टिड फोम चंदरमा भारत का पहला नुशन था आप से पूछा रहा है चंद्रयान वन की शुरूआत होती है आंद्र प्रधेश-णर प्रदेश में जग़ा है जिसका नाम है श्री हरी कोटा श्री हरी कोट प्रदेश के अंदर प्रदेश के अंदर है आगले कुशन पर बढ़ते हैं पैठनी महारास्टर की एक शैली है पैठनी महारास्टर पैठनी क्या है आपको पता होना चाहिए पैठनी जो है कि मतलब सिल्क टाइप प्रोड़क्ट है जैसे कि सारिया वगेरा बनती इसके कला सोरी कला का फॉर्म है जिसमें की सारिया सूट्स बनते हैं और बहुत ही एक साइन सिल्क वहां यूज की जाती है और यह कि सूट और सारीज में सिल्क यूज किया जाता तो आंसर हमारा सीधा से हो गया है कि टेक्स्टाइल वीविंग की कपड़ा बुनाई में यूज होती ठीक और कहां की फेमें से यह कुशन अल्टनेटिव भी आता है कि पैठनी जो है यह कौन से रज्जे से संबंद रखती ह यह तो महारास्टर नाम भी आपको याद होना चाहिए दोनों तरीके से कुशन आता है इंडिया और डेस्ट ऑपरेटिंग रिफाइनरी इस भारत के सबसे पुरानी रिफाइनरी कहां पे सित है और यह सिर्फ भारत की नहीं बल्कि पूरे एश्या के सबसे पूरानी और सबसे पुरानी रिफाइनरी है पूरे एश्या की और यह कहां पे सिता असम राज्या के अंदर एक जगह है डिगवोई ठीक है डिगवोई और अगर ऑप्शन में असम दिया होता तो भी आप कंफ्यूज नहीं होते दोनों ही चीज़े आपको याद रख नहीं ठीक है उनी सबसे जादा है वह है भारत पैट्रोलियम ठीक है तो यह दोनों चीज़ों में आपको याद अखना है किन तीनों की भागेदारी रही है इसके अंदर भारत पैट्रोलियम का जो परसंटेज है शेरिंग का कॉंट्रिबिशन का वह सबसे जादा है ठीक है इसलिए इस तरीके से पूछा गया है भारत पैट्रोलियम हमारा सही आंसर है विच एक्स प्राइम मिनिस्टर इंडिया इस दोने चानक्य ओफ मोडन इंडिया भारत के किस पूरु प्रधान मंतरी को आधुनिक भारत के चानक्य की रूप में जाना जाता है ठीक है तो यह टैग जिनको दिया गया है उन्हें क्या कहा जाता है फादर ओफ नंबर के प्राइम मिनिस्टर भी रहे हुए ठीक है यह चीज़ आता दों से राज्ज्य से संबंध रखते हैं ठीक है और इनको कहा जाता है कि आधुनिक भारत के चानक्य की रूप में जाना जाता है क्योंकि इन्होंने काफिस भारों में भारत के अर्थव्वेश्ता के काफी सुधारों के रूप में इन्होंने काम किया है तो पीवी नर्स इमार राओ इस लॉल ऐसा चानक्योप मोडन इंडिया अगली क्वेशन की तरफ बढ़ते हैं कि गोतम गंभीर में इस वन डे इंटरनेशनल डेबुट इन 2003 इन गोतम गंभीर ने 2003 में अपना एक दिवस्य अंतरास्टे डेब्यू कहां प्रेकिया आपसे पूछी गई है यह उन्होंने किया था धाका के अंदर किसके अगेंस्ट जो पहला टेस्ट मैच उन्होंने खेला था वो खेला था ऑस्टेलिया के अगेंस्ट ठीक हालंकि यह इतना इंपोर्टेंट यह उस्टेलिया आपको याद नहीं रखना है आपको जो चीज यादखनी है वह यादखनी है बांगलादेश में धाकर यादखना है ठीक है अगला के बढ़ते हैं मर्चिर ओप विद बैंक ऑफ वरोदा विल मेंग इट थर्ड लाजस्ट बैंक इन इंडिया बैंक ऑफ ब बीजन बच्चों को नहीं पथा उनको पता लग जाना चाहिए तो कौन्से बैंक का यहाँ पर मर्जर किया गया की speech देना बैंक और विजा बैंक का जो है मर्जर करके जो भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक बन गया है देना बैंक और विज़ेया बैंक का विलै वा है तो आपको आश्षर क्या तो आपने सर्विस में एक दिन का ओफ नहीं लिया है तो आप इनके डेडिकेशन देख सकते हैं कि काम के लिए कितना अच्छा डेडिकेशन इनका है ऑप्शन एह हमारा सही आंसर है ठीक है अगले कोईशन भी काफ इंटरस्टिंग है कि नेम दी कॉंग्रेस लीडर हूँ इस और हर एक्स्ट्रा ओर्डिनरी औरेटरी स्किल्स औरेटरी स्किल्स होती है कि बोलने की कला की जो आपके बोलने की स्किल्स है वह बहुत ही मतलब ऐस अधारन है आपको उसे कॉंग्रेस लीडर का नाम यहां पर चूज करना है तो शशी थरूर इस क्वेशन का अंसर आप सभी को गता शशी थरूर की जो इंग्लीश हो काफी बहुत ही ज्यादा है बहुत अच्छी है और इनके एक्जाम में क्वेशन आता है इंसे इस भी होते हैं इस एंग्लीश जो वोकैब जो है उनकी लिए जाने जाता है बहुत यह अच्छी इंग्लीश के लिए जाने जाता है अगले क्वेशन पर मुँव करते हैं कि इस ए ग्लोबल अनलेटिकल कंपनी डेट प्रवाइट रेटिंग रिसर्च एस वैल आपको इसम करते हैं कि इस नाम है क्रिसल एक कंपणी है कि जितने और सारी कंपनी जहां है अब हमें कैसा पता लगा लगेगा कि कोई कंपनी कितना अच्छा काम कर रही है अगर उसकी रेटिंग जैसे हम जो मैटो से इचिए पर रेटिंग से टेक्री इस रेस्पर नेटिश को तो वैस इसने क्या होता है कि हमें परफॉमेंस का पता है परफॉमेंस की सब्सक्राइब और तो क्रेंट के समय है Bros कि वर्ट इस वर्ट इस रोएडियो आपको एक टर्म दीगे रोएडियो अभी करेंट अफेर्स में रहा था काफी यह शब्द जो है सुनने को मिला था इसका मतलब क्या होता है कौन से शहर में इसको शुरुआत की गई है पूने के अंदर शुरुआत की यह है क्या यह एक र आपको यह नाम जोथ करना है कि जिन्हों ने ने इंदरप्रस्त माता या चतुर डांडी संप्रदाय नामों संगीत विद्या की नई प्रणाली की शुरुवात किये थी आपको बताना है ठीक है इसका सही जवाब क्या होगा हमारा आमिर खुश्रो ऑप्शन दी जो है वह हमारा राइट आंसर होगा इन्होंने ही जो एक म प्रणाली की खोज की थी इसका नाम है इंदरप्रस्त माता या चतुर डांडी तो किसके द्वारा खोज हुए आमिर खुश्रो के द्वारा काफी फेमस पोईट रहे हमारे मेडिवल हिस्ट्री की बात करें तो आप्शन डी जो है वह हमारा सही जवाब है ठीक है वाट इस प्रोक्सिमेट प्लेइंग टाइम और फुल वर्जियन ऐन्टिया नेशनल आंथम भारतिया रस्त गान के पून संसकरन के गायन की अनुमान इत्समा विधिक कितनी है कितना जो है एप्रोक्सिमेट प्लेइंग टाइंग है तो हम सभी को पता होगा कि 52 सेकेंद्स जो है वह हमारा प्लेंग टाइम है नेशनल एंथम यह तो हुई टाइम की बात अब एक दो इंपोर्टन चीज देख लेते हैं इसके बारे में एक्जामन कुशन यह आता है कि पब्लीक लिए अगर बात करें कि सब के सामें पब्लीक लिए पहली बार नेशनल एंथम को कब गाया गया अगर यह पुछा जाए आप से 27 दिसमवर का गंशायशन में नेशनल कोङरेस का host session में कॉलकर तस Еक्शन सेस्टे के अंदर इसको गाया गया था ठीक है और कितना टाइम होता है इसका प्लेंग प्लेंग ट्रैम होता है ठीक है बेसिकली जो इसको कंपोस्ट किया गया था तो बंगाली में किया बाद में इसका जो हिंदी वाला संस्क्रन आता है बट इसका मुख्य रूप जो शुरुआत में इसको लिखा गया था अगला देखिए विच आप दी फॉलेंग इस नौटा पॉइंट ऑन दी बॉर्डर ऑफ इंडिया निमलिकित में से कौन सा भारत पाकिसान सिमावा पर एक पारगमन बिंदू नहीं है ठीक है देखिए गंडा सिंग वाला ये भी एक बॉर्डर पॉइंट है वागा बॉर्डर का नाम भी आपने सुनाए सीकर कोई नाम नहीं है स ठीक है अगला क्विशन देखते हैं वर्ट हुई इस दी ऑफ गोदान गोदान एक बहुती फीमस नौबल है लिखी गई है तो गोदान के ऑथर पुछे गए हैं कि लेख़ कौन है ठीक है गोदान में क्या बताया है कैसे गाम के गरीव लोगों का सोशन होता है एक्स्प्र चंद के दुवारा यह लिखी गई थी इनके लिखते ठीक है हमारा आंसर यह हो जाएगा अगले कुशन पर देखते हैं अगले कुशन हमारा है कि संद कभी रिसीवड ही स्प्रिच्वल ट्रेनिंग फ्रॉम हीज पर्सेप्टर नेम संद कभीर ने अपना अध्यात्मिक पर भी जो गुरू थे वह कौन थे रामानंद रामानंद संद कभीर के गुरू थे ठीक है और क्या है मतलब इनकी फिलोस्पी पुछी आती है चाहते है लेकिन जो है वह अपना शिष्चे किसी कुब बना ना नहीं चाते थे एक दिन क्या हुआ हुआ कि संद कबीर इनके पैरों में गिर गर उन्होंने राम राम बोलना शुरू कर दिया गया एकदम से रामानंद जो है इतना मतलब एकसाइट हो गए कि कोई भगवान राम का नाम मेरा है जो मतलब उन्हें जानता भी नहीं है ठीक है तो इसी एक कहानी माने जाती है इसी कहानी जैसे उन्होंने राम राम का नाम लिया तो संथ कभीर को उन्होंने अपना शिश्य बना लिया तो रामा नंद जो है वो शिश्य किसके थे कभीर के सौरी कभीर के गुरू थे ठीक है यह हमारा अंसर है निमन लिकित में इसे आपको बताना है कि नोने अपने नोकर शाही करियर में भारत के मुख्या आर्तिक सलाकार की भूमी गनी भाई है भारतिय रिजर्व बैंक के गवर्नर भी रहे हैं और योजना आयोग के प्रमुक्ति सभी तीनों पदों पर कारिये किया है तो उन पर्सनालेटी का नाम आपको बताना है उनका नाम है मनुहां सी जो है वह हमारा राइट आंसर हो जाएगा ठीक है इसी वह सब्सक्राइबी विक्तरा है और तो तो हम से परशिय में जिवार कहे रहे हैं जो जैरुसेलम की जो पूरानी सीटी है वहां पर एक बॉल मौझूद है जहां पर लोग प्रेयर्स करते हैं मानते हैं कि यहां पर भगवान है तो यहूदी धरम के लोग वहां पर समब्वन्दी यहूदियों से ऑप्षिन आ जो है हमारा सही आंसर होगा ठीक है अगला देखिए is referred to as the father of Indian Civil Aviation को भारत के नागरेक उडियन का जनक माना जाता है किसको माना जाता ही आप से पूछा गया इसके लिए सही आंसर क्या होगा हमारा दाइट आंसर होगा जहांगी रतंची दादा भाई टाटा ओप्शन ए जो है वह हमारा सही आंसर है इन्हीं माना जाता है पादा रोपती इंडियन सीविल एविएशन अगले क्यूशन में बढ़ते हैं लॉकली नॉन एज वल्लम कली इस ट्रेडिशनल गेम मेंली कंड़क्टी डूरिंग दा हार्वेस्ट फेस्टिवल ओनम इन के रला ठीक है वल्लम कली क्या होता है देखिए जब ओनम फेस्टिवल बहुती फेमस जाती है वो ट्रेस को कॉप्शन ए जो है हमारा राइट आंसर होगा ठीक है ऑप्शन एजो है राइट आंसर है विच ओफ दी पॉलिंग इस नोटा पार्ट ओफ इंडियास फॉर्स इंडिजिनस एंटी नुक्लियर मेडिकल किट भारत के सबसे पहले सवदेशी मतलब पू परमानु आकरमन होता है तो हम क्या कर टेबलेट्स दे सकते हैं और यूज कर सकते हैं वह पूरी किट है और इस लिस्ट के अंदर 25 आइटम्स आप पच्छीस आइटम्स को ता याद नहीं रख सकते हैं तो आप उस लिस्टे एक वाप गो तुरू कर लेंगे आप थोड़ा तो खारा पानी का या सेलाइन सोलिशन का वहां पर कोई रोल नहीं होता है तो ऑप्शन जो है वह हमारा राइट आंसर है आर डिवाइड़ इंटो तू मेजर सेक्स दैट इस दिगंबर और श्वेतामर में विभाजित किया जाता है कौन से धरम को यह आप से पूछा गया है आपको जैन है मराठी मराठा है पार्सी है बोद धरम को दो उनके संप्रायदों में संप्रेदाय में होते हैं दिगंब को आफित पुरसकार के पहले प्राप्त करथा कौन थे उन का नाम आप से पूछा गया है फ्रकृत जादा यह उन्हों को यह नहीं जीते है ञार पार ट्राप क्ल नाम जी दो नाम है महाकवी जी महाकवी के नाम से जाना जाता है और यह जो है पहला ग्यानपीट प्रसकार जो है इन्हें दिया गया था ठीक है अगले सच्छीन तहंदुलकर ने अपना शोमा सतक स्टेडियम में लगा इसे बहुत तरीकों से पुछा जाता है कि कब लगाया डेट क्या थी कौन से मैच में उन्हें लगाया कौन सी कंट्री के अगेंस्ट केल रही थी इंडिया और कौन से स्टेडियम में लगाया तो यहां पर पूछी जाती है कि कौन सी कंट्री के अगेंस्ट उन्हें लगाया तो कौन सी कंट्री के अगेंस्ट लगाया बांगलादेश ठीक है यह दोनों चीज़े आपको यादक में ऑप्शन सी जो है वह हमारा राइट आंसर है इस क्वेशन का अगला देखो कि वाज के बाद 1952 के अंदर जो ओलम्पिक्स हुए थे हैं लिंस्की के अंदर ऑलम्पिक्स हुए थे समर ओलम्पिक्स वहां पे जो भारत की तरफ से पहला व्यक्तिगत ओलम्पिक पदक जिन्होंने जीता है उनका नाम है केडी जादव केड़ी जादव ने कौन से फिल्ड में ज अब देखो अगर पूछा जाए कि सब्तंत्र भारत का ओलम्पिक्स में पहला पदक जीतने वाले मतलब आपको बताना है तीम यहां पे तो हुई कि व्यक्तिकत पदक जीता तो होकी की टीम ने भारत के लिए पदक जीता था ठीक है एक और क्वेशन नाम आपको दिया गया सब्तंत्र भारत के इन्हों ने सब्तंत्र भारत के टाइम पे नहीं नहीं नींसों के उडिर यह भारत तो बहुत में आजाद हुआ है थो फिटक लेंस नाम पर क्वेशन ऑग्ले पर बढ़ते है और लाजसे दिशा आसके यह आपको बताना है कि एक सर्विस है क्या है हो जाता है कभी refund नहीं हो पाता काफी चीज़ें हो जाते हैं तो उन सब चीजों का सोलुक्षिन करने के लिए एक उन्होंने स्टार्ट किया है जिसका नाम है कि है कि आपके क्यों पूछना है आपको इंडिन रेलवेस की साइट पे तो आप इसे पूछोंगे आस्क दिशा से पूछोंगे ठीक और यह क्या है इस भारतिय रेल्वेजर की वैबसाइट पर एक चैट वोट है जो कि आपकी क्योंडेंट्स को हैंडल करेगा ठीक है तो इसके के द्वारा शुरू कि रही इंडियन रेलवे के द्वारा तो अप्शन बी जो है वह हमारे स्क्रेशन का सही जवाब है और या आर्टिफिशल इंटलिजेंस के बेस्ट है दूसरा की बहुत सारी लेंग्वेजिस वहां पर ये लेख सब्रब्स कोई भी लैंगुड से सीटें से ऑपसे पूणलिग जाता है । Wednesday के लोए हूंस अंधिक अ जॉन ね किया जाता है इसमें काफी रिती रिवाज भी परफॉर्म किया जाते हैं और यह मनाया जाता है नागलेंड में ऑप्शन सी सही आंसर होगा नागलेंड में ठीक है नागलेंड का एक बहुत ही फेमस एक फेस्टिवल है जिसका नाम है होन बिल फेस्टिवल जो एक्जाम में का तो यह बताना है यह बुक आपको गीवन है यहां पर यह ओटो बायोग्राफिय जीवनी है दलाई लामा की ओप्शन एक राइट आंसर हो जाएगा ठीक है यह एक जीवनी है जो कि 1991 में पब्लिश हुई थी तो जो 14 दलाई लामा है 14 नमबर के जो दलाई लामा है उनकी यह ओ पोटो बायोग्रेफी है तो फ्रीडम इनिंग्साइल किससे रिलेटिड है दलाई लामा ओप्शन एक राइट आंसर है ठीक है अगला देखो इन विच ओप्ती फोलिंग स्टेट दा उगारी फेस्टिवल इस कंसीडर इंपोर्टेंट निमनलिखित में से किस राज्य में उगादी त्योहार को महतोपूर्ण समझा जाता है कौन से स्टेट में फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है वह आपसे पूछा गया ठीक है इस फेस्टिवल का एक दूसरा नाम यह जिसे कहते हैं गुडी पडवा गुडी पाडवा या गुडी पडवा कहते हैं यह एक जेत्र माह आता है उस वक्त नया वर्ष मनाया जाता है जिसे गुरी पढ़वा कहते हैं वहां के लोकल लेंग्विज में या उगादी चुहार को के नाम से जाना जाता है अब ऑप्शन में कौन से गिवन है करनार्टक, आंध्रपरदेश और तेलांगना इन तीनों में से इन तीनों के अंदर उगादी फेस्टिवल सेलिबेट किया जाता है ठीक है और कौन से मन्थ में किया जाता है चेस्टर के महिने में आप देखो अदनाचर प्रदेश के अंदर एक बहुती फेमर्स फेस्टिवल है जो मनाया जाता है उसका नाम है लोसर क्या नाम है लोसर हमने पिछले question में भी देखा और एक होन बिल festival काफी बात पूछा जाता है तो होन बिल festival आपको यार दखना है ठीक है अगला देखो How many players are there in Koko? Koko के एक game में कितने खिलारी होते हैं? Koko एक प्रकारटर game है जिसके अंदर total players कितने होते हैं? लेकिन जो players खेलते हैं वो होते हैं 9 players होते हैं जो active players होते हैं 3 players जो है वो extra होते हैं माली जी तिसी को चोट लग जाती है या change करना पड़ जाए तो तीन players को extra रखा जाता है लेकिन total players कितने होते हैं 12 होते हैं यह आपको number यहाँ पर याद दखना है ठीक है? कोको का पूछा जाता है क्होकी का भी काफी बार आता है क्होकी में 11 players होते हैं होकी के साथ covereddy काभड़ यह तो काफी common game हैं चुछ मेंगे के अंदर होते हैं 11штровिा लगा देख्यें ayam k नाम आप पो दिया गया है इनका संब्ध कौन से खियल से आपसे पूछा गया है यह एक जिमनास्ट है जिमनास्टिक करते हैं option A right answer और इनकी जो आयू है वो मात्र ये 24 वर्ष की है प्रांटी नायक श्रीज सब फीमेल और ये बताना और ये बताना आपको ये जस्ट 24 येर्स की है कौन से इनका संबंध है कौन से भारत के राज्य से पस्चिम बंगॉल से संबंध रखती है जिक और इनकी आयू मात्र चोबि ये इस योजना का मुख्य जो दिये जाए ये इस योजना का मुख्य जो देश्य था ये उदेश्य कब तक है कि 20 मिलियन घर बनाने का उदेश्य है कि 20 मिलियन जो बेरोज का जो घर जिनके पास घर नहीं है उनको घर प्रोवाइड किया जाएगा कब तक 2022 यह इस योजना का एम है तो 2022 यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस यहां पर इस क्लासिकल डानसर जिसका नाम है तिक को चिपूरी याद दखना ओडी सका क्या है ओडीसी असंद का एक बहुत ही फेमस डांस इसे भी हूँ यह बतावी चुकी है आपको मैं बार बर क्यों रिपीट करें भी हूँ क्योंकि काफी बार एक्वाद में आ चुका है तो इसलिए आपको याद दखना चाहिए और जिसका दूसरा नाम है मनीपुरी डांस आंसर होगा मनीपुर अगला देखिए दुरोनचारिय अवर्ड इस डिलेटिटी विच पिल दुरौनचारिय पुरसकार का संबढ़ कौन से छेतर से हैं द्रोनचार ये जो है इस पुरसकार का सम्बंध है स्पोर्ट से option D सही answer होगा तो जो भी sports जितने भी games उनके coaches होते हैं उनको ये जो select होते हैं coach उनको द्रोनचार पुरसकार से सम्बंध किया जाता ठीक है तो option D sports से इसका सम्बंध है पास लाग के राशी इसके अंदर दी जाती है तो option D या दखना sports के क्ल्ट से ये सम्बंध है अगला देखिए AIDS Day के बार में पुछा है कि World AIDS Day is celebrated on which day कौन से दिवस पर विश्व AIDS दिवस मनाया जाता है ये day मनाया जाता है 1st of December option B आप बात करते हैं कि 2018 का अभी हाँ 19 हो चुका है तो इसका theme क्या था ये theme जो मैं आपको बता रहे हूं ये 2019 का theme है इसका theme था Communities Make Difference तिक है क्या theme था Communities Make Difference ये इसका theme था Theme भी आपको याद दखना है 1st December को विश्व AIDS दिवस मनाया जाता है चिक है clear है चली आगे बढ़ते हैं Which organization publishes World Development Report कौन सा संगठन ऐसा है तो विश्व विकास रिपोर्ट को प्रकाशित करता है चिक है तो कुछ जो international organization है वो क्या करते हैं कुछ reports निकालते हैं उसके पूरे विश्व के सारे data उसके अंदर होते हैं तो ऐसी एक report का नाम है जिसका नाम है विश्व विकास रिपोर्ट Development Report किसके द्वारा निकाले जाती है World Bank के द्वारा Option D सही आंसर होगा World Bank के द्वारा एक और report भी निकाले जाती है जिसका नाम होगा Global Global Economic Prospectus ये भी आपको यार दखना है IMF के द्वारा जो सबसे important report निकाले जाती है जो एक्जाम में काफी बात पुछी भी गई है वो है यार दखना World Economic Outlook ये किसके द्वारा कौन इसको रिलीज करता है IMF इसको रिलीज करता है इसके साथ एक और इसकी important report है जो है Global Financial Global मैं यहाँ पर नहीं लिख रही हूँ आपको Global Financial Stability Report ये कौन रिलीज करता है ये भी IMF रिलीज करता है Global Financial Stability Report ठीक है ये आपको समझने आ रहा यहाँ पर स्पेस कम है तो मैं सबसे उपर आपको Blue Color में लिख गेटने हूँ जो IMF की जो दूसरी report है उसका नाम है Global Financial Stability Report ठीक है ये कौन रिलीज करता है ये भी IMF के द्वारा ही रिलीज होती है और ये World Economic Outlook भी IMF के द्वारा ही रिलीज होती है World Economic Forum की हम बात करें तो यहाँ से जो report रिलीज होती है उस report करना में आपको यहाँ लिख जेती हूँ तो ये रिस्क ग्लोबल रिपोर्ट ठीक है तो ये कौन रिलीज करता है World Economic Forum रिलीज करता हूँ दूसरी report इसके द्वाराज एक्जाम में पूछी जा सकती है वो है Human Capital Report ठीक है IMF के दो report मैंने बताई है एक तो सबसे उपर आपको लिखी गई है Global Financial Stability Report Second है World Economic Outlook World Economic Outlook काफी important है इसको तो आपको यादख नहीं है World Economic Forum की बात करें तो Human Capital Report निकाले जाती हो Global Risk Report ठीक है Global Risk Report निकाले जाती हो Human Capital Report W.E.F.K. द्वाराज मिये रहे चलिए आगे बढ़ते हैं Next Question है Which Award is often referred to as The Nobel Prize of Architecture किस पुरसकार को अक्सर वास्तो शिर्प का Nobel पुरसकार कहा जाता है ये फिल्ड आर्किटेक्ट्चर के फिल्ड में दिया जाता है तो इस पुरसकार का नाम है Option A पुरसकार Option A जो है वो सही आंसर हो जाएगा ठीक है अब Important Questions यहाँ पर देख लेते हैं कि 2019 का जो एवोर्ड मिला है ये किसे मिला है तो ये मिला है अराता इसो जाकी को अराता इसो जाकी कहां के आर्किटेक्ट है तो ये जापान से सम्बंद रखते हो 2019 का अवोर्ड इन्हें दिया गया है अराता इसो जाकी को अब बात करते हैं Able Price की Able Price दिया जाता है Math के फिल्ड में 2019 का Able Price मिला है Karen Ulhan Back को ठीक है Karen Ulhan Back रमन मैक्से से अवोर्ड की बात करें तो ये जनर्नलिजम या जो Government Services होती है उनके लिए जड़ दर दिया जाता है भारत में ये रवीश कुमार को मिला है रवीश कुमार कोन है NDTV जो News Channel है उसके एक पत्रकार है ठीक है रवीश कुमार को इस अवोर्ड को समानित किया गया 2019 में तो इसके साथ हमने बिनोबा भावे को सबसे पहले ऐसे भारती रही जिनको रैमन मैक्स से अब उसे समानित किया गया था और अभी हाल ही में किसको मिला है रवीश कुमार जो NDTV जो है उसके पत्रकार है ठीक है तो option A जो है प्रत्रशकार इसके लिए सही आंसर होगा जिसे आर्किटेक्ट्चर का नोबल भी कहा जाता है 2019 से मिला है अर आता है इस तो चाकी को अगला देखिए विचोफ दी फोलॉइंग इस नोट ओनर्ड विद्धा नोबल प्राइस नोबल प्राइस से किस भारते को समानित नहीं किया गया है कैलाश सत्यार्थी के क्वेशन काफी बार आया है कि 2014 का जो नोबल प्राइस नहीं दिया गया है इनके साथ साथ मलाला यूसुफ जाई को भी मिला है मलाला यूसुफ जाई को भी 2014 का नोबल प्राइस दिया गया है हर गोबिन्खुराना इन्होंने किसे लिए काम किया था इन्हीं भी नोबल पुरसकार से समानित किया जा चुक है 1968 के अंदर रबिंदर ना टैगोर की बात करें तो इन्हें नोबल प्राइज मिला था 1913 में ठीक है इनकी एक बहुत अच्छी पॉयम का संग्रया था जिसका नाम है गितानजली के लिए इन्हों नोबल प्राइज भी आ गया था लेकिन महत्मा गांधी को कोई नोबल प्राइज नहीं मि यह कि इनमें से नोबल प्राइज से किससे समानित किया जा चुका है ठीक है तो अब इंदना टैगोर को गितानजली के लिए किया गया था हरविंद खूराना को जिन्होंने जैनेक्टिक कोर्ड के लिए काम किया था के लाश तब्चारती इन्होंने क्या किया है कि चिर्ड अप्चिन आँ उम्र में नोबल स्केस संभानित किया गया उनका नाम आपको यहां पर बताना है उनका नाम है विलियम लौरेंस ब्रेक्त ऑप्षन एक यहां सही आंसर हो जाएगा मात्र 25 वर्ष की उमर में इन्हें नोबल प्राइस से समानित किया गया और इसी के साथ सबसे युवा कम उमर वाले युवा कौन है जिन्हें नोबल प्राइसकार से समानित किया गया है तो विल्यम लॉरेंस ब्रैक ठीक है इन्होंने किसकी डिस्कवरी किया है तो इन्होंने नियम के एक डवरी के जिसका नाम है ब्रैक एक्सरे डिफ्रेक्शन ठीक है यह एक इन्होंने लोग बनाया था इन्होंने इसको सॉल किया है तो इस वज़े से इनको नोबर प्राइस से समानित किया रहा है तो option A यहां पर सही answer होगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं next question क्रेमस सीमर है माइकल फिलिप्स belongs to which country प्रसित तैराक है जिनका नाम है माइकल पैलेप्स कौन से देश से संबंध रखते हैं यह आप से question में पूछा गया है बताइए सही answer क्या होगा इसके लिए कौन से देश से संबंध रखते हैं right answer होगा इसके लिए बताइए क्या सही जवाब होगा इस question क्लिए 14th के लिए अमेरिका से यह संबंध रखते हैं D answer सही होगा है चलिए आगे बढ़ते हैं हमारा जो national anthem है रास्ट्रेगा जन गन वन किस भाशा से लिए आ गया है आर नेशनल एंथम जन गन वन इस अड़ोप्टिट पॉम विच लाइंगेज कौन सी भाशा से लिया गया है यह आपसे भाशा का नाम आपसे यहां पे पूछा गया ठीक है इसको बनाया किसने था याद कर रखना रखना रभिंदर नाथ टैगोर यह आप सब रुकाई ति उन्मी सो ग्यारा में तो पहली बार इस राश्टरगान को गाया गया था ऑप्शन डी बांगला इसका सही आंसर होगा ठीक है अगला देखिए कजरी लोग गीत निमन में से किस राज्जे से संबंधित है कजरी फोक सौंग इस रिलेटी टू विच ओप्टी फोलंग स्टे है जिसका नाम है मांड इसका नाम आपको यह तकना मांड ठीक है अगला देखिए विच ओप दी फोलंग इस दा ट्रेडिशनल थेटर ओफ जमू एंड कश्मीर निमन में से कौन जमू एंड कश्मीर की एक पारंपरिक नाट्टे कला है ठीक है यह आपको पहचानना है तो जमू कश्मीर की जो पारंपरिक नाट्टे कलाहिया आपके थेटर है जो जमू कश्मीर का उसका नाम है भांड पत्थर डी यहां पे सही आंसरों के ठीक है अब बात करते हैं जात्रा की जात्रा अफ्वांग और माच कीबात दॉत करें तो यह कहा का थेटर है पश्रिस्म यह कुछ थेटर है जो आपको यार बखना है यह काफी इंपोर्टेंट है, options भी काफी important होते हैं question के साथ सारे options को आप समझना आपको चाहिए और आप एक काफी question जो एक question में cover हो जाते हैं इसलिए मैं हमेशा कहती है कि options भी important होते हैं कि जो मैं additional information आपको provide करवाती हूँ जिनके नाम पे Nobel Prize दिया जाता है, उनका नाम है Alfred Nobel, Option A, यहां से सही आंसर हो जाएगा, ठीक है? Nobel पुरस्कार कितने फिल्ड में दिया जाता है, तो 6 फिल्ड के लिए Nobel पुरस्कार दिया जाता है, अगले question है, Which of the following award is given to university for its all-round good performance in sports? Question यह है, निमन में से कौन सा पुरस्कार किसी विश्व पिध्याले को खेल में सर्मागिन अच्छे प्रदेशन के लिए दिया जाता है, एक award का आपको इहां पे collect करना है, जो कि universities के बीच में जो games होते हैं, उनमें अच्छी performance दिनके रहती है, all-round performance, उनके समानित किया जाता है तो उस टॉपी का नाम है, मौलाना, अबुल, कलाम, आजार, टॉपी, option A, सही answer होता है, ठीक है, द्रोणाचारी अवोर्ड, कोचिस को दिया जाता है, कोच के लिए होता है, ध्यान चंद अवोर्ड, होकी की फिल्ड में दिया जाता है, ठीक है, यह आप तबहे को पता होग आउट्सेंडिक अचीवमेंट के लिए, और ध्यान चंद अवोर्ड, होकी में दिया जाता है, लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए, चलिया आगे देखते है, इन विच यूनियन टेरिट्रियो प इंडिया, बैस्टिल डे इस सेलिग्रेटिट भारत के किस केंदर प्रडेश में बैस्टिल डिवस मनाया जाता है, ठीक है बैस्टिल डिवस क्या होता है पहरत कोई बहस्ति गहता होना चीहИलत पहले आँसर देखते है बैस्टिल दि वस मनाया जाता है,ouse है इसकी शुरुवात होते है, 1789 से 1789 में तिहास में अगर जाओगे तो कौन से इविंट हुआ था फ्रेंच रिवोलुशन या फ्रांसिस्य करामती ही थी 1789 के अंदर बैस्टर दे भारत के कौन से युकेंदर शाषित प्रदेश में मनाया जाता है तो पॉंडेचेरी ताइट अंसर होगा क्योंकि से पॉंडेचेरी के उपर किसका साषण था हमने फिंदर इंट जैका अग्षा उर्पर फॉंडेचेश याद कोर्या कहां से कैप्चर किया है चाली कि और आ किसका साशन था तो अ कोई इसमा ना वाल्य C, the answer, sorry, B.R. Ambedkar G.K. के द्वारा इसको लिखा गया है, option B, right answer होगा, Dr. B.R. Ambedkar, अगला देखिए, दीपा करमकार is associated with which of the following sport, दीपा करमा कर का संबन, निमन में से, किस खेल से है, तेक है, गॉल्फ होगा, जिमनास्टिक होगा, टैनिस होगा, बैडमिंटन होगा, यह आपको संबन है, जिमनास्टिक से, option B यार दखना, जिमनास्टिक, अगला कोशन दिखते हैं, which of the following state, हमपी डान्स फेस्टिवल is celebrated, हमपी जो डान्स फेस्टिवल है, वो भारत के कौन से राजिय में मनाया जाता है, तो चार option है, केरल, करनाटक, तमिल नार्वन, तिलांगना, तो ताइम नहीं लगाना है, जल्दी सांसर टिकर करके, आप एक पो, नेक्ट कोशन पर भड़ना है, नेक्ट कोशन आपका ये है, विच स्टेट इन इंडिया, हैज मेड रूप टॉप रेन विंटर हार्वेस्टिंग स्ट्च्चर कंपल्सरी तो अल्ट हाउस इन इंडिया, भारत की किस राज्ये ने, राज्ये के सभी घरों में छट पर वर्षा जल संचेन की सरचना का निग्मान अनिवारी कर दिया है, तो भारत की कौन से राज्ये में, जो रेन वोटर हार्वेस्टिंग सिस्टम है, उसको कंपल्सरी कर दिया है, ठीक है, ऐसा क्यों किया गया है Who among the following is the writer of the novel, The Room on the Roof, एक novel का नाम आपको दिया गया है, The Room on the Roof, उसके लेखर का आप से पुछे गया है, कौन है, यह आपको इस कुछे में बताना है, इसके लिए right answer क्या हो, यह इनका पहला literary work था, जी उन्होंने 1956 में लिखा था, इनका नाम है, Ruskin Bond, option A, तही आंसर होगा, Ruskin निमन में से किस अंतरास्ट्य पुरसकार को प्राक्ट किया है, ठीक है, उन्होंने जो पुरसकार जीता है, जो अवार्ड उन्होंने जीता है, उसका नाम है, Man Booker Price, option B, सही आंसर होगा, Man Booker Price, ठीक है, और यह awards जो हमने देखी लिए पिसले question में आई हुए, ते रैमन मैक्स अगला रविश्कुमार को भारत की तरफ से 2019 में, ठीक है, यह हमने देखे हैं, अगला रेखिए, who is known as Haryana Hurricane, Haryana Hurricane के नाम से किसे जाना जाता है, एक छोटा सा हिंच आपके लिए मैं दे रही हूँ, वो हिंच है, कि यह एक क्रिकेटर है, ठीक है, क्रिकेटर तो सारे नाम आ इंगा नाम है Kapil Dev, option A, right answer मुगा, ठीक है, Kapil Dev, अगला देखिए, Broom and Broom Book is co-authored by Broom and Broom पुस्तक के सहलेखर कोन है, या आपको इस क्वेश्य में बताना है, बताएए सही जवाब क्या होगा, इसके लिए, right answer क्या होगा, Broom and Broom Book के जो author है, उनका नाम है, पवन चोधी, क्व आप मिलके कोई और भी शामिल थे या थी, जिनोंने इस पुस्तक को लिखा है, जो शामिल थी, उनका नाम है किरनवेदी, option C, right answer होगा, तो पवन चोधी और किरनवेदी ने, दोनोंने मिलके, Broom and Broom पुस्तक को लिखा है, इसके अंदर क्या बताया है, इनोंने कि हाइजीन को कैसे मेंटेन रखते है, साफ सफाई, और किस मैन, कौन से मैनर्स होने चीए, कि आप साफ सफाई को मेंटेन कर सकते हो, ये सब इस बुक के अंदर इनोंने मैंशन किया है, तो किरनवेदी का संबन होगा, Broom and Groom बुक से, ठीक है, और पवन चोधरी, दोनों भी नाम इंप कौन से देश से है, ये आप से स्कूशन में पूछा गया है, ठीक है, सही आंसर होगा, कैनेडा से, option D, यहां से राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, अगला देखिए, ज्यादा डेटेल में नहीं पूछना है, पूछा जाएगा कि Indian National Trust कब बना, क्या काम है, इसके, इस यहां से बस आपको इस फुल फॉर्म को बताना है, और आगे बढ़ना है, फुल फॉर्म क्या होगी, Indian National Trust for Art and Culture, Heritage, Option है, यहां पर सही आंसर होगा, ठीक है, आगे देखिए, पुस्तक के लेखर कोन है, यह आपको इसमें से पहचाना है, इसके लिए आंसर के वगर रस्किन बोन, जो एक काफी फेमस ओथर है, आरके नरायन, डुद्याइड की प्लिंग, विक्रम सेट, आंसर विल बी, आरके नरायन, भी सही आंसर है, यहां ठीक है, अगला दिखते ह है, who among the following is the co-founder of Flipkart, Flipkart company के सहसंस्थापत कौन है, यह इनके सहसंस्थापत है, सचीन बंसल, सचीन बंसल के साथ, जिन्होंने मिलके फ्लिपकार्ट को बनाया है, उनका नाम है बिन्नी बंसल, तो Flipkart company किसके द्वारा establish की गई है, बिन्नी बंसल और सचीन बंसल ने मिलके इ नेक्स्ट कॉशन है, आर्थिक विज्ञान में, स्वेरेजिस, रिक्स, बैंक, पुरसकार हर वर्ष्ट किसकी याद में दिया जाता है, आप से यह कॉशन पुछा गया है, तो यह दिया जाता है, अल्स्ट्रेड नोपल की याद में, option C right answer होगा, नोबल प्राइस भी दिया इककि आता है, आयूजिएं जो है, इसके कुछ कोर्स होते हैं, जैसे की near threat को erfahren ये से होता है near threatened मानने जिए डर में है कि खतम हो सकती है उन्हें नियर कहते हैं कुछ है कि खतम होती थी है और कुछ को डर है कि इसके बाद आता है इसके बाद आती है जिनका खतम होने का रिस्क बहुत ही जदा है जातो कुछ खतम हो शुकिनों बाके स्पीशिस का बिल्कुल जड़ से खतम होने की कगार पर है कोई खास difference में होता है इतना कुछ detail में नहीं पूछा जाता बस थोड़ा यह होता है कि पहले जैसे category बना दी फिर वल्नेरेबल बना दी जो और ज्यादा खत्रे में हैं और ज्यादा खत्रे में उन्हें यह चीज आपसे बेशक्स से पूछ दी जाती है तो टाइगर की बात करें तो टाइगर इन मेंसे इस category में आता है वो आता है इंडेंजर्ड कैटेगरी में option A इंडेंजर्ड लोग्त प्राय ठीक है तो option A यहाँ पे सही आंसर होगा ठीक है चले आगे बढ़ते हैं किंग जे आडम्स का संबन निमन में से किस खेल से है इनका संबन है यह अमेरिका से बिलॉंग करते हैं और इनका संबन जिस खेल से है उसका नाहम स्केट बोर्डिंग option C या तक ना स्केट बोर्डिंग अगला कुशन देखते हैं कि विचोप्ती फोरिंग इंस्टिउशन इन इंडिया नैशनल अकाडमी ओफ लैटर्स निमन में से कौन से संस्थाल भारत का राश्ट्र पत्र अकाडमी है ठीक है नैशनल अकाडमी ओफ लैटर्स है और उसका सही आंसर होगा साहित्य अकाडमी इसका सही जवाब हो जाएगा ठीक है अगला देखिए विचोप दी पॉलर इंडियन सिटी है युनेस्को वर्ल्ड हैरिटेज साइट टैग इमन में से किस भारत के शहर को युनेस्टो के विश्व धरोर स्तल का दर्जा प्रदान हुआ है ठीक है तो भारत की जो पहली ऐस सिटी है जिसे युनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिकेलर किया है वुष्टी का नाम है एहमदाबाद आप्षिन ए राइट आंसर होगा एहमदाबाद पुरे विश्व में तीसरे नंबर के ऐसी जी जिसे युनेस्को ने शामिल किया है विसे पहले पिश्व में यह वह नेपाल के अंदर एक सिटी जिसे युनेसको ने वर्ल हरिटेस साइट केंके अंदर सुक्स्राइब कि श्री एक स你看 है ढंग फोले तो यहां इस फहरेस्वंड सुयान सब्सक्राइब अग्छब Dia辉स और तहीं पर्मानेंट में संग है वेकिंट um कि परिस्द में कितने S3 सबस्दे होते हैं देखो UN का Headquarter पहले देखो कहां पे है तो न्यू और यॉर्क में UN का Headquarter है ठीक है UN के जो Security Council है उसके दो टाइप के members होते हैं पहले members होते हैं पर्मानेंट फिर्मानेंटव होते हैं total 5 फांच है तो हांच है तो धोड़े काफी बार पुझे जैके जादा谢 कि ל नंमंबर 90 ये नहीं ही 6 याद करो ठ्र。 यूएसे यूएसे से ही मिलता दूलता, UK के बाद याद कर लो, फ्रांस, ठीक है? UK के बाद क्या याद करोगे? फ्रांस याद करोगे और फिर पांचवा जो देश है वो है रश्या तो ये पांच देश है जो UN Security Council के permanent member है मतलब 12 सदस्य है इसके अलावा UN Security Council के कुछ ऐस 12 सदस्य भी होते हैं जिने non permanent member कहते हैं अब non permanent member की संख्या कितनी है वो क्यूशन में आपसे पूछा गया है यह जो non permanent member देश हैं यह दो साल का इनका term होता है दो साल के लिए चुने जाते हैं तो टोटल जो non permanent members की जो संख्या होती है UN Security Council में वो होती है 10 तो इसके अंदर पांच permanent हमने देखी पर्मानेंट कौन-कौन से चाइना यूएस यूके फ्रांस और रॉश्या उसके अलावा non permanent होते हैं जो साल के लिए कि mi достаточно यह स्थ ने करेकाल होता है भी नियू हटाखे या तो वही देश आते हैं अा तरहा स्यां करना होते हैं कि स्थिए यह इन पर्माल्ड कितने होते हैं आगे बढ़ते हैं वट ईजनल गेम ईसे अमेरिका का राष्ट्रेख्थे खेल कौन सा है शुआ है अमेरिका का रास्ट्रेख्येल जिए पहे हैं अगेर देन प्रशार प्रशात श्यूजना किस मंत्र जाले के दिवारा शुरू कि गई है श इस स्कीम क्या है कि जितने भी जो फिल्गरिमेज क्ने साइट Grade करने जाते है ठिर्फ यात्रा उनको परेशानी ना होगाdy वह सारे शेयर साहर उने को क्यों सके ठीक है तो प्रसाफ किन किसा ने लौच कीन है क्या होगा विनिस्ट्री तूरिजम दोहजार चोदा के बीच में शिरू हुई थी जिक है और अप्षिन भी यहां पर सही आंसर है तो इसके लिए सही जवाप क्या होगा वो आपको बताना है कि वैभायादव का जो संबन्ध है वह कौन से खेल से है चिक है राइट अंसर आपको यादतना है बॉक्सिं से इनका संबन्ध है क्लास में तो यह आप देख सकते हैं ठीक है इनका संबन्ध है बॉक्सिंग से ऑप्षिन ए राइट आंसर है अगला देखिए विचोफी फोलोईंग इस रिजिनल म्यूजिक ओफ गोवा गोवा का इनमें से एक शेत्रिय संबन्ध कोन सा है वो पहचाना है ठीक है चार आपको यहाँ पे म्यूजिक दिये गए हैं सोहर, पंडवानी, मांदो, लोटिया इनमें से पहचाना है कि गोवा का जो रिजिनल म्यूजिक है वो कौन सा है तो इसके लिए सही आंसर होगा मांदो, option C सही आंसर है ठीक है सोहर लोटिया की बात करें तो यह famous है 36 गड़ का 36 गड़ और लोटिया की बात करें तो यह बिहार सोरी राजस्थान तो यह भी आपको options भी इसके साथ साथ याद दखने है क्या पता कब कौन सा option एक question बनके सामने आ जाए इसलिए options को भी याद दखना जरूरी होता है ठीक है चल शी पुस्तक लिखिए यह आपको चूज करना है ठीक है चार सती के नाम यह के गीवन है कुमार संभाव शकुन्तला ब्रहध संहींटा और रित्तुसहां इन चारोंब्ख में से चूज करना है जो जो बुक वहरा परहिता के दौरा लिखी है ठीक है कुमार संभाय शकुंतल यह वा रहा मिधीर ने लिखनी यह option c right answer हो जाएगा यह एक astronomical भी है साथ एक mathematician हो गी है तो ब्रहत सहीता इस दा right answer अगला देखिए पहला आधूनिक Olympic Hill निम्र में से कि शहर में आयोजित किया गया था the first modern Olympic Games were held in reach of the following city course city में सबसे पहले organize हुआ था तो यह organize हुआ था 1896 में पहली बार Greece के अंदर और Greece को कौन सा शहर था Athens option a right answer होगा अब बात करते हैं इंडिया की context में भारत की तरफ से पहली ऐसी महिला अगर हम female की बात करें जिन्होंने Olympic में पदख जीता है उनका नाम है कर्णम मलेश्वरी कर्णम मलेश्वरी यह भारत ओलन करती है और 69 kg में इन्होंने भारत के लिए bronze medal जीता था अब पात करते हैं male थिलारे की male player जिन्होंने भारत के लिए पहला Olympic जीता है उनका नाम है केडी जाधव केडी जाधव ठीक है यह दोनों नाम आपको याद रखने male female की भी फॉर्स टाइम और ग्रीस के अंदर 1896 में ग्रीस की एक सिटी है जिसका नाम है Athens तो फॉर्स modern Olympic Games were held in Athens option A right answer होगा ठीक है अगर देखिए एक famous dancer का नाम यहां पर दिया गया है जिनका नाम है चेमन चेरी कुनहीर रमन नेयर का सम्मन निमन में से किस निरत्य रूप से है एक famous dancer है चेमन चेरी तो पुछा यह गया है कि is associated with which of the following dance form कौन से निरत्य रूप से इनका सम्मन है यह इनकी तस्वीर आप देख सकते हैं और जो dance form आप इसके side में देख रहे हैं कि कौन से state की famous dance form है यह है केरल राजजेगी ठीक है केरल और इसके लिए answer होगा कतकली option A right answer है ठीक है मनीपुरी dance form कहां की है मनीपुर state की है और इसी नाम से कती थोड़ा और इसा state की है सतरिया कहां का एक classical dance है असन राजजे का famous dance है सतरिया ठीक है option A कतकली से संबंध है इनका यह आप इनकी तस्वीर दुबारा से देखिए option A सही answer हो जाए कतकली ठीक है अगला रेखिए which of the following is the highest civilian award of India निमन में से कौन भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है चार आपको यहां पर प्राइस के नाम दिये गए है पदम भुशन भारत रतन पदम श्री और ग्यान पीट पुरसकार यह चूज करना है इनमें भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान कौन सा है ठीक है भारत रतन सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है भारत रतन के बाद कौन सा जो हाइस्ट एवोर्ड है उसका नाम यादखना पदम भुशन में लास्ट के नाम दियती हूं आपको पदम भुशन इसके बाद यादखना पदम भुशन पदम भुशन की बाद पदम श्री ठीक है तो सबसे highest award हमने देखा भारत रतन right answer हो जाए रदी इठी है चलिए आगे बढ़ते हैं इस प्रकार से उसमें medal दिया जाता है भारत रतन की खास्यत यह होती है इस award के अंदर कोई भी price money नहीं जी जाती कि विजेता रहती को कोई भी राशी इसके अंदर नहीं जी जाती यह ए लेखक कौन है इनमें से आपको चूज करना है तो आपको चार option की गए है जो गाइट option होगा इसके लिए वह होगा अर्विंद अडिगा ने लिखी है दा वाइट ताइगर यह भारत लेकक है और इन्होंने लिखी है उपन्यास ता वाइट ताइगर अब आर के नारायन न और एक यह पूछी जाती है दा गाइड गाइड के लावा एक थर्ड है जो पूछी जाती है वो है दा इंग्लिश टीचर यह तीनों लिखी है आर के नारायन ने चिक है अब बात करते शशी थरूर्थी इनकी दो फेमस नोवल है जो पूछी जाती है पहली यह है कि वाई आई एम हिंदू ठीक है और दूसरी जो इनकी फेमस है वो यह है एरा ओफ डार्कनेस यह दो बुक है जो शेशी थरूर के बारे में पूछी जाती है और आरके नारायन की तीन बुक आपको यार दखने है ठीक है यह क्रेशन में भी आ चुका है इंग्लिश टीचर का दा बुक आपट ब्रेशन के का ब्रीच शॉट प्रण पांडा भारत की कौन से राजय का स्टेट अनिमल है यह आपको स्टेट अनिमल है यह कौन से करते हैं चाइब बाद की क्यां ने देंज़ियों के अंदर अन्दर आता है कभी पूछ लिया जाए कि डेड पांडा की के डा दो चलिए मिजोर्म कि बात करते हैं मिजोर्म का ईदी से सुमात्रन है लो कि मस पर कि बाल कोर incompatxi और हो metropolitan है ट्रीमे ऐस जरें Vincent कि और आपड़़ते हैं या आप रेडपधा दे Acts रेक्वत्ते सितिन सब्सित्क débattu तिक है अगला देखिए इस ऑप्षिनेटीव इन इंडिया ऐसे खेल का नाम बताना है जिसकी उत्पत्ती भारत में हुई है तो इनने से जिस गेम की उत्पत्ती भारत से हुई है वो गेम है चेस और शिसकी उत्पत्ती भारत में 6th century के अरांड हुई थी चेस से पहले इसे कहा जाता था चतू रंगा कहा जाता था और 6th century में इसकी शुरुआत हुई है तो चेस की उत्पत्ती ही है भारत से और ऑप्चन भी त्राइट रहिए करग्लादी तैयगा ओवी वीच अमंगदी फॉलेइं धा वैल्यों पाई पाई की वैलु थी कह है इनमे से सबसे पहले किसने स्प्रकार से लिखते हैं पाई की वैल्यू सबसे पहले इनमे से त्रकार से लिखते हैं वह मैथोमेटिशन एक महान गणितर थे जिनका नाम है बोधायन ऑप्शन ए राइट अंसर होगा बोधायन इनका इन टेक्स था जैसे कि अब नोवल्स बगएर होते हैं नोवल्स में बताया जाता है वैसे इनकी एक बुक थी जिसके अंदर मैट्स के कुछ काफी तर्म्स बताये गए थे उस टे आयन इसके लिए राइट आंसर होगा ठीक है अगला देखिए निमल में से कौन सा संगीत वार्द्य यंद्य जीड यंद्र है ठीक है विच ओफ ती पॉलेंग मूजिकल इंस्ट्रूमेंट और रीड इंस्ट्रूमेंट आपको पहचारना कि रीड इंस्ट्रूमेंट किस प था उस्ताद घिस्मिल्ला खां या दकना इसलस्ता Х wheelchair भ्रम में पूचा जाता है यह शहनाईर बजाते थे ठीक है तो इनका नाम को остав me आप इनकी तस्वीर देखें यहां पे और शायर आपने इनने जानते होंगी तो इनका संबन बताइए कौन से थिल से है इनका संबन है रैसलिंग से पुष्टी से ऑप्शन सी आंसर होगा रैसलिंग ठीक है ची राइक आंसर है अगला देखिए जैसे कि अदर बात करें तो इसे नाम दिया जाता है कंधी ऑप्शन भी फिराइक आंसर होगा पावा कुठ्व की बात करें तो पावा कुठ्व कहां पे नाम दिया जाता है के बात करे तो यह जтесь नाम दिया जाता है ऑफिराइशा के अज है अग्याट कूशन देखते है गो इस देश्ट का एक पारंपरिक वा रास्ट्य परिधान है यह आप इसकी तस्वीर देख सकते हैं इस प्रकार का यह ड्रेटिंग सेंस होता है मेल्स के अंदर कौवे बीज ऑब को देख वांसे प्रकार अगषिया थे में शी पुछा यह हैं तो शीज प्रकार की जह देख यहाँ पर इस की आप प्र को आप वेश्ट के इस जहां पूचा इसे ओड्स के रहे एक पूछा कि हमने देखा सही जवाब है अगला देखिए इस ता हाइस केलेंटरी एवोर्ड पुरसकर क्या है अगर मिलिटरी के बात करें ठीक है वहां पे जो सबसे हाइस रवोर दिया जाता है पूरे भारत का हमने देखा भारत रतन हमने देखा लेकिन मिलिटरी के अगर बात करते है तो वह जो हाइस रवोर होता है वहां पे वह होता है परमजीर्चक्र ऑप्शन ए राइकांसर होगा ठीक है परमजीर्चक्र यह आप देख सकते हैं अगले बढ़ते हैं बिचोपती पोलेंग नोवल इस नोट रिटन बाई अमीश्ट्रिपाथी निमन में से कौन सा उपन्यास अमीश्ट्रिपाथी के द्वारा नहीं लिखा गया है ठीक है आपको चार उपन्यास के नाम गिए गया है दा सिप्रेट ओफ नागार् इमओड़ल सफ मैलूवा एंड़ वन इंडियन गर्ल वन इंडियन गर्ल जो है यह अमीश्ट्रिपाथी के द्वारा मिश्ट्रिपाथी एक भाहती लेखुक है इनके द्वारा उपर की तीन बुक्स लिखी गई है लेकिन पोथ नंबर की जो बुक है दा वन इंडियन गर्ल यह लिखी गई है चेतन भगत की नोबल्स के उपर एक्जाम में काफी बार क्रेशन बनता है तो इनकी जो जो इंपोर्टेंट नौवल्स है वो सभी मापको बता रहे ताकि आपके एक नमबर आपको इनकी जो नौवल्स है वो कुछ इस प्रकार से हैं हाँ गलषंग की उपर तो आपने मूवी देखियु विट्छी हो इनकी इंकी इनकी इंपोर्टेंट है ट्रेइंज्टेक्स ओफ माय लाइफ यह थ्युक्द की पडाइब अ रिल्क्लेची सब्सक्वराल कि नेकी नो पर अजो पूछ नहीं एक पूंसन इपकुक्री पूछा 5.someone जोग भी question बनेगा इन ही सारे novels में से आपका a question बन जाएगा और लास्ट बच्वे one night at call center ये सारी novels मैंने आपको बता दी है one night at call center तहीं भी आपको भतकना नहीं पड़ेगा एक number आपको यहां से पूरी तरीके से complete हो जाए केतन बगर ने लिखिए one night girl तो मार कर दिया answer मैंने हां ठीक है option D right answer होगा अगला देखिए Michael Madhusudan दथ पेशे से क्या थे मधू सुरंदत का occupation पूछा गया है ठीक है उनका profession क्या था तो वो थे एक राइटर option C सही आंसर होगा वो एक Bengali poet थे ठीक है एक Bengali poet थे तो आंसर होगा C या आपन की तस्वी विक्तत में है राइटर जो है सही आंसर होगा ठीक है अगला देखिए ratio of the length to the height of the national flag shall be रास्टे द्वर्ज की लंबाई और चोड़ाई का अनुपात कितना होता है रास्टे धवर्ज की अगर हम length height or length का बात करते हैं तो वह होता है ratio में 3 ratio 2 ठीक है option D या दखना 3 ratio 2 में होता है अगले question है विचोप्ती पोलंग जोते लिंगाग इस इन महारास्ट्र निमन में से कौन सा जोते लिंग महारास्ट्र में है तो महारास्ट्र में 4 जोते लिंग पाए जाते हैं तो चारों के नाम जाना important है सबसे पहला है आप यादखना गिरेश्वर ठीक है option C गिरेश्वर सही answer होगा इसका पहला तो यह हो गया इसके अरावा की जोते लिंग आपको यादखने है दूसरा है धीमा शंकर ठीक है धीमा शंकर तीसरा है त्रिमबकेश्वर त्रिमबकेश्वर से एक नदी निकलती है जिसका उध्कम स्थान है उस नदी का नाम है गोडावरी तो तो इसके अलावा यह को यार दखना पर्ली वाजिनाथ तो यह पांच सवरी चार नहीं पांच जोतिर लिंग है जो कहां पर है सिर्फ महारास्टर स्टेट के अंदर है तो दुबारा से नाम गिन्वारे थी दिनेश्वर धीम शंकर त्रिम्वकेश्वर नागनाथ और पर्ली वाजिनाथ त्रिम्वकेश्वर से कौन से नदी का उद्गम स्थान है गोदावरी नदी का उद्गम स्थान है क्लिया तो ऑप्शन सी राइक आंसर मिजह रहे हां पर अगला देखिए विचोप्टी पोलिंग स्पोर्स्में हैस रिसीवड राजीव गांधी खेल रतन एव जेखिए दो ऑप्शन दी यहां पर खांटि अग्या देखिए विच्टा कमारी से लाप से पुछा गया कि भीटा को मारी का शम्बन किस थे ऐस्थे थी कर समाना बता सब्सक्राइब को देखिए तिरंदाजी इसका सही आंसर होगा आपसे करह कुमारी से तितिका कुमारी क प्रगतेशील भारत रिपोर्ट का प्रकाशन निमन में से किस अन्फान के दुआरा किया जाता है कि जितने भी स्टेट है महारत के अंदर जितने भी यूनियन टेरेक्टिव तरके इंदर शाषित प्रदेश है कि उनके जो health outcomes चैथि किज में health का status क्या है उस राज़े के इंडर इसके देस के बजेत करी राज्यों को स्टेट के रेंकिंग के जाते हैं तरकि इस स्टेट में health का concept जो इतना अच्छा है इसमें condition ऐसी है तो जो ranking करता है states की health outcome ते base पे वो करता है NEETI IO वो option D right answer हो ठीक है NEETI IO और NEETI IO के head कोन होते है Prime Minister Narendra Modi NEETI IO के head O option D जो है वो right answer होते है अगला दिखने Botanical Survey of India के headquarter पूछा है कि कहां पे है BSI Botanical Survey of India इसका headquarter है कौलकाता में option C right answer होका कौलकाता ठीक है और इसके साथ साथ एक और भी यादखना जो लोजिकल सर्वी ओफ इंडिया की बात करें तो इसका भी headquarter कहां पे है अगेन इसका headquarter भी कहां पे है कलकाता के अंगर है तो यह भी आपको यादखना इन दोनों का headquarter कोलकाता में है option C right answer है अगला देखिए विश्व प्रशिद बोरो बुदूर मंदीर कहां पे है वर्ड फेमस बोरो बुदूर टैंपल इस लोकेटी इंडिश कंट्री कुछा गया है यह बुद्धिस्ट टैंपल है ठीक है बोध धरम से संब्दित है और यह टैंपल कौन से देश में पुछा गया है तो इंडोनेशिया में है ऑप्शन भी सही जवाब है ठीक है जो बुद्ध के मंदीर है वह अलगलो देशों में खैले हुए तो वहां पर जो फेमस मंदीर है उनके कंट्री पूछ ली जाती है कि जो फेमस टैंपल है बोध धरम से संब्दित है उसके जो पौर्ण से देश में बना हुआ है में फेमस यह कंट्री में बोध जरंगा जिसका नाम है अंग्रॉरह में आग्राउ कि अंग्र कोड़ वर्ट तरे से चुंड़ेक यह है कमबोडिय के उंदर अंग्र कोडर्वाद अब जिन आम में और ढख नाम के यह पगोड़ायाद लेट उसने में है तो आंसर क्या होगा और जो हमने दीखा अभी इंडोनेश鼻 आइट अग्लड को पूछा गया कि मीन्यांता कश्चा और जो मीनिमांता सेुदसा कि इस वह सब्छक्रत करें hard दिखिए कि को इसन बहुत प्र मुझें ऐस सब्सक्राइब करने के लिए है मिनी वाटा करनेंशन के बारे में बताए गया अब देखिए ओज्वन गैस के अगर बात करें अब हमने करवेंशन देखा संदी देखी हमने मल्पीरी से रिलेटी अगर कुश्चन में ऐसे आ जाए कि ओजुशन देखने समेंश्य कौण से संब्सक्राइब करनारा 53 वा कि दैटों देगाध्य Cosmos यह संब्सक्राइब है 376 कि जबुटन इन सा संब्सक्राइब प्रोट्रोकॉल है इसक आप आपको यादक नहीं है यह 1985 में हुआ था यह शुरू हुआ था 1987 में लिया तो ओजोन गैस की बात करें तो दियाना कर्वेंशन 1985 और अगर ओजन गैस को डिप्लीट कौन-कौन करते हैं उनकी बात करें तो मॉन्ट्रियाल प्रोटोकॉल जो 1987 में शुरू हुआ था ठीक है और मिनी माटा कर्वेंशन का हमने आंसर देखी लिया है मत्कुरी इसका राइट आंसर अगला देखो भवीशा सिंग का संब्ध नि प्रेकर कॉल से देशं के हवाओ का देश जाता है तो का अ इस treaty देनमार को हभाओ का देश लाइट का मेफ्शन कर्या में गार्यका प्रेशं जाता है डिकाया जानका की से उपचिन हो पसा थी नहीं हमने वैं गुल्वे размyuट मुल्शन का नाम दिया रहे है आंनण बप्थ कुण है यह जो बुख है यह कौन से वर्ष में लिखी गई है यह लिखी गई है यह लिखी गई है बंकिम चंडर चटो पध्धा चटर जी के द्वारा ऑप्शन सी राइट आंसर है इस बुख के उपर एक मूवी भी बन चुगी है आनन्द मत के नाम से एक मूवी भी बन करते हैं विखी फोलेंग ट्रॉफ्य और कट्र इस एस संब्सक्राइब उसका ही गें तो पुछा रहे है कि इंवे जो कौन सा ऐसा है जिसका समवन से इसा है तो पांसर होगा इसके लिए होल कर ट्रॉफ्य ओप्शन यह नहीं काश्ड ऑंसे अश्ड़ेदा घ्रेंश सा दे पेमर्स फोमस कप का संबन पूछ जाए तो इसका संबन है बैडमिल्टन से फोमस कप का संबन जिससे होगा बैडमिल्टन से होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं विचोपती फोलेंगी जा ट्रेडिशनल थेटर फोम अप भरियाना इमने से कौन हर्याना का पारम पर एक नाट्य से पारम पर यह है रोप है दियाकुन परोटोंतर राइज से राइड्ड ग्लासिकल आस के वाठनां क्या लृट नं इपतों ध唱 यार रखना है लियुक्त कियाना क्या है अब क्योंतंस को डिसकást करते हैं चारं तीन आक्षिन था में तो यहां पर पंपरिक नाट्या के वाल महारास्टर से दश अवतार की बात करें तो अगेन महारास्टर ही होगा नोटंगी की बात करें तो उत्रप्रदेश होगा ठीक है तो दश अवतार भी महारास्टर होगा यहां पर सेम और तमाशा भी महारास्टर नोटंगी है उत्रप्रदेश की ठेटर फोम है हर्याना की श्रावन का मंध उस मंध में भरता है और यह कहां पर होता है यह है हिमाखिल पडेश के अंदर अगे क्या को ढगार के वाइय उस से थान भूता-गीत सुंध निवा इसे घ्रिशनान भूता-गीतनीश पलान STAR भूतान खुछा राजियों को यह खि commercials जीजों से संबनी थे भूता सौंग यह कौन से राजय में है तो आंसर होगा इसके लिए किरल ऑप्षिन भी राइट अंसर होगा अब बात करते हैं ऑप्षिन की हम बात कर लेते हैं ठीक है तो चलिए आज ऑप्षिन आएंगो और डिसकस करते हैं अब पूर्फिन की होता है तो इस एक मतलब आप समझें जीजी कि इन सारे देशों के बीच ने एक हम हमात अब करेंगे हमारा जो प्लि septy बात करेंगी हमारा मुझेश सको अंदर में आपंसे हम सफ्नूप को अमना नीग आपके यह हैं पूछा है लावनी भारत के निमन में से किस राजय का एक लोग मृत्य है लावनी इज़ा फोग डांस विच ओप लेंडिया लावनी है महारास्टर का ऑप्शन भी राइटांस नोगा ठीक है अब फोग डांस की बात की गई है तो देख लेते हैं राजस्थान के जो फोग ड ऑफालिय। डांस या डांस याद दुटना गूमर डांस याद न प्रफित रहे लेप्टना है इसके साथ से की एक डांस थी कवेड़ हूए लाव है अब प्रफद अथा बगुरात है आप सभी को पर दोला लि करवंप लोग में से लिए और जएओ लोगार है उसका नाम है मांड क्या आत राखांड की बात करें आरे चाहर सौंग आया जुम्टा गॉछरात के लिए गर्वाय है इतना ज्यादा इंपोटौंग नहीं आता है ऑप्षेंदह इसलिए लléसा या आप तस्वीर में भी देख सकते हैं लाव निग विस दा राइटर ऑफ रिवोलुशन 2020 के लेखर कौन है जो के आया था जै मैंने आपको चेतन भगत के सारे नोवल्स के बारे में बताया था तो वहां पर जिक्र हुआ था का यह लिखी रही है चेतन भगत के द्वारा ऑप्शन ए चेतन भगत के द्वारा नाम देखा होगा मैंने छे यह साथ बुक आपको बताई थी कि एक्जाम में यहीं से क्वेशन आता है तो सारी बुक्स को नाम आप दुबारा से क्वेशन पर जाके अच्छे से याद कर लें अगला देखिए विचुप्ती पोलिंग एवर्ड इस नोड गिवन बायदा एंपी गवर्मेंट इमन में से कौन सा पुरसकार मध्यपरदेश के सरकार के द्वारा नहीं दिया जाता है ठीक है चार पुरसकार दिये गए है कि शोर कुमार रानी लक्षमी बाई नताम अंग का यह कौन से राजय की सरकार की योजना है जिसका नाम है रानी लक्षमी बाई आव डो यह कौन ने घ。 जो इजना शब नहीं एवार्ड शब यहां पर यह वोड जो है रानी लक्ष्मिबाई अवार्ड यह मथ्यप्रदेश्च कवर्वंएंट का नहीं है यह उत्र प्रदेश्च कवर्मेंट का है तो ऑक्षिन भी हां पर तो कहां होंगे यह जापान में होंगे जापान के शहर टोक्यों में ऑप्षिने राइक आंसर होगा ठीक है तो अब एक और चीज़ यहां पर याद दख लो यह तो याद होगे कि इसका मैस कोट क्या है जो ऑलम्पिक्स होने जा रहे हैं इसका मैस कोट यादखना सोमीती इसक होने वाले हैं टिक है अगला क्योशन है वेल वर्ज दा फॉर्स अर्ट समीट है पहला प्रिप्थी सम्मेलन कहां आयोजित हुआ ठीक है इसके लिए आंसर होगा जो फॉर्स अर्थ समीट है यह हुआ था नाइंटी नाइंटी टू में एक संस्ता है जिसका नाम है यू-n- कि एडी इसकी फुलपार मोट आय। नेशन कॉंफरेंस ओफ इन्वार्मेंट एंड डवलप्मेंट इक है तो यह टीन शब्टा तो कॉमन जाद होंगे नाइटी नेशन कॉंफरेंस ओं इन्वार्मेंट और डवलप्मेंट पर्याइवरान और उसके विकास के उपर एक कॉ प्रियावलन से संब्सक्राइबनों कैसे बचाया जाया तो इस सब चीज़ों का सॉलुशन करने के लिए उन्होंने कॉंफरेंस रखी थी 1992 के अंदर इस कॉंफरेंस कहां पर हुई थी यह हुई थी रियो डी जनेरियो के अंदर सीबूल इसे अर्थ समीट के नाम से यह जो सब्सक्राइबन कहा जाता है तो प्रिक पैसी तौड कहां हुआ था आ रियो डी जनेरियों में वह था जो मध्यपदेश का शहर है ग्वालियर और यह एक गाम है जिसका नाम है बेहट गाम है ग्वालियर के अंदर वहां पर यह मनाया जाता है दिसंबर के महिये में तो आंसर क्या होगा ग्वालियर एंटी में है अगला देखो फीफा वॉज इस्टैबलिज्ट इन फुटबॉल का एस्टेशन है उसकी सापना कब हुई थी कौन से वर्ण सुरी कहां हुई थी यह पूछा रहा है इतली में हुई थी चेके हो और इंदर कहां पर हुई थी यादतना फ्रांस के अंदर हुई थी ऑक्षेफ यह तरीका है जिसे आप एक्षार रैट दा सोय जाए यह हमारा बोमादास ей सब्सक्ला कौन से खेल से यह आपको बताना है इसके लिए राट आंसर बताई क्या होगा मोमादास की बात क बस्ची मंगॉल कलकत्ता से संबंद रखती है और यह एक प्लेयर है किसकी टेबल टैनिस खेलती है तो आंसर क्या होगा ऑप्शन वी टेबल टैनिस इस दा राइट आंसर ठीक है अगले कोशन देखते हैं टॉम ऑफ सूफी संथ के मगबरे को क्या कहा जाता है चार आपके साम कि दरगा तो जो भी यह सूफी संथ होते हैं उनके जो मदबरे बनाये जाते हैं उन्हें दरगा कहते हैं तो ऑप्शन सी दरगा सही आंसर हो जाएगा यहां पर चलिए आगे के कुशन देखते हैं कि विजब फॉस्ट विमेंट तो सक्सेस्पुली क्लाइं माउंटेन मकालू माउंटेन मकालू पर सफलता पूरग चड़ाई करने वाली पहली भारतिय महिला कौन है उनका नाम आप से पूछ आगया है माउंट मकालू यह वर्ड की फिफ्ट हाइस माउंटेन है पांश यह माउंट मकालू को क्लाइम किया है तो आंसर इसके लिए हुगा क्या तूज करेंगे हम प्रेंग का मोहिते ऑप्शन टी राइट अंसर हो करेंग का मोहिते मात्र 26 वर्ष की है और यह एक परवता रोही है और इन्होंने भारत की पहली ऐसी महिला है जिन्होंने सफलता पूर अलंपिक के छले में से कौन सा रंग नहीं पाय है औलंपिक के रिंग सो हम सभी ने देख़ी हैं 54 y는 चेыс बेएं 50 rinks होते हैंं 55 ml अंधिंब्रेंट उपें strips रूटे हैं कभी एत्छ सेंडिया रहें नहीं नहीं गया सब्सक्राइन में कर जाने तुम आोप्स hm कि हमें अगले साल न हुने वाले है। जापान के शहर टोक्यों में औंपिक آर्गनाईज होने है। जापान के शहर, टोक्यो के अंदर तो जो अलम्पिक रिंग्स का पूछा गया है, जो कलर नहीं है, वो है पिंग अब इसके मैस्कोट की भी बात कर लेते हैं दिखिए जो अलम्पिक्स अभी हेल्ड होने वाले हैं जो बी ऑलम्पिक्स की अगर कोई भी ऐग्जाम आपका इन विट्विन होता है तो एक क्वेशन जरूर आपके एक्वेशन में आएगा ओलम्पिक्स से रिलेटेड़ तो जो भी olympics question आपको यहां पर कराऊं वो सारे question आप अच्छे से ध्यान से पढ़ेंगे mascot की बात करें तो जो mascot रहने वाला है उसका नाम है सोमेटी सोमेटी mascot होगा 2020 के olympics में और कहां पर होगा जापान के शहर टोक्यो में ही और 2020 में और पिंक कलर जो है वो एक olympic ring में एक कलर आप देख पा रहे हैं नहीं है तो पांच कौन-कौन से कलर है यह पांचो कलर सापको याद करने हैं तब ही आपका कोई answer जो आप completely उससे answer कर पाएंगे ठीक है अगला देखिए which of the following is not a weight classification in boxing मुक्य बाजी में निमनली खितमेश से कौन सा भार भी भाजन नहीं है वेट classification की बात जैसे boxing में काक्यकाती kg की वो categories होती है 60 kg की category की players होते है 50 होते हैं 70 होते हैं इस प्रकार से categories होती है उनकी तो वेट का classification की जो categories होती है वो कुछ इस प्रकार से जैसे heavyweight हुआ मीडल वेट हुआ लाइट वेट हुआ ठीक है एक होता है मैं आगे का word लिग देती हूं बाकी आप complete करेंगे flyweight हुआ flyweight के बाद एक होता है featherweight भी होता है ठीक है featherweight के बाद एक welterweight होता है उसके बाद middleweight, heavyweight, lightweight यह सब आपने कर लिया तो totally 6 weight आपको यादक ने है heavy, middle, light, fly, feeder, welter ठीक है यह 6 weight आपको यादक ने यह categories होती है लेकिन underweight कोई भी category boxing क्लासिटिकेशन में नहीं पाए जाती है तो answer क्या होगा underweight यहां पर सही answer होगा ठीक है वह बाकी 6 की 6 categories पर हम क्या करेंगे हम इन्हें याद करेंगे पूछी जा सकती है ठीक है आगे बढ़े अगला question देखो पेमर्स कार्टूनिस्ट आर के लक्ष्मन प्रसित कार्टूनिस्ट है किस company के लिए गट्टो नामत कार्टून उन्होंने बनाया था देखिए ओ गट्टो नामत कार्टून इस प्रकार से दिखाई देता है यह तस जिसका नाम है गट्टू जो अभी अभी आपने देखा है यह देख सकते हैं कौन सी company के लिए तो Asian Paints के लिए ठीक है तो answer इसमें होगा हमारा Asian Paints यहां से सही answer चूज करेंगे तो आंसर विल बी option C Asian Paints तो जो फेमस कार्टूनिस्ट है उन्होंने गट्टू कार्टून किस company के लिए बनाया है तो Asian Paints के लिए बनाया है ठीक है क्लियर होगा चलिए आगे देखते हैं लिंगा राज टैंपल इस लोकेटिड इन विच सिटी मशूर लिंग राज मंदिर क कि आप तसलिएब सकते हैं आपको बताना है भारत के कौन से राज्य कौन से यह स्थी किसको डैडिकेटिड अच्चन सिट इन है ने सबसे पुराना इनहां पर ने बात करते हैं यह located कहां पे हैं तो यह located है भूमनेश्वर के अंदर option B is the right answer भूमनेश्वर ठीक है तो लिंग राज जो फेमस टेमपल है जो शीव का शीव के लिए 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 भागवान शीव के सबसे पुराना मंदिर है भूमनेश्वर का और सोम वंची किंग ने इसका दिर्मान करवाया था आंसर भी भूमनेश्वर नेक्स वेशन पर आते हैं which of the following countries hosted the first South Asian Games पहले दक्ष्चुन एश्याई खेलों का आयोजन निमन में से किस देश ने किया था तो first South Asian Games और्गनाईज हुए थे कौन से यर में यह और्गनाईज हुए थे 1983 में पहली बार और यह हुए थे काटमांडू के अंदर काटमांडू कहां पे हैं नेपाल तो आंसर क्या होगा नेपाल के अंदर first South Asian Games जो हैं held हुए थे यह हर दो साल में एक बार और्गनाईज हो जाते हैं बाकिये कभी जैसे occasion होता है तो नहीं भी और्गनाईज हो पाते हैं लेकिन time period इनका यह है कि दो बार में और दो साल में और्गनाईज हो जाते हैं तो first South Asian Games कहां पे held हुए थे कार्ठमान्दू नेपाल के अंदर option A is the right answer next देखिये headquarter of the Indian Institute of Astrophysics is located in भारती खगोल भोची की संस्थान का मुख्याले कहां स्थित है तो Indian Institute of Astrophysics की बात करे it is located in Bangalore option D सही answer होगा mostly headquarters देखा गया कि Bangalore में ही located होगा जैसे कि ISRO का बात करे ISRO जो Indian Space Research Organization है हमारे Space Agency है उसका headquarter भी Bangalore में ही है तो option D जो है आपका सही answer होगा अगला देखिये who among the following has not received भारत रतन निवन में से किसे भारत रतन से समानित नहीं किया गया है ठीक है चार options आपके सामने है महत्मा गांधी पंडी जौहारलाल नहरू अटल भिहारी वाजफ़े सचिन तेंदुलकर यह चार options है and you have to choose कि किसे भारत रतन से समानित नहीं किया गया है ठीक है या दखना महत्मा गांधी को कभी भारत रतन से समानित नहीं किया गया है option A Рudis option A is the right answer महत्मा गांधी को नाम यादख वह किसी जी क्यों आज़िए मानेज आपको और तीनों का नहीं भी पता है तो महात्मा गांधी का यार दखना महात्मा गांधी जी को भरत रतन से कभी भी सम्वानित नहीं किया गया है ठीक है? So, option A is the right answer चलिए, आगे बढ़ते हैं Next question दिया गया आपको With reference to the development of a country, which of the following countries is associated with the growth national happiness देश की दिकास के संदर्द में, if we talk about उस निमल में से कौन सा देश प्रकल रास्ते कुशाली से संबंदित है Growth National Happiness के अगर बात करें तो ये 1970 के अंदर जो भुतान के किंग है, उनके दौरा शुरू किया गया था इस प्रकार का एक इंडेक्स उन्होंने निकालना शुरू किया था तो आंसर होगा यहां पर भुतान, option A, सही जवाब हो जाएगा आगे बढ़ते हैं Which of the following is a Harvest Festival of India निमन में से कौन सा एक किसानी त्योहार है Harvest Festival की यहां पर बात भी गई है दर्पका, तेशी, लोडी, एंड कीज, और बॉनालू इसके लिए राइट आंसर होगा जिसे Harvest Festival भी कहा जाता है यह बहुत ही फेमस फेस्टिवल है पंजाबी लोगों का जो पंजाबी लोग है और जो पंजाब में भी काफी धूम धाम से मनाये जाता है लोहरी जो है वो सही आंसर होगा इसके लिए यह हार्वेस्ट फेस्टिवल है तो option B is the right answer ठीक है बॉनालू की बात करें तो बॉनालू कहां का फेमस फेस्टिवल है यह है तेलांगणा का तेलांगणा का एक प्रमुक फेस्टिवल है जिसमें महाकाली की पूजा अर्चना की जाती है तो यह हार्वेस्ट से संबन्द्स नहीं हूँ हूआ तव अप्शन दी तो नहीं सकता तीज के बारे में आप सभी को पता यह तिरप्ता तेशी कि अगर हम बात करते है तो बात करे तो यह रिपधर्ट तेशी की बात करे तो ये बोठव का होगता है बोटर भर्स डहे होता है गोर्ऄ हमने बाले लोग इसे संबंडित रहले में अभालो भार सेंगिता ति महां काली कि पुय आलचना की जाती थे ग्हार की मैं तप ग्लूहरी आपशिंधा से भाली डाले Lazawad ए देफ से धानि-धार में आपने काफी इस्तुहार के बारे में सुना होगा देखा भी होगा काफी धूम धाम से यह बनाया जाता है फोन इंडियन has not received the Nobel price निमन में से किस भार्के को Nobel price से समानिक नहीं किया गया है ठीक है आपको चार Ops दिये एक चूज करना मदर टेरे साने काम किया है शांती के लिए अबन बच्चों के लिए बहुत जादा काम किया मदर टेरे साने इन्हीं Nobel price समानिक किया गया है अमरत्य सेंड शेय हैं इन्होंने काफी टेओरीस अपनी दी है तो मरत्य सेंड al-bilir पुछ छानाम किया लिए। करें तो हाल ही में 2014 मैं नूबल प्राइसे सम मानिच किया गया है इन्होंने बच्छों की ठीज में ज्य breed में जैसे हमको चोशन से बचाना उंके लिए। इन्हों काफी काम किया है कि लास सट्यार्थी साथ में पूछा जाता है मलाला यूट्यूब जाई इन दोनों को नोबल प्रैस दिया गया था 2014 के अंडर ठीक है डोक्तर एकीजी अब्दुल कलाम को नोबल प्रशकार से सम्मानित नहीं किया गया है हलंकी डोक्टर अब्दुल कलाम को बहुत सारे वोर्ड दिये गए हैं बहुत ज्यादा संख्याम इन्हों ने अवोर्ड प्राप्ट किये हैं तो कुछ दीखर को फिरशन सीलह आव यह सम्मानित चारा जाहे जगा है और वीर्स अवर इसलह और वेक ईंहें शरीण हैं क्याहकु ने वह अध्याया है चाहिसा जाह स्पर गुणी को सलेखस किये तो कि अंजिया था यहां उप्राप्टर कर अ माई लाइफ और माई मिशन निमन में से किसकी आप में कथा है यह आपसे पूछी रही है चीक है चार ऑप्शनस आपको गिवन है बाबा राम देव गुरू राम रहीम रतन टाटा एंड महात्मा गांधी यह आपको बताना है तो ऑटो पायग्राफी जो है माई लाइफ माई अब बात करते हैं महात्मा गांधी की जीवनी है उसके बारे में पूछा जाता है इनकी ओटो बायोग्राफी का नाम याद रखना स्टोरी ओप माई एक्सपेरिमेंट स्टोरी ओफ माई एक्सपेरिमेंट वित टूथ यह इनकी ओटो बायोग्राफी है महात्मा गांधी की क्लियर तो माई लाइफ माई मिशन का संबन है बाबा राम देर से अगले कुशन की तरफ बढ़ते हैं जिनी जोग गुरू धी कहते हैं नेक्स वे सामने है कि छैतुरगार के पॉर्भा में स्थे चैतुरगड किले में एक प्रसीद और रचित्य मंदिर है यह मंदिर कौन सा है थूज इस फेम चैतुरगर पोर्फ इंपल वाग पुछा गया है जो कोरभा में चैतुरगड किले के अंधर सब्सक्राइब करते हैं हम आदी शंतराचार्य मंदिर की भारत के कौन से राजय में है तो उत्तर परदेश के अंदर है बात करते हैं वाहरा मुर्ती मंदिर की बारत की राजय में तो यह MP के अंदर है और यह को भी अच्छे से आप पढ़ीये तो कि आ अपके कहीं ना करी क्शिन बनके आ सकते हैं तो यह नहीं कि आंसर देखा हमने वीडियों में वीडियो को जल्दी से skip कर दिया और फॉरवार्ड कर दिया वह एक अच्छा वे नहीं होता है पढ़ाई करने का सारे options को साथ देखे चलोगे तो क्या पता कौन सा option कभी question बनके आपके सामने आ जाए तो आपका कम से कम एक number तो हाँ पर बच सकता है तो answer के साथ options को भी जरूर आप पढ़ना चाहिए ठीक है अगला question है which of the following award are given to recognize player's lifetime achievement sport जीवन वेसे कौन सा पुरसकार ऐसा है जो खेल के छेत्रों में खिलाडियों की जीवन भर्थी उपलब्धियों के लिए दिया जाता है lifetime achievement जिन्होंने sports में हासिल किया है जो achievements है उनके जीवन भर्थी जो उपलब्धिया है उनके लिए sports वे फिल्ड में ज अवोड दिया जाता है उसका नाम है द्रोनाचार्ये अवोड option A right answer होगा जो है जो होगी के बहुत ही प्लेयर थे तो होगी के फिल्ड में एक प्रॉफी उनसे संबन्दित है जिसका नाम है ध्यांचंद प्रॉफी दी जाते है होगी के फिल्ड में ध्यांचंद प्रॉफी भी इससे याप दखो और ध्यांचंद पुरसकार दी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवोड दिया जाता है ध्यांचंद ड्रोनाचारी अवोड कहां दिया जाता है जो भी बैस्ट कोछ उते हैं उन्हें को जोनाचारी आवोड से शमानित किया जाता है ठीक है यह कुछ इंपॉर्टन पॉइंट है और राजीवानी कियल रतन ये हाइस्ट ओनर होता है किसके फिल्ड में ये स्पोर् जो अच्छा पर्फॉमेंस रहता है अच्छा रिकॉर्ड रहता है उसे अर्जुन प्रसकार से जमानित किया जाता है अगले क्वेशन देखिए विचोप की फॉलॉइंग इस नोट है इस ने जीता मेल कौन थे इस इस तो यह सारे पूछे जाते हैं तो सारे जैसे ऑस्ट्रियन ओपन तो आई पहले देखते हैं कि ग्रेंड विंवर्डन होता है इसके साथ यूएस ओपन याद दखना यूएस ओपन भी ग्रैंड स्लैम होता है तैनिस के फिल्ड में लेकिन होगा हमारा डी इंडिन ओपन भी जिगा याद दखो यूएस ओपन लिए चारो ग्रैंड स्लैम होते हैं टूर्नार्मेंट होते हैं टैनिस के लिए चलिए आगे देखते हैं विचोफी फोलंग इंडियन एक्रस इस पार्ट ओफ ग्लोबल गर्ल अप कैंपेंड बाया दा इंडिया में तो नहीं है बट फिर भी आंसर होगा इसके लिए चौपरा ओप्शन एज दार्ट आइज दार्ट आश्टर के वैश्वी गर्लफ अभ्यान का हिस्सा है गर्लफ अभ्यान है क्या बेसिकली जो गर्ल्स है उनके अपलिफ्टमेंट के लिए ताकि उनका के लिए कि एडूकेशन के लिए चलाय गया है पुछा ये गया है कौनसे इंडियन एक्टरेश इसका पार्ट है यह आप से पूछा गया है वह अभी हलंकी इंडिया में तो नहीं है बट फिर भी आंसर होगा इस लिए प्रैंका चोप्रा ऑप्शन एज दाहा आइज अशर तो याद दखना इसके साथ साथ UNESCO की भी ब्रेंड अम्वेसिडर है प्रेंका चोप्रा उप्षिन ए उसके आप इंकी करेंट्ली अभी जो इन्हें आवोर्ड मिला है उसके लिए आप इनकी तस्वीर भी देख सकते हैं अग्ला देखिए फूरोड थी बुक एंड अप्षिन दी इस था राइट आँसर ठीक है एडम स्मित के दूआरा लिखी गई है वह एक अथर है आप देख सकते हैं इसका निर्देशन किसने किया है चार ओप्षिन आपके सामने हैं तो यह बहुती फेमस फिल्मेकर है बहुत सारे मुवी इस इन्हों ने बनाई है बह अप्षिन जो है यह सही आंसर होगा सथ्य जी ठीक है यह आप इसके देख सकते हैं आगे देखते हैं कि मिनहाज ए सिराज कुछन ने पूछा गया है था था इतिहास के लेखा कि जिनका नाम है मिनहाज ए सिराज में हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग कों से छेत्र को दर् that रिच हिम्हाने कुष már था वो उन्होंने कौसे च्यट्र को धश्वाने के लिए किया गया था वह चेतर है पंजाब हरिया ना उन्हें यमणा पंजाब घरियाना तथा गंगर एवं यमना की बीच की भूमी इन एरियास को दर्शाने के लिए उन्होंने हिंदुस्तान का शब्द का यूज किया था आपको याद रखना है यहां पर सभी आंसर होगा चलिए आगे बढ़ते हैं पर!". आपको दिया गया है करोनाल्ड गैरी टेंच कहां आयोजित किया जाता है। थे का भी हम ने देखा थे जा इसको फिए शेहर में यह जाता है यह आप से पूछया है यह मई से जून के बीच में आयोजित किया जाता है यह होता है पैरिस के अंदर को बताना है यह सके तस्वीर आम्रावति की आपको Allah यह बहुत ग्रेटिस्ट स्टूपा में से एक है यह है अंत्रपरदेश के अंजर ऑप्शन की सही आंसर होगा अंत्रपरदेश ठीक है चल यह आगे बढ़ते हैं Lessons life taught unknowingly is a autobiography of which actor आपको एक जीवनी जीगे है जिसका नाम है Lessons life taught unknowingly is an autobiography कौन से एक्टर की ऑथोग्राफी है यह आपको बताना है जल दिये वड़ा सक टाइम दे रहे हैं क्रेशन के लिए क्रेशन एजी है और इंपोर्टन भी हो तो आप इसका आंसर कीज़े आराम से इसक आप इसका कवर पेज भी यहां पर देख सकते हैं ठीक है और आगे बढ़ते हैं नेक्स कोशन है कि इच्छाओं का गाम इसका नाम है चारुपलम किस मंदिर के स्मीप सित है बताइए चारुपलम दा विलेज ओप इंक्लाइन इस लोकेटेट नियर विच टैंपल कौन से टैंपल के यह पास महीं आपको इसमें बताना है बताएए यह कहां पर लोकेटीड है यह पहले इसका नाम है राज-डाजेश्वर मंदिर केरल में हैं आप्शन ची यहां पर सही आंपर हो जाएगा ठीक है क्लेट फूछा गया था कि विलेज नाम था चारुपलम तो कोन मंदिर के सित है चाराज-डाजेश्वर मंदिर कहां पर केरल के अंदर है ऑप्शन सी इस रहा देख सकते हैं यह लिखा है गांडी जी ने जो भी हमारे यूट है उसके लिए उन्होंने बुक outta टी नहोंने जो भी पर्सनल एक्स्टिजिन्स की आपनी सारी चैसे वन्होंने इस बूह के अंदर लिख है निकिए तो हिंस ऑब्राज मौहन दाश करम चंद गांडी महात्मा करेंगे मोहंदास करमचन गांदी इसके दुबारा से कवर पेज भी आप देख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं कि विच्छ कंट्री होस्तिट दा फर्स्ट वर्ल्ड कप in 1975 1975 में प्रथम विश्व यूकप की मेजवानी किन होने की ती कौन से देश ने की ती आप नहीं लगी मानदन योजना की लाभारती कौन होगे पहले भी आ चुका है कोने पहले पहले थी आचुका है तो मैंने पहले दीटेल में आपको समझाय था 18 वर्ष से और 40 वर्ष के जितने भी लोग हैं जो अन ओर्गनाइज सेक्टर में काम करते हैं तो पीपल वर्गिंग इन अन ओर्गनाइज सेक्टर आर एलिजिबल फोर इस स्कीम तो 18 से 40 वर्ष उनकी आयू होनी चीए एज होनी चीए पहली एलिजिबलिटी ये कहती है दूसरी ये कहती है उनकी मंतली इंगम 15,000 से कम होनी चीए तीसरी इंपोर्टेंट बात कि ऐसे लोग जब अपलाई करते हैं तो उनने 3,000 पैंशन मिलेगी पर मंत कब 6 साल की उमर के बाद ठीक है तो क्या समझे हम इससे ये स्कीम लागू की गई है ऐसे लोगों के लिए जो एस रंगटी छेत्र में कारे करते हैं उनकी आयू जो है कितनी होने चीए 18-40 वर्ष के आयता को अपलाई कर सकते हैं 15,000 से कम उनकी सैलरी होनी चाहिए तीन हजार एक्जेक्ट उनको पैंशन दी जाएगी कब जब उसाथ वर्ष की आयू को क्रोस कर लेंगे ये इस योजरा के कुछ प्रोविजन से तो ऑप्शन 2020 के विश्रम कालीन ओलंपिक हिल कायोजन कोन सा देश करेगा बताया ना मैंने क्योंपिक्स और गनाइज होने वाले हैं तो अलंपिक्स के ऊपर कोई भी क्रेशन आता तो उसको स्कीप नहीं करेंगे हम लोग 2020 के जो ओलंपिक्स हैं बताया जापान के शहर टौक्यों के अं सामिल गया है जो पहले शामिल नहीं थे फाल है यहादा कराटे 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 शानिल किया गया है कलाइम किसा शफिंग शामिल किया गया हम फोर्ट गेम जो यार दखना है वह स्केट बोर्डिंग यह इंपोर्टन बनता है आने के भी काफी चांसिस है कि यह चार गेम जो है नए एड किये हैं 2020 के ऑलम्पिक्स में चारो गेम जो आपको यार दखने है मैस कोड भी हमें सुमी देख लिया और कहां पर होंगे जापान के शहर जापान में कोन से शहर में होंगे तो तोप्कियो के अंदर और ऑघिशन आते जायेंगे आगे बढ़ते हैं नेक्स क्षेशन का कि को आईलेंट से जाना जाता है यह टेमपल कहां पर लोकेटिद है सबस इस टेंपल को पिकोक आईलेंड टेंपल को उमानंद मंदिर के नाम से भी जाना जाता है उमानंद सही आंसर होगा अगला देखिए फाइन लेग गली एंड मिड विकेट आर टर्म्स असोसियेटिज विड विड स्पोर्ट बहुर इसी क्वेशन है फाइन लेग गली या मिड विकेट विकेट शब्द का यूज से ही आप पैचा सकते हैं यह जो टर्मिनोलोजी है यह कौन से गेम से सम्मंदित है इजी क्वेशन है बहुत इजी क्वेशन है आंसर होगा क्रिकेट ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा आगे बढ़ते हैं विएर्ञीस शोट अं पोगीट इन इंडिया भारत में तर्थ मंदिर कहा श्रीत है यह आपको बताना है शोट बहुत बहुत करें बहुत में चचीन है लिए आप देख सकते हैं यह बहुत के कहा पे नाम है general theory of employment interest and money and it was written in 1936 and was written by ये पुछा गया है किसके द्वारा लिखी गई है चार options है Adam Smith होगा Amritas Sen होगा APG Abdul Kalam होगा या जोन मैनार किन्स होगा देखो इसका answer कैसे चूज कर सकते हैं अगर अर्थ शास्तर की बात हुई एकनॉमिक्स की बात हुई है APG Abdul Kalam का इतना संबंद नहीं है Adam Smith का भी संबंद नहीं है अब बचता है option COD ये दोनों आप शास्तरी थे इकनॉमिस्ट थे बहुत एकनॉमिस्ट रहें अमरत्य सेन भी और जोन मैनार किन्स भी तो आंसर इन दोनों में से कहीं एक होगा ठीक है इसके लिए जर्णरल ठीक है अगला देखिए और वांगला तुहार भारत के निमन में से किस राज्य में मनाया जाता है वांगला पैस्टिवल इस सेलेबरेटीव इन विजोपती फोलिंग स्टेट ओफ इंडिया आपको बताना इस तुहार में क्या होता बेसिकली जो गारो ट्राइब जाती है जो इस फेटिवल को मनाते हैं और सुण कि सूरिय में विज 1200 की ओशाइब वी से आफू तता है भी यह मनाया जाता है कहां कहां पर नागालेंड कि नागालेंड के साथ में संट बांगलादेश में elt ऐisations में में मनाएजा अबश्य B. Meagallia, नहीं जही हो जाएओ, घारो ट्राइब जो है, मेघाले में आपने सुना हो ना, आपने सुना हो, घारो खासी और जैंतिया की पहाडिया है, तो आपने सुना हो न, जही जवाब हुझेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं which of the following organization is the governing body of world tennis निमन में से कौन सा संगतन विश्व टैनिस का शाशी निकाय है टैनिस काउंसिल होगा इंटरनेशनल टैनिस काउंसिल होगा या टैनिस फेडरेशन होगा या टैनिस फेडरेशन आंसर क्या होगा जल्दी से जवाब दे मुझे इसका हेड़कॉर्टर कहां पर है लेंडन के अंदर है लेंडन में इसका हैड़कॉर्टर है उसे कहते हैं इंटरनेशनल टैनिस फेडरेशन ऑप्शन दी इस राइटार्स है अगर देखिए जैसे गवर्निंग बोड़ी आ जाएं तो आपी फेडरेशन वर्ड ही काफी बाद मतल्ला मैं यह नहीं करें हर में ही फेडरेशन आपो याद रखना है तो mostly cases में फेडरेशन ही बोलते हैं उसे जैसे कि टैनिस फेडरेशन ऐसे ही अगर हम फुट्बॉल की बात करें तो ऐसा ओर्गनाइजेशन तो फुट्बॉल की गवर्निंग बोड़ी है तो वह है फीफा फीफा फुट्बॉल ऐसोचेशन पॉप्शन दी इंटरनेशन टैनिस पेडरेशन इस के लिए सभी जवाब होगा अंतराँस्ट्य टैनिस महा संग अगले कोशन देखते हैं आण ललीटकला अकैडमी इस ऐपेक्स कल्चरल्ग में इंस्टीट ओफ वीच सेक्टर कला लालीटकला अकेडमी किस के लिए फेमस है फेटर के लिए फेमस है म्यूजिक के लिए फेमस है व्योग विज्वा अगला question है who has written the book five point someone इस question पे जाने से पहले मैंने शायद पहले भी बताया है आपको एक बार फिर से बता देती हूं कि five point someone book का नाम किसे लिखा है तो जिन्होंने लिखा है उनकी कम से कम पांच या छे famous novel ऐसी है अग्जाम में a question definitely उसमें से question आता ही आता है ठीक है सारी जो भी फेमस बुक्स जो हमें लिखी है उनको सब याद हो जाएगा famous novel है half girlfriend movie भी बन चुकिया तो इसको यादखना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है half girlfriend के बाद यादखना वन इंडियन गर्ल वन इंडियन गर्ल इसके बाद आपको यादखना है revolution 2020 revolution 2020 उसके बाद यादखना है three mistakes of my life क्या यादखना है three mistakes of my life इसके बाद आपको क्या यादखना है one night at call center ठीक है one night at call center और एक तो आपके question में है five points from one ठीक है तो इसके लिखी है चेतन भगत के दुआरा यह सारी books के नाम जो मैंने आपको बताया है यह चेतन भगत की books हैं तो सारे books का नाम आपको यहाँ पर यादखना है कोई भी question आए कोई भी book पे इसारी important books मैंने बता दी है तो काफी books पर इन्मेर पर इसले exam में पूछी भी जा सकी है कोई चेतन भगत इसके लिए आपका राइंसर होगा यह से तवर पेज आप देख सकते हैं इसे इंडियन ओरिजन साइंटिस्ट को दिया गया है जिसने कारिये किया है अपन इसके लिए आपको बताना है साइंटिस का नाम होगा श्रवन कुमार, Option A is the right answer इन्हों ने इंजरी और स्पाइन के फिल्ड में काम किया है जिस वजए से इन्हें दा ओर्डर ऑफ कैनेडा जो एवोर्ड है कैनेडा का बेस्ट सिटिजन अवोर्ड उससे समानित किया गया है इन्हें से कौन सा एक पूछा गया है तो हार यूग में सही नहीं आपको कुछ फेस्टिवल्स लेगे लेख एंड साइड में राइड साइड में उसके स्टेट के नाम लिये गए तो सही जिस आंसर देखना है गुडी पारवा की बात करें तो महारास्तर बिल्कुर सही है बै सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं गुडी पारवा महारास्तर बैसाखी के दिन एक और दुखत घटना हुई थी तीहास में वह हुई थी तेरह अप्रेल उनीस सो उनीस को जलिया वालाबार हत्याकान बैसाखी के दिन हुआ था कहां हुआ था अमरित्सर में हुआ था अमरित्सर कहा है पंजाब में है इसी से आप इसको यार्दक को बैसा की पंजाब का एक अच्छा फेमस फेस्टिवल एक अगला देखते हैं इंडियन बॉक्सर मैरिकॉम बिलॉंस टू विच नोर्थ इस्ट्रन स्टेट भारतिय मु पर यहां पर राइट अउट्सर हो जाएगा ठीक है यहां पर जाएगा आप आउसर क्या होगा ऑप्शिन ली मनिपूर तो यहां बिच ओफटी पोलोइंग मॉनुमेंट प्लेस पेर्स इस कॉर्ट प्शें यह है कि निमन लिकित में से कौन सा समारक स्थान युगम सही है आप पर कुछ मोनुमेंट्स दिये गए हैं कुछ प्रेसिस दिये गई है मैच खोपति कि पोलएं कि और यह करना है कि कौन सा प्रेयर इमें से कर्यक्त है कर्क्त है यह चूस करना है तो अलाई दर्वाज़ा कहां पे है? तंजोर के अंदर है यह गलत बात है दरवाजा कहाँ है? अलाई दरवाजा किया था है था कुछतिव मिनार कोcketुर का मेम में गेत है तो महरोली कहा है दैले कि पर हो करेक्ष नहीं है तो गलत आंथर ँप अन्ию में ँगें आलाइ है कहां पे हैं है दिल्ली के अंदर है और ताज महल कहां पे है यह आगरा में है तो तीनों स्टेट्मेंट गलत हैं जो थर्ड स्टेट्मेंट है गोलकंडा फोर्ट है वह सही आंसर है ताज महल का निर्मान किसमें करवाया शाह ने करवाया रेड फोर्ट लाल किले का निर्मान भी किसमें करवाया शाह जहाने ही करवाया ठीक है और गोलकंडा फोर्ट का निर्मान है किसमें करवाया तो या दखना खुली कुतुब शाने गोलकंडा फोर्ट का निर्मान करवाय ठीक है क्लियर, option C, right answer है यहां पर यह आप इसकी image भी देख सकते हैं, इहां पर ठीक है, second question है, who has written the book Earth Shastra, Earth Shastra पुछ तक किस में लिखी है, ठीक है, चार options आप पर सामने है, Earth Shastra book लिखी है, Kautilya में, option A, right answer होगा, Kautilya, Kautilya के द्वारा लिखी गई है, Earth Shastra, Kautilya को चानक्या के नाम से भी जाना जाता है, तो क्या कह सकते हैं, कि चानक्या को Kautilya भी कहा जाता है, ठीक है, अब शास्त्र इन्होंने लिखी है, और यह संस्कृत के अंदर यह बुख जो है, इनके द्वारा लिखी गई है, ठीक है, next important thing, यह कौन से काल से है, कौन से पीर आदक नहीं लिखी है, अकबर नामा, दूसरी इन्होंने लिखी है, आएने अकबरी, ठीक है, अदर की उपर यह बुक है, आएने अकबरी और अकबर नामा, यह दोनों लिखी है, Abboul Fuzzle ले, अब उल फजल कों थे, जो अकबर के, अबर की इस आझ कालह कल ind Wakai. जो नो रतन उनमें से एक रत्म थे जिनका नाम था अबूलफजर कोडिल्य जो है वह सही आंसर होगा कोडिल्य के द्वारा लेकी गई है अग्षास्त जिसमें चानक के अभी कहा जाता है अगले क्वेशन है इन्विट स्टेट इस रण उत्सव सेलिबरेटीड रण उत्सव किस राज्य के अंदर मनाया जाता है रण उत्सव बेसिकली क्या है यह एक प्रकार का बहुत ही पेमस तैस्टिवल जिसमें म्यूजिक डांस यह सब चीज़े इवेंट होते हैं ठीक है यह होली के होली तक चल इसके इवेंट के इवेंट होते हैं इसके अंदर बहुत ही फेमस एक फेस्टिवल है गुजराथ स्टेट का तो गुजराथ इसके लिए सही आंसर हम लेंगे ठीक है अगला देखिए अमनेस्टी इंटरनेशनल इस एस्टीटीड विच ओप टी फोलेंग निमन लिखित में स्टीड को सिनननल इसके एक एक जर्फाहिक जान कास रिपोर्ट LAUंक की जाती है आखलंकी कोई ऐसे खास बीपोर्ट नहीं है यह आपको यादध नहीं पर मानवाधिकार के ऊपर कोई भी रिपोर्ट आती है तो यह रिपोर्ट आमनेस्टी इंटरेशनल के द्वारा रिलीस की जाते हैं तो आमनेस्टी इंटरेशनल का संबंध किस से है? सब्सक्राइब करते हैं सभी को पता होगा या आप उनकी तस्वीर भी देख सकते हैं इनका संबन है अप्षन पर विश्नु शर्मा द्वारा रचित पश्व पर आधारित नीती कठाओं के उपर सिव संग्रय का नाम क्या है विश्नु शर्मा वैसे तो बैसिकले काथा हैं वह पर होती है वेकिन की कठाओं की उपर भी है updated इस संग्रय को कहा जाता है फंच तंट्री की कहानिया आपने सुना होगा ना पंच तंत्र की कहानिया, तो पंच तंत्र किसके द्वारा ये लिखी गई है, किसकी कलेक्शन है ये विश्नु शर्मा का, ठीक है, तो आंसर क्या होगा इसके लिए, option C हाँ पर right answer हो जाएगा, अब बात करते हैं, कथा सरित सागर, ये किसके द्वारा लिखी गई है, तो इसक बहुत important है, option C, पंच तंत्र इसके लिए हम सही answer लेंगे, ये आपने देखा होगा, पंच तंत्र की कहानिया, जो हम जब बच्पन के ताइम पर पढ़ते थे, इसके अनिमेल्स की भी जो स्टोरी बगारा इसके अंदर mention है, ठीक है, next question है, अखबर नामा और आइने अगवर आइने अगवरी किसके द्वारा लिखी गई है, मैं हमेशे कहते हैं, options पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया करो, क्योंकि कभी भी option, question 1 के सामने आतकता, जैसे मैंने अबुल फजल के बारे में बताई चुकी है, उनकी दो बुक आपको यादत ही है, एक है अगवर नामा, दू किसरी है, आइने अबरे, तो दोनों ही किसके द्वारा लिखी गई है, आंसर होगा अबूल फजल, option C, अबूल फजल, clear, चलिए आगे बढ़ते हैं, next question है, kapilashwar temple in Tamil Nadu is dedicated to which Indian god, Tamil Nadu का kapilashwar मंदिर किस भार के देवता को समर्पित है, kapilashwar temple कहां पे है, Tamil Nadu में है, और किसके ल याद रखना कि शीव और पारवती की पूजा अलचना यहां पे जाला तर होती है, तो शीव को dedicated यह मंदिर है, answer होगा इसके लिए, option D, शीव, option D, यहाँ पे सही answer होगा, तपलashwar temple का सम्मध किसी होगा, शीव मंदिर से, option D, सही answer है, यही इसकी प्रसीड भी आप यहां पे सही नहीं है, ठीक है, आप तो कुछ Monasteries दी गए हैं, कुछ मठ दिये गए हैं, साथ में उनके जो location है, वो कौन सी जगाए पे स्थीत है, इस प्रकार से आप से question दिया गया है, ज़री से पहचानिये, तवान के बारे में पढ़िए, तवान कहां पे है, अजना प्रदेश के है, तो हमारा answer क्या होगा, option B, घूम, घूम जो है, जम्मू कश्मीर में है, ये गलत statement है, घूम मोनस्ट्री कहां पे है, ये है, दाल्जी लिंक के अंदर, ठीक है, कहां पे है, दाल्जी लिंक के अंदर है, तो option D, यहां पे सही answer हो चाएगा, तो यही question में पहचानना था, क कौन से मोनस्ट्री जो है, इस question में, उसके पेर से मैच नहीं करती है, तो मोनस्ट्री कौन सी है, घूम, जो कि जम्मू और कश्मीर में नहीं है, इस लोकेटी इन दाल्जी लिंक, option D, जो है, ये question का सही answer है, ठीक है, आगे बढ़ते है, और बटु कमा festival is celebrated in which state of India, बटु कमा भारत के किस राजिय में मनाया जाता है, ये festival आपको गिवन है, और ये बुचा है, कौन से state में ये celebrate किया जाता है, ये आपको बताना है, तो बटु कमा festival की बात करें, पंजाब, तेलांगना, उत्रपरदेश, महरास्त्रा, आंसर क्या होगा इसके लिए, तो सही answer होगा, य जैसे कि फूलो का त्योहार आप इसे कह सकते हो, ये क्या है, जो नो दिन जो नो दिन आते हैं, तो उससे पहले कुछ प्रपरेक्शन की जाते है, कुछ तयारिया की जाती है, तो ये दुर्गास्ट में तक ये त्योहार चलता है, तो नवरात्री के टाइम पे बेसिकल इस जो है, मनाया जाता है, तो आगे बढ़ते हैं, जो क्यों कहा जाता है, इसके पीछे रिजन क्या होता है, आंसर है, इसका डॉक्टर अप्डूल कलाम को, मिसाइल मैं ओफ इंडिया कहते है, ये भारत के एलेवन फ प्रेजिडेंट थे, ठीक है, ये नम्मर याद रखना है, कौन से नमबर के रास्ट्रपती से तो इलेवन फ नमबर के प्रेजिडेंट थे, इन्हीं मिसाइल मैं ओफ इंडिया क्यों कहा जाता है, क्योंकि जो पोखरन कहां पे है, ये राजस्थान के अंदर है, पोखरन सेकिंड जो टेस्ट हुआ था, उसके जो मुख्या आर्किट थे, हैड आर्किटेक्ट थे, वो कौन थे, वो थे, डॉक्टर अपडुलकलाम, इस वज़े से इन्हें मिसाइल मैं ओफ इंडिया का टैग भी जो है दिया गया है, इन्होंने डवलप्मेंट का इनका डवलप्मेंट में बहुत ही बड़ा योगदान रहे बैलिस्टिक मिस मिसाइल के और लॉंचिंग विकल्स के डवलप्मेंट में इन्होंने काफी काम किया, इस वज़े से इन्हें मिसाइल मैं ओफ इंडिया भी कहा जाता है, और 11 प्रेजिडेंट है भारत के रहे थे, डॉक्टर एबीज अब्दुलकलाम को कहा जाता है, यह आप देख सकते है यहां भी, आगे देखते हैं, इन्विच सिटी ओप इंडिया, दी ओनली टैंपल ओफ ग्रमाइज लोकेटीड भारत के किस शहर में ब्रहमा का एक मात्र मंदिर स्थित है, पूरे भारत के अंदर एक मात्र भ्रहमा का मंदिर स्थित है, वो है राजस्थान के जिले अजमेर में अजमेर के अंदर है पुषकर, पुषकर कहां पे है, अजमेर एक डिस्टिक है, अजमेर कहां पे है, राजस्थान के अंदर है, राजस्थान के पुषकर में ब्रहमा का एक मात्र मंदिर स्थित है, इस मंदिर को एक और नाम भी दिया जाता है, जगत पिता का मंदिर, तो अगर जगत पिता का मंदिर पूछ लिया जाए अब्रहमा मंदिर पूछ लिया जाए एक मात्र मंदिर ऐसा थी थे जो कहाँ पुषकर के अंदर अजमेर जिला राजस्थान में ऑप्शन डी आदर ना पुछ तो पूरे मात्र मंदिर है ठीक है अगले कुशन देखिए तो विच स्पोर्ट आर्दे टम्स वजीर नाइट किंग और क्रीन एसोसियेटेड किस खेल से वजीर घोड़ा राजा और रानी का संबंध है ऑप्शन सी शत्रंज सही आंसर होगा इसके लिए किसकी शब्दावली है शत्रंज खेल की ये शब्दावली है चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कुशन देखते हैं पॉलेंग बॉक्स नोर्ट रिटंग वाई जौहार लाल नहरू नेनविशेट मैसे कौन सी पुष्थ सजाना नेहीं लिखिए चिक है आपको चार चार बुक्स के नाम दिये गए हैं यह पहचानना यहां से कौन सी बुक्स जवाहर लाल नहरू ने नहीं लिखिए चिक है आपको इस question के अंदर चूज करना है तो एन ओटो बायोग्राफी ये लिखी गई है उनके द्वारा अब बंच ओफ और लेटर्स ऑप्शन ए सी और बी ये तीनों बुक्स लिखे हैं जौहारलाल नहरू ने लेकिन ऑप्शन वी दब्रोकन विंग ये जौहारलाल नहरू के द आगे बढ़ते हैं next question देखता है तो हमें बहुत सारे question करने है तो miscellaneous का पूरा topic आज finish करना है जितने भी question बचें है miscellaneous के वो सारे आज एक ही video में complete करेंगे और miscellaneous के section है जो आया हुआ exam में MTS के पूरा session हमारा section हमारा पूरा complete हो जाएगा इसे के साथ बहुत सारे question आप cover कर चुड़े हम पहले भी video में आज में इसको बिल्कुल खतम ही कर देते हैं तो चलिए अगला question देखते हैं which of these is the famous art form of करनातक that combine dance music dialogue costume makeup and stage technique to create a unique experience इन में से कौन करनातक की एक प्रसिद कला रूब है जिसमें करनातक की प्रसिद कला है जिसमें सारे जीज़ें मौल है वह है यक्षगान option A यादर ना यक्षगान से संबंद दिते क्लियर option A सही answer होगा अब बात करते है कलरी पट्टू की option B पर आजाओं यह कहां का famous एक आर्ट है यह केरल स्टेट की कतकली और ओटम ठुलूल यह तीनों ही famous art form है केरल राज्यकी लेकिन option A यक्षगान के केरल राज्यकी नहीं है यह कहां की है यह करनातक राज्यकी है तो option A यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं इन्विट सिटी ओप इंडिया इस मल्टी आर्ट कॉंप्लेक्स कोल्ड भारत भावन लोकेटिड इट वोज इनोग्रेटिड बाइट बाय देन प्राइम मिनिस्टर मिसिस इंद्रा गांधी 1982 बहुकला परिशर भारत भावन भारत के किस शहर में स्थीत है इसका उठगाट इसके लिए आप आसर देना जल्ली सांसर दीजिए कहां पर लोकेटिड है यह है एंपी मध्यप्रदेश के शहर भौपाल के अननर तो ऑप्शन वी जो है यह सही आंसर हो गया है यहां से ठीक है अगला कुशन देखो मिनाक्षी टैमपल इस लोकेटिड इन विच्ट इन व तो मिनाक्षी मंदेर किस राज्य में स्थित है यह वहां पर अधाये मधूरह के अंदर सब्सक्राइब कहां पर मताये मधूरह करें के अंदर ओप्श्ञूराइब आप यह ए क्यूंद ऑप्शन हो जाएगा तहरो चुल्य दपर तो अधिल नाडू कॉन से गया दी दिन ल जुर्फेंशीजोर यार दखोगी। इसको बनवाया किस में था। कॉंसे सामराज्य के टाइम पे ये मंदिर बनवाया घया था। तो पांडया सामराजय के ताइम पे मिनाक्षी टैंपिल को कंस्टक्ट किया गया था ठीक है और कौन से राजय में है ये है तमिल नाड़ गेंदर क्लियर चलिए आगे बढ़े विचोपती फोलेंग स्पोर्ट हैज नौट बीन प्लेड एड़ ओलंपिक सिंस 1900 ओलंपिक में उनी सो से अब तक निमन में से कौन सा खेल नहीं खेला गया है उल्लंबिक्स की शुरूरात होती है 1896 in 1986 में कहांब रहे होती है ग्रीज के शहर एथैन्स को पहली बाः से 1900 में दुबारा से ओर्गनाइज हुए तब सिर्फ चार टीम्स ने पार्टिसिपेट किया था क्रिकेट में तो लैक ओफ पार्टिस्पेंट्स की वजए से कोई टीम पार्टिस्पेट ही नहीं करेगी तो गेम कैसे हो पाएगा इस वजए से ओलम्पिक्स में ये गेम जो है पर्ष्छ का नाम बताना है जिन्होंने लिम्पिक्स में पदक जीता है भारत की तरफ से इसके लिए आंसर होगा आपका केँडी जादव केडी जादव ऐसे पहले भारत। हैं दितो वे तो फिमेल के लिए डिर्या आंसर क्या होगा फिम्राइफ की लिया अंसर और करन्नम मलेश्वरी करनम मलेश्वरी पहली ऐसी भारतिय महिला है जिन्होंने उलम्पिक्स में पदग जीता है 69 किलोग्राम कैटेग्री में है और भारत उलन से इनका संबंद है यह बात हमने की मेल फीमेल की कहां हुए इसले में ग्रीस अथन में फॉए तो आब और इंपोर्ण चीज देखो सारे को सब्ढ़ेदें को कबर कर देते हैं अब 2020 में जो ऑलंपिक्स होने जा रहे हैं वह कौन सिभी सामर ऑन्याफिक्स है समर ऑलंपिक्स 2020 को होंगे तो जापान के शहर जापाल शहर टोक्यों के अंद होंगे 2020 में अंदर नेक्स इंपोर्टन चीज देखो पूछ से खटा दिया गया है तो दो गेम याद रखो बेसबोल और जने उलम्पिक से हटा दिया था ठीक है तो अपको याद अखना यह कुछ ते जो उलम्पिक से अर्गनाइस होने वाला है नेक्स इर तो इंपोर्टेंट टॉपिक बनता हैं तो मैंने तो एक प्रशन में आपको सारी चीजे कवर करवा देए हूं कोई नव एक्वेशन जरूर आपके एक्जामें में से आई जाएगा ठीक है तो क्रिकेट जो है इस क्रिशन के लिए राइट आंसर होगा अगला देखिए है थांग का की बात करे तो यह मार्शल आड़ की मार्शवाट चाहें तो पर सकते हैं अदर वाइस इतने पढ़ने की जरत हमें नहीं है हमारा आंसर क्या हो गया यहां पर सिलंबं कहां कि एक मार्शल आर्थ तमिल नाडू की है मुकना मनीपुर यार रखो गटका यार रखो पंजाब चीक है अगर आगे बाकी दो पढ़ना ही नहीं ऑप्शन बी जब सही आंसर आ गया तो इतना टाइम क्यों डिस करना इस जिन्दा वर्ल्ड कप विश्व कप में चार शतक बनाने वाले प्रतम भारतिय बल्लेबाद कौन है यह आपको इस क्वेशन हम बताना है ऐसे प्रतम भारतिय बल्लेबाद जिन्होंने फोर सेंचुरी लगाई है उनका नाम बताईए केल राहुल रोहित शर्मा शिखर धव हो गया है अगले दूशन दिया गया है आपको एक ऑटो बायोग्राफी दी गई है एक जीनी दी गई है आपने कथा दी गई है जिसका नाम है एक्सपेरिमेंट विड टूथ इस बेस्ट ओन होस लाइफ सत्य के प्रयोग इस यह नामत पुस्त किसके जीवन पर आधारित है तो यह आधारित है मोहंदास करंचंद गांधी महत्मा गांधी के जीवन पर आधारित है ऑप्शन ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा ठेक है मोहंदास करंचंद गांधी प्रिश्ट के टीम के कप्तान थे फाइनल मैच हुआ था नाइंटीन एटी थी का यह भारत और किसके बीच में खेला गया था वैस्ट इंडियस के बीच में यह फाइनल हुआ था और इस तीम इस मैच के अंदर जो भारत के कैप्तान थे वह है कपिल दे ऑप्शन सी राइट आंसर हुआ ठीक है कपिल दे क्लिया आगे बढ़ते हैं विच्टी इस डिक्लेर्ड एज सिटी ओफ मुजिक वाई युनेस्को युनेस्को की दुआरा कि शहर को संगीत का शहर घुशित किया गया है चार ऑप्शन आपके सामने हैं संगीत का अब यहां से इंपोर्टेंट करेंट अफेर का एक क्वेश्चन जो मुझे याद आ रहा है कि पहली ऐसी भाग के सिटी पहला ऐसा भारत का शहर बताओ जिसे युनेस्को ने अपने युनेस्को वर्ट हेलिटेस्टी के अंदर शहर के अंदर शामिल किया शहर की सूची के वह भारत का शहर है एहम्दाबाद एहम्दाबाद सिटी को एहम्दाबाद सिटी को युनेस्को ने अपने जो युनेस्को की सिटी सूची है शहर वाली सूची है उसके अंदर शामिल किया है इसी इनके साथ ही भारत की पहला शहर बन गया है ठीक है यह आपको यादत है है एंदाबाद ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं 2017 में इसको इंक्लूट किया गया है इसकी इनामी राशी होती है इसकी जो प्राइज मनी होती है और अब बात करें हम सबसे हाइस्ट गैलन्ट्री अवोर्ड की हम बात करें सबसे हाइस्ट गैलन्ट्री अवोर्ड की अगर हम बात करें तो वह होता है परम वीव चक्र क्या होता है परम वीव चक्र ठीक है यह आपको यादक ना इसकी जोई नामी राशी हो होती है दस लाग और शोरी चक्रिकी होती है 1.5 लेक्ट क्लियर ऑप्शन दी यहां पर आपका सही आंसर हो गया है तो यह नेक्स कुशन पर देखते हैं विचोगती फोलॉइंग मॉनुमेंट प्लेस टेयरीज करेक्ट निमन लिखितने से कौन सा समारक उसके स्थाम से सही पर यह बताना है तो अजल्दी से पढ़िए स्टेटमेंट और उनकी लोकेशन देखिए और आंसर कीजिए हवा महल कहां पे हैं पंजाब में हैं नहीं हवा महल कहां पे हैं यह हवा महल है जैपूर के अंदर और हवा महल को बनवाया किसने था जो निर्मान करता है उन्हें कि इसे बनाया था किस ने बनवाया था सवाई प्रताप सिंग ग्रैंड सन थे किसके सवाई जैसिंग के सवाई जैसिंग जिन्हों ने जापूर सेहर महल करल दूसरा है महल कहां nalanda के बात जालन कि युनभर्टी कहां पे यह है भिहार के अंदर ौ ना लानदा युनीवर्सीटी की मुंधर क्सा और ता दिली के लाल्किले को किसने बन सब्सक्राइब निर्मान करके हैं वह उनकी लोकेशन है विक्टोरिया मेहल शही स्टेटमेंन यह पास्ची मंगाल में ही लोकेटीड है बाकि स्टेटमें तीनों गलत है और कहां कहां लोकेटीड है वो भी देख लिया हमने निर्मान करता भी देख चुके हैं तो चलिए आग लोकेशन देखते हैं इन विच उफ्टी फोलंग डांस दी विमन डांस लाइक पैर्ट निमन गीट में इस महिलाएं तोटे की भाती इंद्य गरती है इसमें आपको बताना है यह प्रकार का ट्राइबल डांस है और कौन से राज्य का फेमस है यह है चाथिसगर राज्य के अंदर काफी यह डांस आपको यह आपको या धर्गना है जाब करें ऐसे कहां का फेमस है यह मध्य परदेश का मध्यर परदेश के अब एंदर डांस ऀमासाirmशा को थे नियुक्त की तै करें यह शपाइंस के इस आफंवार्य गादकारे तो यह श्रकेसी इसे त्रिपूरी डांस भी कहते हैं त्रिपूरा का डांस है और इसे त्रिपूरी डांस के नाम से भी जाना जाता है भगोरिया डांस को ठीक है सुवा एक ऐसा डांस है जिसमें विमन जो डांस करती है वह एज लाइज पैरट डांस करती है ठीक है तोटे की भापी कोई डाउट हो जल्दी से आप पूछ सकते हैं कोई क्यों नहीं समझ में आ रहा हो तो कहना है कि मैं एक क्लास इंजिन पॉलेटी के ज़रूर लेंगे पहले ही से हमारी सीविस कंप्लीट हो जाए उसके बाद हम करवाएंगे इंजिन पॉलेटी भी ठीक है तो सुवा सही है अगला देखिए अनब्रेकेबल इस न ओटो बायोग्राफियो और ब्रेकेबल किसकी आथ में तथा है यह आपको बतानी है सानिया मिर्जा वासी मक्रम क्रिस गेल किसकी है अनब्रेकेबल जो हातम कथा है वह है इंडियन बॉक्सर मेरीकॉम सही आंसर होगा अब जल्दी से मेरे साथ साथ आंसर करते ही बताईए मैरीकॉम भारत के कौन से राज्या से संबंद रखती है मैरीकॉम का संबंद को उसे राज्या से बढ़ती है या आप पर क्वेश्ण दे रहे हो मैं जल्दी सा मुझे आंसर करते जाएं सानिया मिर्जा की ओटोबाइग्राफी का जो नाम है वह क्या नाम है एस अगेंस्ट और्ट्स ठीक है यह भी पुछा जा या सकते हैं इस अगेंस्ट और किसकी ओटोबाइग्राफिया आपने कथा है सानिया निल जाके मैरी कॉम की देखा हमने अनुप्रेकरबल जल्दी से संबंद बताईए मुझे मैं मैरी कॉम का संबंद कौल से राज्या से बता अभी तक मेरे पास कोई भी आंसर नहीं है आई सीज का हनी त ख़ण के निमललीकित में सों संगीट उत्थर परदेश से संबंद नहीं है या आपको बताना है कौन से अब चाहिन पिरण जीजिक और इंध act observa और रसिया कॉन से एससे flight जे दिए यह तीन हो उत्तर पर्देश से संबंद रखते हैं वेश्या कि नहीं जाना है कर जआ जाता है नाम या रखना है विरहा कजरी रस्या किस संबंदने है उत्रपर्देश से तपा गिज़ीं नहीं रखता है यह पंजाब का अगले कोशन देखते हैं प्लाइंग ऑफिसर का नाम बताना है तो है बीन एवोड़ेट बाइड परम विल चक्रे से सम्मानित होने वाले भारतिय वायु सेना के एक मात्र अधिकारी कौन है यह आपको बताना है यह प्लाइंग ऑफिसर है और इनका जो में जो रोल रहा है योगदान रहा है तो 1931 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था तो श्रीनगर के एर बेस पे जो अटैक हुआ था उन पे इनका काफी बड़ा योगदान था तो हलंकी जो परमवीर चक्र है इन्हें मर्नो प्रांथ मिला है लेकिन इनका नाम देख लेते हैं नाम है निर्मल जीत सिंग सिखो ठीक है तो ऑप्शन दी जो हापको याद रखना है फ्लाइंग ऑफिसर थे तो इनका जो श्रीनगर में एर बेस पे हमला हुआ था इंडियन पाकिस्तान बार में 1971 में वहां पे इनका बड़ा रोल था इनको परमवीर चक्र जो है ये मर्नो प्रांथ दिया गया है तो ऑप्शन दी निर्मल जीट सिंग सिखो इसके लिए सही आंसर होगा अगले क्वेशन देखते हैं प्लेयर वो हैज बॉन ग्रेंड स्लैम टूर्मेंट अलोंग इद ऑलम्पिक गोल्ड मैडल इस एवाड़िट विद गोल्डन स्लैम ऑलम्पिक स्वान पदक के साथ कि ते बहुत अच्छा प्रस्कार होता है, इसमें गोल्डन स्लैम है जिसमें फोल्मपिक गोल्डन स्लैम ऑलाधी को जीटा है है तैनिस से ही संब्द है इसका जर्ण जिए होते हैं उनमें पदक जीता हो जीते हूं उनका बिनी रहा है उलम्टिक में भी गौल्ड मेजल जिता हो उसवेक्टी को गौर्डन स्लयम दिया जाता है ठीक है और चार ग्रेंड लेम तैनिस के इस प्रेकार है जिसे यूएस उप ऑर व्रेंच आपन हुआ और ब्रितिश आपन हुआ ठीक है तो यह चार जिसने ग्रेंड श्लैम जीते हूं प्लस उसमें एक गोल्ड मैलल जीता है विम्टिक में उस रैक्ती को दिया जाता है गोल्ड़न स्लैम तो आंसर होगा इसलीब वोर चार ग्रेंड नम इस प्रकार से तो चार ग्लैंड स्लैम जीते हो और साथ में एक गोल्ड मेडल जीता हो अलम्ठीक में उस लेक्टिक हो गोल्डन स्लैम से समानित किया जाता है तो ऑप्शन इंडिया तक future is now is written by whom इंडिया तक future is now किसके द्वारा लिखी रही है इस बुक के बारे में पूछा गया है इस बुक को किन्हों ने लिखा या आपको बताना है आज से बताइए क्या होगा यह बुग लिखी गई है शशी थरूर के द्वारा ऑप्शन सी राइक आंसर है शश इनकी एरा ओफ डार्कनेस यह दोनों बुक भी जो है कब इसले एक्जाम में पूछी जा चाहिती है एरा ओफ डार्कनेस दूसरी यादख नहीं है वाई आई एम हिंडू ठीक है वाई आई एम हिंडू तो यह दो बुक है खेंवा शशी थरूर की जो आपको यादख ने क् सी हाँ पे राइटार से है अगला देखिए रविंद्र संगीत इस अ कलेक्शन ओप सौंग विचा संग दूरिंग डा फेस्टिवल रिच्वल सोपा स्टेट रविंद्र संगीत लोग गीतों का एक समूह है जिसे किस राज्य के त्योहार और अनुस्थानों के दोरान गया रविंद्र नाथ टैगोर का संबंध्स in बंगाल से सम्वंद्र माफ टैगोर के लिखे गए गीनल के संदित लिए वह इसके लिए आप आसानी संथ दे सकते हैं कर स्टम बंगाल के त्युहार और अनुस्थान होते हैं वहां पे रविंद्र सभाइब नार टैगोर को 1913 के अंदर नोबल पुरसकार से समानित किया गया था नोबल पुरसकार उन्हें प्राप्थ हुआ था लिट्रेचर के फिल्ड में कौन से वर्ष में 1913 के आंदर यह भी हांग से एक important point बनता है जो एजाम के लिए important है पश्रिम बंगाल जो है इसके लिए right answer होगा चीक है चल यहांगे बढ़ते हैं Which is the biggest award given by the International Shooting Sport Federation International Shooting Sport Federation की ओर से दिये जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान कौन सा है Shooting Sport Federation की तरफ से जो दिया जाता है सबसे बड़ा सम्मान हूँ है Blue Cross Option C जो है right answer है अब इसी के साथ एक चीज़ याद रखो पहले ऐसे भारतिये का नाम अगर आप पहले भारतिये जिन्हें सम्मान गिया गया है वह है अभी नव बिंद्रा ठीक है तो ऑप्शन सी ब्लू क्रोस यहां पर राइट आंसर हो जाए ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं मलाला यूसुफ जाई से पहले कौन नोबल पुरसकार से सम्मानित होने वाले सबसे यूवा वैक्ति हैं मलाला यूसुफ जाई को नोबल पुरसकार मिला है 2014 के अंगर इसके लिए इन्होंने गर्स की एजुकेशन के लिए कारे किया है 2014 में इन्हें नोबल पुरसकार से समानित के अंदर मलाला यूसुफ जाई के साथ एक और वैक्ति को भी नोबल पुरसकार मिला है उनका नाम है कैलाश सत्यार्थी क्या नाम है उनका कैलाश सत्यार्थी को भी 2014 का नोबल पुरसकार मिला है इनके साथ अब पूछा गया है कि इन्होंने नोबल पुरसकार क्राप्त किया है इन्होंने क्या क्या च्रेश होती है उनके अंदर जो ब्रेक्स लो गता है उसको उसकी डिस्कवरी किये इन्होंने मात्र 25 वर्ष के थी इससे पहले जो नोबल पुरसकार दिया गया कि इस प्रकार से आए सबसे पहला नोबल पुरसकार सबसे यंग व्यक्ति को दिया गया उनका नाम पुछे तो नाम होगा विलियम लॉरेंस ब्रैग ठीक है लेकिन अगर आप हाल ही की बात करें कि सबसे यंगेस्ट कोन है सबसे यंगेस्ट है मलाला यूसुफ जाई जिनकी आयू मात्र 22 वर्ष है टिक है विलियम लॉरेंस बैक इस तराइट आंसर है क्लिया चलिए आंगे बढ़ते हैं कि टाइगर डांस और बाग नाच ऑप ओडिसा इस डन इन विच हिंदू मंथ और इसा का जो बाग नाच है किस हिंदू मा में मनाया जाता है यह आप से पोच्छा है बताइए कौन से महिने कि अंदर मनाया जाता है गफार न करें सिर्फ चेत्र का महिना कौन साह दुन नए साल कोई यई के इए का पहले जो महिना होता है हिंदू कलेंडर के एकोर्डिंग उसे चेत्र कहते हैं तो ऑप्शन सी चेत्र के महीने में यह मनाया जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं अधिरेश हुआ असम राज्य हुआ जो भी ट्राइबल एरिया जैसे ऑडिसा के अंदर ऑडिसा के साथ 36 गर्डर यह कुछ राज्य है जहां पर यह डांस मनाया जाता है इसकी पूजा होते है कर्मा नाम की एक देवता हैं उनके पूजा की जाती है कर्मा देवता किसके प्रत प्रतिक है और यूब आवस्था के प्रतिक है इस वज़े से इनकी पूजा की जाती है तो यह जो फेस्टिवल है कौन से रित्व के अंदर मनाया जाता है यह मनाया जाता है पत जड़ रित्व के अंदर ऑप्शिंदी जो है राइता आंसर ठीक है पत जड़ रित्व रित् पंजाब के लोग गीतों से उत्पन में अक्सर एक प्रेमी की विथा को दर्शाया जाता है पेन ओप सेपरेशन आपको इसमें से किस फोक सॉंग के अंदर देखने को मिलेगा और पंजाब का एक फेमस फोक सॉंग है चीक है इसके लिए आंसर होगा टपा तो बाकि तीनों आ प्रेमी की विथा को दर्शाती है तो आंसर होगा टपा क्लियर आगे बढ़ें चलिए आगे बढ़ते हैं को इस्टा मैनुसेक्ट्रेट्ट्रेट्ट्रिंक रुओफ जा मेर्स उम्दा फूट्स परोसे निर्मित मन बसंद पे रुओफ जो गर्मियों में बहुत ज्यादा हम लोग पीते हैं के निर्मान करता कंपनी का नाम पूछा गया है कि मैनुसेक्ट्रिंग कंपनी कौन सी है तो कभी भी आपने अगर रुओफ जा की है तो इसकी बोटल के उपर एक चोटा सा नाम निखा होगा हमदर्द हमदर्द लेबरेट्री जो है यह इसकी श्यूष बापने बिश्यूष अब को मैन बाते हैं उसनी वोर्ट गया समद्ध किस से है बताये अथ्लेटिक्स ऑप्शन सी जो है वह वह सही आंसर हो है अथ्लेटिक्स से संबंध है अब पूछन यह बनता है उसनी बोल्ट को से जेश से रखते है यह जमाइका देश से सम बास्केटबॉल को प्रशाषित करने वाले अंतरास्त्र संग'tan का नाम क्या है जल्दे से बताइए इंटेंशन बताना है जो बास्केट बॉल को रिगुलेट करता है पूरे विश्वर के अंदर काई तसा कि बताई सफी जवाब क्या होगा इस के लिए हिस इसका सही जवाम होगा FEBA आप दिखो FEBA की फुल फॉर्म क्या होती है International Basket Federation इंटरनेशनल बास्केट वॉल फैडरेशन ऐसे ही अगर हम बात करें अगर नापको Tennis की बात करो थो Tennis के लिए होता है ITS जैसे की International Tennis Federation ठीक है यह होता है Tennis के लिए और कुछ य sharp को आड़ रखने है कुछ है की भाडिया में मनाया जाता है क्वों से स्टेट में बताईए यह क्या है एक क्लादा राजे के के एंवर यह लीड के चांट है को सूकिन है इसके द्वारा लिखी यह पुस्तक लिकी गई है तारभाई शंदे के ताराभाई शिंदे एक मराथी विमन है, मराथी महिला है, ठीक है, तो यह एक फैमेनिस्ट है, जो कास्ट बगरा के अगेंस्ट इन्हों बहुत सारे कैम्पेंड चलाएं है, तो अधारा सुदारग भी है, तो 1882 के एंदर इन्होंने इस पुस्तर को लिखा था, कंपैरिजन बेट्वीन और मैन, ताराभाई शिंदे, ओप्शन ए, हाँ पर ही राइट अंसर हो गया है, ठीक है, नेक्स्ट पूशन देखें है, चलिए, इस दा फॉर्म ओफ मार्शल डांस इन्पंजाब, पंजाब के मार्शल डांस का रूप इन्में से क्या है, यह आपको बताना है बागा, दागा, लागा या पांगा, चारो टांस बहुत ही जबत सिमिलर हैं, तो एक मार्शल डांस जो है पंजाब के में से वो है बागा, ऑप्शन ए या दक ना बागा, ठीक है, क्लियर, कोई डाउट हो, जल्दी से पूछो मुझसे, कोई क्वेशन पूछन पूछना हो वरना फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स क्वेशन देखते हैं, आज हम मिस्लेजियस के सारे क्वेशन को कम्प्लीट कर ही देंगे, ठीक है, सही आंसर दे रहें, तारा भाई शिंदी सभी बच्चों का सही आंसर है, और अगले क्वेशन का भी आंसर कीजी, चलिए आगे बढ इसले क्वेशन में देखा जिन्हें मिसाइल मैं ओफ इंडिया भी कहा जाता है, तो डॉक्तर एपिजियर अब्दुल्कलाम के लिए राइट आंसर है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, नेक्स क्वेशन देखते हैं, क्या है? कि प्रत्म फिलिप कोटलर रास्ट्रपती पुरस्कार से किसे समानिज किया गया है जल्दिसा अंसर बताइए तो अब 2019 की बात करें तो बहुत सारे अवोर्ड इन्होंने जीते हैं ठीक है तो इनका नाम है हमारे प्रधानवंत्री नरेंग्र मोधी अब यहां से जिखो इंप अब कर दो इसको कोई अगर आपका एकजाम होने वाला इस वर्ष में एक वह बन सकता है इसमें फिलिप कोटलर प्रेजिदेंशल आवोड यह मिला है अमेरिका की तरफ से इने अब बात करते हैं यू एक की तरफ से उन्याकिप एमिरेट्स की तरफ से इन्हें जो आवोड म मिला है यूए एक कि तरफ से अब भात करते हैं रश्या के तरफ से रश्या के तरफ से 220 और ऑफ का स्योर पीस प्राईज भी मिला है यह फ्राहिवां नि क् concretize unpack कृषिज प्योर्ट बड़ाय तो इसे प्रेज़ेटेड नियansen चैंपियं स्प्राइवार्ड का ऊंग फिलिप कोटलर में गीवन प्रेजिडेंशिल अवर्धिकältृ नरेंद्र मोधिस के रिगाए कानसर और बाकि इनके चार आवार्ड मैंने बता है यह भी बहुत सादा इंपोर्टन यह आप से पूछे जा सकते हैं चलिए नेक्स स्वेशन है मेहमूद गजमी ने 16 टाइम स्वमनाथ टेंपल पर तो जो फेमस सोमनाथ टेंपल है यह कहां लोकेटिड है यह आप से पूछा गया है चीक है तो यह शीव के लिए काफी फेमस है शीव को डेडिकेटिव यह टेंपल है गुज्रात के अंदर ऑप्शन दी आदक ना गुज् किस खेल से जुड़े वे शब्ड है यह आपको बताना है इसमें आंसर बताइए बॉक्सिंग बिल्कुल सही आंसर दिया है बॉक्सिंग से संबंदित है मुख्य बाजी से ऑप्शन बी जो है यह राइट आंसर है ठीक है आगे देखिए इंद्रा सहानी एंड अधर्स वर् सब्सक्राइब करेंगे इसको कि आपके एक्जाम में जो है यह काम आ सकता है समीधान में जो हमारे फंडमेंटल राइट्स हमें क्या कहते हैं कि जो भी एंप्लोर्मेंट होगा जो भी रोजगार होगा उसमें हर इंसान को एक्वल अपोर्चुनिटीज मिलनी चाहिए तो एपोर्चुनिटीज इन पब्लिक एंप्लोर्मेंट यह हमारा एक फंडमेंटल राइट हैं लेकिन आर्टिकल 16 क्लोस 4 में यह भी कहा है कि स्टेट अगर चाहे तो वह बैकवर्ड क्लासिज के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजन जो है बना सकती है अब यह तो दो दो सब्सक्राइब क्लासिज के लिए बनाए गई थी मंदल कमिशन तो बैकवर्ड क्लासिज के लिए बनाए गई थी मंदल कमिशन तो बैकवर्ड क्लासिज के लिए बनाए गई थी मंदल कमिशन तो रिजर्वेशन से संबंधी थी केस था जो 1992 में आया था तो ऑप्शन भी र अगला देखिए और दूरिंग विच्टिवल दानों क्रेम डांस इस परफॉर्मड बाइदा खासी ट्राइप्स किस त्युहार के दोरान खासी आदिवासी लोगो द्वारा नों क्रेम निर्थे किया जाता है आपसे पुछ है रहा है ठीक है तो आंसर क्या होगा इसके लिए करें यहां आपको दिये गया है देखे नोंग क्रेम का मतलब क्या होता है क्ञा बन राज्य केंदर और इसे कहा जाता है वंगला क्लियर तो त्राइब है थो खासी गारो जैनतिय तीनों पहाड़ी कहां पर है। फासी गारो जो ट्राइब्स है। इनका यह मुख्षे त्युहार है। और नौग क्रेम का मतलब होता है गोट कीलिंग सेरेमनी। थी कि बक्री की बली यहां दी जाती हैं। मेघाले राजे के अंदर बांगला जो है सही आंसर होगा क्लियर है चलिए आगे बढ़े वो इस दफर्स इंडियन तुगेट दा आई एससेफ ब्लू क्रोस क्वेशन यह पुछा है ब्लू क्रोस हमने देखा किसके लिए दिया जाता है शूटिंग के फिल्ड में तो शूटिंग के फिल्ड में हमने देखा पहले भारती एक कौन है जिने इस अवोर्ड से समानित किया गया है वहां पे उनका नाम है अभीना विंद्रा मैंने आपको तब भी बताया था कि जो में आप्शन के साथ साथ आपको जो एडिशनल इंफोर्मेशन देती हूं वह आ इंवनली कितने से कौन सा राज्य है लोग कला यूग में सही नहीं है स्टेट दिया गया है और वहां पे उसके आठ दी गई कला दी गई और आपको यहां से मिलान करना है मधूपनी पेंटिंग की अगर बात करते हैं तो यह विहार की फेमस चित्र कारे बिलकुर सही है तं इसक्री नहीं चले अंवन कला यह अब अगर आगे देंगेर फिरक्ट ली टेयरे पक्री तंजह रागत करता है विए हम से कुछा विए पुछन ही तोटल 28 पदक जीते हैं और भारत की तरफ से पहले ऐसे मेल जिन्होंने भारत के पदक जीता है तो आंसर होगा केडी जादव इसनी क्यूशन में भी मैं करवा चुकी हूं और फीमेल की बात करें तो फीमेल होगी करनम मलेश और जिन्होंने भारत के लिए पहले सबसे पहले ऐलम्पिक में पदक जीता है तो यह मेल फीमेल वाला टॉपिक भी क्लियर है ठीक पुषित करने समन्मित करने एवं बरहवा देने के लिए दिया गया था ठीक है इस इंस्ट्यूशन का नाम है भारती अनुसंधान केंद्र इंडियन डिसर्च सेंटर बस्यादत में ठीक है ऑप्शन बी करके सही आंसर लेंगे अगला राजगाट किसकी समाधी है समाधी व होगा अब बात करते हैं शांतीवन की शांतीवन किसकी समाधी है तो पंडित जौहारलाल नहरू मैं आपको शोर्ट को मिलिक देती हूं पंडित जौहारलाल नहरू की समाधी का नाम है शांतीवन अब बात करते हैं वीर भूमी वीर भूमी किसकी समाधी है वीर भूमी कहां एक दो इन्डरा गांधी कि पॉइंट सेखी थी are just a little पार्चों बहुत इंपोर्टन है कोई भी समाधित पुछी जा सकती है सारे एक में कवर हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं फिर्ट इंग्लेंट बैग्मिंटन चैंपियंशिप जीतने वाले पहले पहार प्यां कौन थे इनका नाम है प्रकाष पादुकौन ऑप्शन अप्शन आगे ठीक है इसकी ऑथर है अना स्वेल ऑप्शन डी हां पर राइट आंसर होगा अनस्वेल बस आपो यही आदन है अनस्वेल का नाम तो ब्लैक ब्यूटी जो पुख है काफी बार कॉश्चन पीट भी होता है कुश्चन धान में रखना इसकी जो ओथर है वह एना स्वेल की यहीं सब् दांस इस परफॉर्म्ट ओनली वाएगा अन्मेरिट गर्ल्स ओफ दा मालवा कम्यूनिटी ऐसा मृत्य बताना है जो केवल मालवा समुदाई की एविवाहित लड़कियों के द्वारा तस्कूत किया जाता है यह पेमस है मध्य परदेश के अंदर और इस दांस का नाम क्या बताना है यह बेसिकली होली के ऊपर यह डांस पर्फॉर्म किया जाता है उस ताइम पर जो अन्मेरिट गर्ल्स है मालवा समुदाई की वह इस दांस को परफॉर्म करती है उस डांस का नाम क्या है फूल पती ठीक है ऑप्शन सी फूल पती जो है इसके लिए राइट आंसर लेकिन जो कर्मा डांस है वो है ओडिसा का डांस है तो यह भी ऑप्शन को भी धान रखना ऐसा नहीं कहीं आंसर देखते ही आगे जल्दी से फॉर्वाड करके देख लिए क्लास ऐसा बिल्कुल मत करना ऑप्शन भी बहुत जादा इंपोर्टेंट है चलिए आगे बढ़त जो आइपिल फॉर्मेट में 5000 रन बनाने वाला पहला बल्लेबाज बनाया है ठीक है यह आपको बताना है बताइए सही जवाब क्या होगा नेम्दी ग्रिकेटर वू बीकें दी फॉर्स एवर बैट्समें तो स्कोर 5000 रन्स इन आइपिल फॉर्मेट उनका नाम क्या हो जल्दी से बताइए सही आंसर क्या होगा इसी कुमाउं के नाम से भी जाना जाता है ठीक है क्या कहा जाता है कुमाउं कुमाउं सोंग घर्वहली संगीत घर्वहली गीत भी लिकास जाता है तो इसका नाम है ठाडिया ऑप्षिंसी यादक नाम को ठीक है मांड जो है यह फोग सौंग्ट है यह राजस्थान राज्य का फोग सौंग्स और नाम को ठीक है आगे बरते हैं एक कॉस्पी नेक्स वे केंठेर भारत के कौन से राजय छीष है कि आपको बता रहा है अप्टकश मेरे डाहिए यह ऊचुर 20 जरा सी के अंदर यह लोकेटेड है आगे बढ़ें चलिए कोई डाउट होता पूछ सकते हैं आगे बढ़ते हैं के बहुत ही एक फेमस ऑथर है जिनका नाम है आरके लक्षमन ऑप्शन की यहां पर राइट आंसर हो और क्या होगा आरके लक्षमन क्लिया आगे देखिए ओली पैस्टिवल्स लिस्टिड विलो अर पैस्टिवल ऑफ असम के नीचे आपको जितने भी त्योः गये गए हैं इस सारे त्योः असमराज्य के फैस्टिवल है ओफ दीस विचोफ विच्व फोलेग फैस्टिवल स्पेसिवल क्योश्टिड इनक नेकिन चारों में से एक को थे लौ sua अशान की कमाख्या देवी का मंदीर जो निलना को इसमें चूज करना किया रिखां थाहाँ पैंसर के लि Dellay आप धर कि आ cognitive यहार अम्भूबाची फेस्टिवल एक बहुत ही फेमस फेस्टिवल है असम में तो कमाक्षा देवी के टैंपल है गुहाटी में उसके अंदर यह सेलेब्रेट किया जाता है क्लियर है चलिया आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट देखते हैं इंडिया हैस्टिवीच कंट्री इन दफार्टर फाइनल सोफ तुथावजन इलेवन वर्ड कप दो हजार ग्यारा का जो इंडिया क्रिकेट विश्व कप में वारत ने किस देश को हराया था आपसे पूछा है पार आइधिया ने फाइनल में किसे हरा है इंडिया वर्श सुष का मैच था पाइनल में यह आइसंग पता होगा जो किकेट लवर्स थे उननको पता हुआ कि वारे में वर्ल्ड कॉप की बात करें तो इंडिया और श्री लंका के बीच में फाइनल मैच था 2011 का ठीक है तो 2011 को जह मैच था इसमें छे लिकट से भारत में श्रेलंका को हराया था और वर्ल्ड कप की ट्रॉफिय जो है अपने नाम गी लिया तो ऑप्शन दी ऑस्टेलिया जो है यहाँ पर सही जवाब है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं इस स्थापना किस वर्ष की गई थी इंटरनेशनल कबड़ी फैडरेशन का हैड़कौर कहां पर है भारत के अंदर यह है जैकूर के अंदर इसकी स्थापना कौन से वर्ष में हुए है तो 2004 के वर्ष में इसकी स्थापना हुए ठीक है तो कोई डाउट हो जल्दी से पूछी और ऑप्शन भी 2004 यहाँ पर राइट आंसर है ठीक है जली कट्व बूर्पाइट टेक प्लेस हैं जली कट्व बैलो के लड़ाई कहां पर होती है जली कट्व देखिए इस प्रकास एक पेस्टिवल है बहुत ही फेमस पेस्टिवल है यह बहूत जयादा जो है फ्किन्ट अ जल्दी कट्टो बुल फाइट कों सा राज्य के अंदर जाता है यह आपको पता होना चीए 65 के लिए अंसर होगा जल्दी से आंसर दीजिए तर्मिल नाडो ऑप्शन C यहां पर राइट आप बात करते हैं जो बुल है इसका साइंटिफिक नेम पूछा जाता है कि इसका साइ नेम है बॉस इंडिकर्स के नाम है बॉस इंडिकर्स चीक है ऑप्शन C राइट आंसर है अगला देखिए विच ओप्टी फॉल्विंग स्पोर्स पर्सन इस नोट एसो सीटीट टू होकी निमन में से कौन सा खिलाडी होकी से संबंदित नहीं है चार प्लेयर्स के नाम दि सही स्याइब है इनका सम्भद है क्रिकेट से इंक रीकेट विंग टी यह एक प्लेयर एड्वमंद प्लेयर है क्रीकेट की अअबmee से हैं कि होकी सिये हूँचन ऑपह सही आंसर हो गया जਹ गया चालिए आग्यधे आगे नेक्स बैक कुर्ष्टी ओप्लेंगर इस नोटए इंडियन सूपर लीग यह एक टूरणामेंट नहीं है किसका आपको बताना है इंडियन सूपर लीग फुट बॉल का थो नंदर किसkie संभड़िय। ृट्व swimming protagonية 근 establishing a इंडियन्सूपर Lig इसके लिए डा आंप सीव आघे रखे को देवता यूद्ट को समर्पित को समर्पित के किस लिए गिवर। कौननफी छेत्रे के लिए सरस्वती संवान अवोर्ट दिया जाता संगीत के लिए साहत्य के लिए के लिए पत्रकारिता के लिए या डान्स के लिए आप को इस क्वेशन में बताना है ठीक है । सिसके लिए रा extrêmement हुगा है लिट्रेचर साहित्त के फिल्ड में यह सरस्वती सम्मान आवोर्ड जो है दिया जाता है सरस्वती सम्मान आवोर्ड के बारे में जो बाते यह तक नहीं वो यह है कि कब स्टार्ट किया गया नाइंटी नाइंटी वन में कौन से इसको स्टार्ट किया है तो केके बिर्ला फांडेशन जो है केके बिर् लेडी को 2018 का सरस्वती सम्मान से समानित किया गया है यह तीन इंपोर्टेंट पैक्ट थे जो एक्जाम में पूछ जाने की संभावना है ठीक इससे अदर्वाइस और कोई क्वेशन सरस्वती सम्मान से नहीं बनता है लिट्रेचर की फिल्ड में यह अवोर्ड दिया जाता है अगला क्वेशन है बिच उप दी पॉलोंग इस नौट नुकलियर पावर स्टेशन निमन में से कोन एक परमानो उर्जा सैंप्र नहीं है ठीक है बताना है एक नुकलियर पावर स्टेशन नहीं है आपको यह कुछ जगह के नाम दिये गया है जैसे कि रावत भाटा रावत नुकलियर पावर स्टेशन नुकलियर पावर स्टेशन नहीं है कौन सी नदी के किनारे पे गोदावरी नदी की नारे ठीक है ये दो प्रैक्ट याहां से बनते हैं जो आपको या दखने पड़ेंगे तो रामा गुंडम जो है वहां पे एक न्यूकलियर पावर सेशन सेंस्ट पर नहीं है यहां पर सेमस राम का मंदीर है और गोदावरी नदी के किनारे पर सीथ है अगला कुछन देखते हैं दिवियंदू बर्वा का संबंध निम्ण में से किस खेल से है दिवियंदू बर्वा इस एसोसियेटेज विद्विच ओपन से खेल खेलते थे यह क्वेशन में आपसे पूछा गया है ठीक है ये कॉलकाता के रहने वाले हो तीन बार इन्होंने चैस की ग्रेंड मास्टर जो चैंपियनशिप है वो जीती थी इन्होंने तो इनका संबंध है ऑप्शन ए चैस शत्रंज खेलते थे ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर होगा ठीक है दिवियंदू बर्वा का संबंध किस से बात करें तो आंसर होगा राजस्थां के कौन-कौन से फिमस पोक डांस है जो एक्जाम में पूछे जाते हैं उनके नाम कुछ इस प्रकार से हैं पहला नाम या दखोगे काल बेलियर डांस राजस्थां का एक बहुत famous dance है second आपको याद रखना है घूमर घूमर राजस्थान का एक जो राजपुती महिलाएं होती है वो घूमर dance को perform करती है घूमर के अलावा याद रखोगे कट पुतली कट पुतली भी राजस्थान के अंदर काफी की तो नाम जो है राजस्थान से संबंधित हैं आगे बढ़ते हैं चली आगे बढ़ते हैं बुल जऑ इंगिन रोलर ठीक है इस एक पर रडाव मैनी इंगिन स्टेट मिलकंट पक्षी कितने भारतियों ये राज्यों का राज्य की ये पक्षी है स्टेट वर्ड पुछा गया है कि जो नीलकंट पक्षी है वो कितने स्टेट का स्टेट वर्ड है टोटल संख्या कितनी है तो ये कौन-कौन से राज्यों का स्टेट वर्ड है पहला राज्य है तेलांगना तेलांगना के बाद है कर करनार्तक के बाद है ओडिसा और ओडिसा के बाद यह जिसका स्केट वर्ड है जिस राज्य का वो है आंध्र आंध्रपर्देश तो टोटल चार राज्यों का यह स्टेट वर्ड है निलकंड पक्षी तो ऑप्शन ए सही होगा राज्य कौन-कौन से हैं तेलांगना करनार्तक ओडिसा और आंध्रपरदेश ओप्शन एक पोर सही आंसर है विक मिंग की लेखी का कौन है वह इस दा राइटर ओफ बिक मिंग एक नोवल है किसके द्वारा लिखी गई है यह आप सी कुछा गया है इस नोवल को 2018 में लिखा है और यह नोवल जो है एक अपने खुद के प इंगली चैनल को तैर कर कर करने वाली प्रथम भारतिया महिला कौन थी यह पूचह गया आपसे ठीक हैं इंगली चैनल कहां पे हैं सबसे पहले यह बात करते हैं English Channel है Atlantic Ocean के अंदर English Channel है यह किस को separate करता है England को separate करता है France से इन दोनों के बीच में यह स्थित है England और France के बीच में यह सबसे busiest route है सबसे busy अगर shipping route आप कहेंगे कि पूरे विश्व में सबसे busy shipping route कहा होगा तो Atlantic Ocean में होगा ठीक है तीन बात हमने देखा मैं आपको लिख देख यहां पर सबसे busiest route है इंग्लिश चैनल की पूरी location पता लगी कहां पर है तो पहली ऐसी भारती महिला का नाम बताना है जिनोंने अंग्रेजी चैनल को तैर कर पार किया है उन महिला का नाम है आरती साहा option A right answer होगा आरती साहा जो है वो एक बहुती अच्छी स्वीमर है ठीक है अच्छी स्वीमर है और यह first women ऐसी है 1959 में इन्होंने यह पार किया था इंग्लिश चैनल और यह भारत की पहली ऐसी महिला है जिने पदम्श्री के कोई भी ऐसी एक sports women की बात करे तो एक ऐसी sports women है जिने पदम्श्री अवोर्ड से सम्मानित कया गया तो पहली भारती है महिला जिने sports man sports category में पदम्श्री अवोर्ड दिया गया है तो उनका नाम होगा आरती साहा ठीक है करना मलेश्वरी option D प्या आजाओ ये भारत की पहली ऐसे महिला है जिन्होंने भारत के लिए Olympic में पदक जीता तो Olympic में पदक जीतने वाले भारत की तरफ से पहली महिला कौन है करना मलेश्वरी और इनका संबंद किसी है weight lifting या भारोट ओलन से इनका संबंद है कुछा गया है यह जो है एक जापनीज बूक है तो इसके जो ओथर है वह जापनीज ओथर है जिनका नाम है कैंजबुरो ओए option B या दखना कैंजबुरो ओए ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है आपको option B जो है वह सही आंसर होगा next question है कि which ex chief Neville admiral who had has authored the book named a prime minister to remember memories of a military chief एक पूछा यह गया है कि the prime minister to remember यह एक नाम की बुक है जिस पुर्स्तका लेखन पूर्वे मुख्य नो सेना के जो admiral थे उन्होंने किया है तो ठीक है प्राइमनिस्टर कौन थे जिनके बारे में इन्होंने लिखा है तो अचल भीहारी वाज पर प्राइम सही आंसर है यहां पर अगला है अमुक्त मल्यादा का लेखन किस ने किया है वो है टेटन दीबुक अम्युक्त मल्यादा यह एक प्रकार की एपिक पोयम है ठीक कविताओ का एक संग्रे है और यह तेलगू लेंग्वेचर में लिख का ग Кि आ गया है टेलगू के अंदर, इनको लिखने वाले है उनका नाम है गृशन देवरै का संबन्ध कोन से एंपाइर से है कोन से समराज जैसे विजै नग्वर एंपाइर की साषेक्ट quali qat जैसे इनका नाम है क्रिशन देवराय और ही रोट अमुक्त मल्यादा जो की एक पोयम है कविताओ का संग रहा है जो तेलगू लेंग्वेज के अंदर लिखा गया है ठीक है which of the following Señor is the largest cricket Stadium in the world का सबसे बड़ा विष्रीय के बात करें सबसे बड़ा्स क्रिकेट स्टेडिय would कि में worse और कहां पर है यह और है यह और चेलिया के अंदर है कैनवर्रे ची चैपिटल है यहां पर 90,000 लोगों के बैठने की अरेंजमेंट है तो इतना बड़ा यह किकेट ग्राउन है जो कहां पर है ऑस्टेलिया के अंदर है ठीक है गोल गुंबच भारत के किस राज्य में तहीं आप से आपसे पोशा गया है गोल गुम्बच की बात करें तो गोल गुम्बच किसके द्वारा बनवाया गया ये बनवाया गया था मुहम्मद आदिल शा ने इसको बनवाया है ये भारत के कौन से राज्ये में है करनातक राज्ये के अंदर है करनातक में बीजापूर जो है वहां पर ये है तो मुहम्मद आदिल शाह जो है यह साशक्त है बीजापूर के इन्होंने गोल गुमबज का निर्मान करवाया है किसकी याद में करवाया है तो इबराहिम आदिल शाह याद दतनाक पूछा जाएगी किसकी याद में बनवाया है इब्राहिम आदिल शा के सम्मान में इन्होंने बीजापूर में गोल गुंबज का निर्मान करवाई जिसे circular इंगलीश में क्या कहते हैं इसे circular dome भी कहते हैं Which of the following festival is celebrated in Odisha Odisha में मनाये जाने वाला त्योहार इंगे से कौन सा है चार जोहारों के नाम आपको दिये गए है And you have to choose one जो कि Odisha के अंदर मनाये जाता है बोनालू की बात करे, छड़प मेला की बात करे, बाली तृत्य की बात करे, हौन्विल की बात करे सही आंसर क्या होगा इसके लिए पहले आसर देख लिए है, Odisha में जो मनाये जाता है, बाली तृत्या बाली तृत्या बेसिकली क्या होता है, यह कौन से महिने में आता है, अगस्त से सेप्टमबर महिने की बीच में आता है इसमें क्या होता है कि जो married women's है वो व्रत रखती है शिव और पारवती के लिए तो इस प्रकार का यह festival मनाया जाता है बोनालो हॉन बिल कहां का famous है यह है नागलाइंड का एक बहुती famous festival है हॉन बिल ठीक है अगले question पर बढ़ते हैं गुर्जीत कोर का संब्द इन में से कौन से खेल से है गुर्जीत कोर जो है यह question क्यों कुछ है गया है इस बजय से इनका एक्वेशन जो एक्जाम में आया हुआ है इनका संबंध हो किसे option a right answer होगा एक बुस्त का नाम आपको दिया गया है briefs history of time is written by a brief history story of time इसके द्वारा लिखी गई है यह आप से question में पूछा गया है इसके लिए सही जवाब होगा Stephen Hawking option D is the right answer Stephen Hawking ने लिखा है the big history of time अगला question which of the polling pair is incorrectly matched निमन में से कौन सा यूगम सुमेलित में ही है कौन सा एक यूगम है आपको left side में यहां पे कुछ बांध दिये गए है ठीक है बांध के नाम है कौर्बा के बात करें अगें इस इन शक्तिस गट बिल्कु सही बात है तवा बांध तवा रिजर्वेर जो है वो गुजरात में नहीं है यह कहां पे है यह MP के अंदर है MP के अंदर तवा रिवर के ऊपर यह बना हुआ है ठीक है तो हमने जो गलत चूज की है statement वो है तवा इस नोट लोकेटी इन गुजरात इट इस लोकेटी इन मध्य परदेश और तवा रिवर ठीक है तवा गुजरात वाला जो हमने चूज किया है वो हमारे कोशन का सही आंसर है अगले कोशन देखिए शेख ख्वाजा कुतुब दिन बक्तियार काकी की दर्गा कहां पे सीथ ह हो शेख ख्वाजा कुतुब दिन बक्तियार काकी इस लोकेटी इन डेली ऑप्शन सी इस ता राइट आंसर ठीक है या दखना दिन्दी के अंदर इसकी जो दर्गा है वो लोकेटी है विचोब्ती पोलेंग इस रिफर्ट तो एज धींग एक्सप्रेस निमन में से किसे धी एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है ठीक है यह काफी करेंट अफेर्स में रही थी तो पूरे साल न्यूज में बनी रही थी इस वज़े सी क्वेशन जो है दुबारा आने के वी काफी चांसिस है ऑप्शन ए हीमादास कौन से राज्या से असम राज्या से यह मात्र 19 वर् पीटी उशा को बताएए क्या कहा जाता है इन्हें कहा जाता है पैयोली एक्सप्रेस पीटी उशा जो बहुती फेमल धावक है उनको कहा जाता है पैयोली एक्सप्रेस हीमादास भी एक धावक है और उनका निकनेम है धींग एक्सप्रेस टेक है ऑप्शन ए सही आंसर होग कुंब मेला कहा नहीं लगता है कुंब मेला 12 वर्षों में एक बार लगता है यह टोटल चार जगाओं पे लगता है चार जगा कौन-कौन सी है इलाबाद उज्जेन हरीद्वार और एक नासिक ठीक है एक नासिक है हरीद्वार में यह लगता है गंगानदी के उपर ठीक है इ तो कुम मेला कहा नहीं लगता है पूरी के अंदर नहीं लगता है ठीक है ओप्शन सी जो है वो सही आंसर हो गया है हमारा चलिए आगे बढ़ते हैं इन विचोपति पोलेंग इस रेफरेंस ओफ इन्डियन डांस form found नियवन में से किसे भारत नरत्यां हैं उनका संदर पढ़े जाता है तो रेफरेंस पुछा गया है कि हमें इन्डियन डांस पॉल्म का रेफरेंस कहां से मिलता है तूट के बहुत पुरानी बुक है उस बुक का नाम है नाट्यच्य षास्त्र वहाँ से जो भी संस्कृत दांस का ओरिजिन हुआ था थेट्र का ओरिजिन हुआ था वो इस Benक के अंदर से हमें पता लगता थै ल cay इस को किसके लिखा था वो नाम यादक यादगना है इस बुक को किस ने लिखा था वो नाम यादक ना है भारत मुनी ने इस बुक को लिखा आए ठीक है भारत मुनी नाट्य शास्पर इस बुक के ऊपर जो है पेंटिंग की जाती है ठीक है वरली कहां की famous painting है यह famous painting है महरस्त राजे की सांशी की बात करें मधूमनी, स्वरी, सांशी जो है वो कहां की famous painting है यह है UP की, मधूबनी जो है वो मैथली रिजन से उबरी है, नित्थास्चि मधूमनी वरली और पत्ठक फार्टन癤 तीनों ही जो paintings है इस dohum लिए वैस्ट बंगॉल पस्चिन बंग ऐी वट इस पार से नव वर्ष को किस नाम से जाना जाता है आप से पुछा रहा है आरनोर ऑप्शन भी आइका आंसर है अब बात करते हो आप्शन की ऑप्शन में ज़्यादा इंपोर्टेंट है वारी की बात करते हैं वारी जो है यह इसका एक और भी नाम है जिसे कहते हैं गुडी पाडवा आपने सुना होगा गुडी पाडवा गुडी पाडवा जो है नव वर्ष होता है कौन-कौन से राज्यों का करनातक तेलांगना और आंध्रा परदेशित तीन राज्यों के अंदर जो नव वर्ष होता है उसका नाम ह यहां पर छोटा सा कन्फीजन यह है कि नवरोज और पतेती यह दोनों ही आपके आंसर होंगे नया वर्ष माना जाता है लेकिन नया वर्ष जो आँसर आपको हर जग़े मिलेगा और जो आसर नौज सी यह यह था तो हम नवरोज को ही करेंगी अगला गैसे बुक वोर एंड पीस इस जिसके द्वारा लिखी गई है एक कुस्तभ है और ऑर यह जिसको लिखने वाले हैं लि डर्स और रयाद Bend the term time trial is associated with which of the following sport time trial शब्द का संबंध कर से है 열 और ता extra ड्रें इंता है इसका समेंन रखल जैसे cycle को इस प्रकार से आकर्फाटम वह स्थाय द्रकार अपने मंजिल पेड़ पी हैं जयां से क्वार्ट सोलाट ने आपको से घृट मुंघ चाहिए हम उसे हम कहते है किसे संबंदी से cyclin से संबंधी तो है है taki launch with कुल of mass or Deutch बेचन में ons margin Cup जो लॉन्छ भीकल था वो क्या था नौ वहेतल क्या होते हैं जैसे मालने हमें आप सोग्स होता मौ मौंवर ओच वॉआ था 2014 में और इसको कहते हैं मंगल यान की मंगल घ्रह पर जाने के लिए मंगल यां अब मंगल घ्रह का हमने मंगल यां तो बना लिया लेखिन अब मैं इसको लॉंच कैसे करें मतलब परित्वी से इसे मंगल घ्रह पर कैसे भीज उसके लिए को поступels हुथ सकते हैं उसके लिए हमें लौ्ड वेहिकल चाहिए होते हैं उन वहीं करके प्रेशर बगार सारे चीज़ें मैनेज की जाते हैं इसको मंगल घ्रवे पहुचाया जाता है उसे हम बोलते हैं लॉंच वहीं कल और इसमें जो लॉंच वह था वह मार्क 3, MK3 जो है वह लॉंचिक मेहिकल यूजवा था चंद्रयान 2 यह पुछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है काफ़ इंपोर्टेंट है अगले क्वेश्चन है कोरस सिंगिंग शब्द इस सामुविक गायन शब्द किस से संबंदित है यह आप से पूछा गया है सामुविक गायन है जो शब्द वो संबंदित है गुरू पर्व से ऑप्शन एज सही आंसर होगा उस तक का नाम है एवरी चाइल्ड मैटर्स का लेखन किन्हों नहीं किया ही आप से पुछा गया है ठीक है इसका आंसर होगा कैलाश सत्यार्थी को 2014 के अंदर नोबल प्राइज भी दिया गया है नोबल पीस प्राइज से समानित किया गया इनके साथ साथ मलाला यूसुफ जाई को भी ठीक है तो मलाला यूसुफ जाई यूसफ जाई और कैलाश सत्यार्थी इन दोनों को 2014 का नोबल प्राइज दिया गए है इन्होंने चाइल्ड डेवलोप्मेंट के लिए काम किया है ठीक है जो बच्चों के एक्सपरिटेशन से बचाने के लिए काम किया तो बेसिकली फिल्डरल्स के फिल्ड में इन्होंने का कि इन होने अंधलन भी शुरूब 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 की है कैलाश सत्यार्थी में उस अंधलन का नाम है बचपन बचाओ अनुलन थीड़ान घ्रत उन्हीं की है सत्यार्थी ऑप्शन भी सही आंसर है विच उप दी फोलिंग सइंटेस्ट, साइंटीस्ट इस रिलेटि टुड़ा डिस्कवर्य अफ्री आप इसको ग्राफ टीक है Mind घ्शने पुचह हैं डिस्को ग्राफ की खोज किनूने की हैं क्रेस्को ग्राफ क्या मापता हैं फ्लांट की ग्रोफ को माता है पोड़ों के अंदर जो ग्रोथ हो रही है व्रद्धी हो रही है उसको माता है क्रिस्को ग्राफ इसके डिस्कवरी की है जगदीश चंडर बॉस ऑप्शन किस है एक प्रगंण का संबंध की स्केल से अगले वह फॉलंग गया है कि पर्देश से बिल्कुल सही स्टेटमेंट है गरबा गुजराथ से हैं यक्षा गन करनाथक से हैं मोहिन यह इतंग का यहां पर दिया गया रेलेशन ओडीशा से जो की गलत है केरल राज्य का नांगि ओडीसा का ओडीसा राज्य का क्या है वो भी लिख डिवती हूं ओडीसा का दाज्य का है ओडीसी ठेक है कियर एंस्टिट्टुटिटर रास्टी राज्याय में स्थित है हीरो के लिए फेमस है सूरत गुजराथ ऑप्शन ए राइट आंसर होगा ठीक है डाइमंड का जो बिजनस है वह सक्से जादा सूरत के अंदर भी जादा फ्रॉरिश है इंडिया में ठीक है पोग रुजिक है जिसका नाम है मांड उसका संबन भारत के कौन से राजय से है मांड शब्द से आप क्या समझते हैं ये प्रकार का पोग डांस है लोग संगीत है जो राजस्तान स्टेट का काफी फेमस है ऑप्शन डी यहां पर राइट आंसर होगा ठीक है जैसे जुम्री और ताल होते हैं उसी प्रकार से यह जुम्री और ताल से यह काफी संबन दीते है ठीक है तो ऑप्शन डी जो है यह सही आंसर होगा क्वेशन यह था कि लोग संगीत मांड इस अस्टेट विट विट स्टेट एंड आंसर इस राजस्तान ओके नाओ मूब तो नेक्स स्लोवाकिया की पहली महिला रास्टेपति कौन है ऌण है स्लोवाकिया एक देश कहां पर है यॉर्पीन कंट्री यूरप में है उसकी पहली रास्टति विट भैए यही सही आंसर क्या होगा였습니다 कि लीज जवाब होगा नेल्सन मंडेला ओप्शन सी राइट आंसर है यह साउथ अफ्रीका के एक बहुत ही फेमस लीडर है और यह पहले ऐसे एक ब्लैक परसन है ब्लैक मैन है जो की वहां की गवर्मेंट के हैड बने है ठीक है अगला कॉश्शन अगला कॉश्शन दिखिए इसके लिए राइट आंसर होगा विराट कॉहली एक सही जवाब है ठीक है अगला कॉश्शन है select among the following who is not honored with भारत रतन इन में से उस रेक्टित्व का चैन करे जिससे भारत रतन से समानित नहीं किया गया है ठीक है शामा प्रसाद मुखर जी जो है इन्हें भारत रतन से समानित नहीं किया गया है option C हम सही आंसर ले लेंगे इसके ठीक है आगे चलते हैं which of the following book is not written by चेतन भगत निमन में से कौन सी पुष्टक चेतन भगत के द्वारा नहीं लिखी गए चेतन भगत काफी एक बहुती फेमस ओथर है काफी movies भी बनती है इनकी novels के उपर जैसे की Making India Awesome इनकी एक novel है Revolution 2020 One Indian Girl उसके अलावा आपने सुना होगा Half Girlfriend ठीक है Half Girlfriend उसके अलावा एक ओग है इनकी Three Mistakes of My Life ठीक है यह कुछ बुक्स हैं फेमस जो चेतन भगत ने लिखी हैं जो आपको यार दखनी है Wise and Otherwise Option C यह बुक्स चेतन भगत के द्वारा नहीं लिखी गई है इस बुक को लिखा है सुधामूर्थी ने सुधामूर्थी सुधामूर्थी कौन है तो नारायन मूर्थी जो है जिन्हें इनफोसिस का संस्थापक माना जाता है सह संस्थापक उनकी वाइफ है सुधामूर्थी जिन्होंने Wise and Otherwise बुक को लिखा है Option C ठीक है अगले वर्शन बढ़ते हैं वो अमंग दी फोलेंग इस फ्लूट प्लेयर बासूरी वादक का नाम बताना आपको इमने से पहचाना है रवी शंकर शिव कुमार शर्मार जाकिर हुसेन या हरी प्रशाद चौरस्या हरी प्रशाद चौरस्या जो है वह एक बासूरी वादक है जाए अप्ट्टन एस तेही आसने होगा ठीक है झाल झाल